आज का एजेंडा है, सबसे पहले मैं आप लोगों को इंट्रोडक्शन में सिखाऊंगा कि है क्या क्वाड्रेटिक, क्या है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, बी क्या है एक्स का कोएफिशिएंट और सी क्या है कांस्टेंट टर्म। ये क्या हो सकता है बेटा, it can be any real number, ये कोई भी रियल नंबर हो सकता है, डेसिमल में हो सकता है, फ्रैक्शन में हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी चीज हो सकती है। लेकिन बस यहां पे एक चीज ध्यान, ये जो ब्रैकेट के अंदर आपके पास टर्म आई है b square minus four a c, इसको एक इसको आप कैसे सॉल्व करोगे, ये तो स्टैंडर्ड फॉर्म में है ही नहीं। तो कभी भी कोई quadratic equation स्टैंडर्ड फॉर्म में ना आए, आपके पास पावर 6 आ जाए, आएंगी बहुत सारी जगह पावर 6 आएंगी, कभी 4 आएगी। हेलो my आयोटास, मेरा नाम है कुलदीप भंडारी और प्यार से बच्चे मुझे कुल्लू भैया के नाम से जानते हैं। एंड आज के इस सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं यार quadratic equation के कंप्लीट सेशन की, यानी कि पूरा का पूरा चैप्टर इसी सेशन में होने वाला है आपके पास। पहले हम बात करेंगे बिल्कुल बेसिक्स के, कॉन्सेप्ट के, इस चैप्टर के जो भी कॉन्सेप्ट है उन सभी को निचोड़ देंगे एंड उसके बाद उनसे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आप लोगों के पास प्रीवियस ईयर में आए हो, आर डी शर्मा का सवाल हो, आर एस अग्रवाल का सवाल हो, कोई भी कोई भी इंपॉर्टेंट से इंपॉर्टेंट सवाल हम आज के इस सेशन में करने हैं। And this is my promise कि ये सेशन देखने के बाद आप लोगों को कुछ और quadratic equation में करने की जरूरत नहीं है, है ना। बस एनसीईआरटी की थोड़ा बहुत क्वेश्चंस कर लेना, वर्ड प्रॉब्लम्स कर लेना, that is sufficient. वैसे तो सभी प्रकार की वर्ड प्रॉब्लम्स मैं आज के सेशन में लेकर आया हूं। And after this session this will be the like final session for quadratic equation. इसके अलावा कुछ और देखने की जरूरत नहीं है। लगभग दो घंटे का ये वीडियो होगा, तो इस सेशन में आप लोग सब कुछ सीख के जाने वाले हो quadratic equation से। एंड जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे ना, आखिरी में जो सवाल आते जाएंगे वो उतने ज्यादा इंपॉर्टेंट होते जाएंगे, क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सेशन है ये आपके पास, ठीक है। तो हर एक टाइप का सवाल होगा, बढ़ते हैं आगे बिना किसी देरी के साथ। लेकिन यार देखो, जैसे कि आप लोगों को पता है ये हमारा Agaaz Series है, है ना। ये जो वन शॉट सेशंस हमारे हैं that is our Agaaz series. तो कमेंट सेक्शन में सबसे पहले तो आगाज ओपी हो जाना चाहिए, क्योंकि इस सीरीज में मैं आप लोगों को हर एक चैप्टर को डिटेल में करवा रहा हूं। दो घंटे तीन घंटे सेशन हमारा चल रहा है, वन शॉट वीडियो चल रहा है, एंड उन दो से तीन घंटों में हम हर एक टाइप का सवाल कवर कर रहे हैं। तो आपके पास एग्जाम में कुछ भी आए, this is my promise, इनसे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला है। अगर आपने ये सारे क्वेश्चन कर लिए, ये सारे कॉन्सेप्ट को सीख लिए, तो आप quadratic equation या फिर किसी भी चैप्टर में, इससे पहले मैं तीन चैप्टर्स का ले चुका हूं, तो ये आप प्रो बन जाओगे मतलब इनमें, ठीक है। तो मेक श्योर सारे सेशन जरूर देखना। डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक डला हुआ होगा, आप बाकी के चैप्टर्स का भी देख सकते हो, ठीक है भैया। और लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि सही टाइम पे रिलेवेंट जानकारी तभी मिलेगी जब आप लोग चैनल से जुड़े रहोगे, ठीक है भैया। चलो अब थोड़ा सा बाल वाल सेट कर लेते हैं और एक बहुत बहुत बढ़िया सा कोट आप लोगों के सामने लिखा हुआ है, that is believe in yourself. यार देखो, अगर आप लोगों को खुद पे भरोसा होगा ना, तो आप हर एक चीज अचीव कर सकते हो, हर एक चीज पा सकते हो, क्योंकि नामुमकिन जैसा कोई शब्द नहीं होता और नामुमकिन जैसी कोई चीज नहीं होती अगर आपको खुद पे भरोसा है तो। तो you just have to believe in yourself and everything is achievable, और तुम पा लोगे आराम से, ठीक है। चलो तो चैट सेक्शन में बस believe in myself comment कर दो, बाकी अपन लोग बढ़ते हैं आगे और जानने की कोशिश करते हैं कि क्या क्या चीजें आज के सेशन में अपन लोग करने वाले।
तो यार ये हमारा आज का एजेंडा है। सबसे पहले मैं आप लोगों को इंट्रोडक्शन में सिखाऊंगा कि है क्या quadratic equation, है क्या, सॉल्यूशंस क्या होते हैं, किस तरीके से क्या-क्या चीजें होती है, quadratic equation दिखता कैसे, सारा कुछ बेसिक्स। फिर उसके बाद बेटा फैक्टराइजेशन मेथड जो आप लोग पॉलिनोमियल चैप्टर में भी पढ़ चुके हो, जिसको हम लोग मिडल टर्म स्प्लिटिंग के नाम से जानते हैं। फिर एक नया फॉर्मूला आएगा हमारे पास quadratic equations के सॉल्यूशंस को फाइंड करने के लिए, that is quadratic formula. Nature of the root से आपके पास रूट्स का नेचर, बिना रूट्स निकाले उनका नेचर कैसे बता सकते हो। और आखिरी में है आपके पास वर्ड प्रॉब्लम। अब देखो स्टार्टिंग के दो टॉपिक से ना चांसेस बहुत कम होते हैं क्वेश्चन आने के, आएगा तो वन मार्कर कोई सवाल आ सकता है, बट उसके अलावा और कुछ नहीं आएगा। बट ये जो तीन टॉपिक्स है, ये जो आगे के तीन टॉपिक्स है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां से आपका मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस आएगा इस चैप्टर का। और इस चैप्टर की अगर मैं वेटेज की बात करूं तो चार से पांच मार्क्स की वेटेज रहती है इसकी, है ना। वर्ड प्रॉब्लम आपको अक्सर देखने को मिलता है केस स्टडी के फॉर्म में, है ना। वैसे तो केस स्टडी का हम अलग से एक सेशन लेकर आएंगे सभी चैप्टर्स का चैप्टर वाइज, है ना, बट uh, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। <clears throat> कॉन्सेप्ट सीख गए तो फिर कुछ भी सब कुछ हलवा लगने लगेगा, ठीक है भैया। और मैं बताऊंगा भी कि केस स्टडी बनता कैसे है, कैसे वो आपको कंफ्यूज करेगा, ठीक है जी। चल तो चलो फिर करते हैं श्री गणेश इंट्रोडक्शन के साथ। देखो यार कोई भी quadratic equation जो होता है, आपको पता है इक्वेशन होता क्या है। सबसे पहले आप इक्वेशन का मतलब समझो कि इक्वेशन होता क्या है असल में। इक्वेशन आप लोगों के पास एक ऐसा एक्सप्रेशन होता है बेटा जिसमें आपके पास एलएचएस में कुछ चीजें होती है और आरएचएस में कुछ चीजें होती है और बीच में क्या साइन होता है, इक्वालिटी का साइन होता है, और उसमें आपके पास वेरिएबल भी होता है, कांस्टेंट भी होता है, है ना। ये सारी चीजें आपके पास इक्वेशन में हमने चैप्टर नंबर थ्री में भी पढ़ा था। वेरिएबल क्या होता है बेटा, वेरिएबल जो चेंज हो जाता है, which can change, जो चेंज हो जाता है, है ना। चैप्टर नंबर थ्री में भी आपने पढ़ा है। और वेरिएबल्स को हम जनरली अल्फाबेट से रिप्रेजेंट करते हैं, X Y Z generally. Constants क्या होते हैं, विच कैन नॉट चेंज, जो चेंज नहीं हो पाते, जो जो फिक्स वैल्यू होती है, विच कैन नॉट चेंज. और इनको जनरली हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, नंबर से। भैया वन तो हमेशा वन ही रहेगा ना, वन टू थोड़ी ना बन जाएगा कभी, टू हमेशा टू ही रहेगा। लेकिन एक्स की वैल्यू कभी वन आती है, कभी टू आती है, कभी थ्री आती है, तो चेंज होती रहती है, तो उसको बोला जाता है वेरिएबल। और इक्वेशन क्या होता है, जब आपके पास वेरिएबल हो, कांस्टेंट हो, या दोनों में से कुछ भी चीज हो, एक भी चीज हो तो भी चलेगा, लेकिन बीच में इक्वालिटी का साइन होना चाहिए। ये हम पढ़ चुके। लेकिन इस चैप्टर का नाम क्या है बेटा, इस चैप्टर का नाम है आप लोगों के पास quadratic equation. क्वाड्रेटिक, तो क्वाड्रेटिक का मतलब हमने पढ़ा था, क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक का मीनिंग क्या होता है बेटा, क्वाड्रेटिक का मीनिंग होता है आपके पास, क्वाड्रेटिक का मीनिंग होता है जब highest power of variable, degree आपकी टू होती है, यानी कि highest power, highest power of variable is two. Highest power जो होती है वेरिएबल की अगर टू हो जाती है तो उस एक्सप्रेशन को आप क्या बोलते हो, quadratic equation बोलते हो। जैसे अगर मैं कुछ एग्जांपल्स लिखूं यहां पे तो two x square plus three x minus five बराबर किसके बेटा, जीरो के, ये quadratic equation है। अगर मैं कुछ और एग्जांपल लिखूं जैसे थ्री एक्स की power three minus four x square minus six x is equals to पांच, ये quadratic equation नहीं है क्योंकि यहां पे पावर क्या है, थ्री है, है ना, हाईएस्ट पावर थ्री है। तो अगर आपके पास highest power of variable two होता है तो ही वो quadratic equation कहलाता है। तो कोई भी जो quadratic equation होता है, अगर मैं उसका जनरल फॉर्म, स्टैंडर्ड फॉर्म समझने की कोशिश करूं तो किसी भी quadratic equation का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो होता है बेटा a x square plus b x plus c बराबर किसके, जीरो के। तो ये किसी भी quadratic equation का स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, जनरल फॉर्म होता है। What is this? This is the general form या फिर स्टैंडर्ड फॉर्म, स्टैंडर्ड, जिससे आप हर एक quadratic equation को क्या करते हो, रिप्रेजेंट करते हो। <clears throat> अब यहां पे ए, बी और सी, ए, बी और सी जो है कोएफिशिएंट्स है बेटा। ए क्या है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, बी क्या है, एक्स का कोएफिशिएंट और सी क्या है, कांस्टेंट टर्म। ये क्या हो सकता है बेटा, it can be any real number, ये कोई भी रियल नंबर हो सकता है, डेसिमल में हो सकता है, फ्रैक्शन में हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी चीज हो सकती है। लेकिन बस यहां पे एक चीज ध्यान रखनी है आपको <clears throat> और वो चीज क्या है कि बस ए जो होगा ना वो जीरो के इक्वल नहीं होगा, जीरो को छोड़ के वो कुछ भी हो सकता है। बी जीरो हो सकता है, सी जीरो हो सकता है, बट ए जीरो नहीं होगा। क्यों जीरो नहीं होगा? क्योंकि अगर ए जीरो हो जाए, अगर ए जीरो हो जाए तो आपका ये इक्वेशन जो है कुछ कुछ ऐसा बन जाएगा, बी एक्स प्लस सी। अब ये बी एक्स प्लस सी क्या है, ये quadratic equation थोड़ी ना है, ये तो लीनियर इक्वेशन बन गया, ठीक है। तो बस ये छोटी छोटी चीजों का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना, बाकी तो एवरीथिंग इज सॉर्टेड। ये छोटा सा इंट्रोडक्शन है quadratic equation का। अब आगे आगे जैसे जैसे आप इसके सॉल्यूशंस को, रूट्स को पढ़ोगे तो वो भी हम समझेंगे, ठीक है ना। एक और चीज को समझ लेते हैं, सॉल्यूशंस को भी यहीं पे समझ लेते हैं। सॉल्यूशन होता क्या है? सॉल्यूशंस का मतलब होता है बेटा, सॉल्यूशंस का मतलब होता है, मैं फिर दोबारा से समझा देता हूं, हम पहले भी चीजों को समझ चुके हैं अपने पिछले चैप्टर्स में कि वेरिएबल की वो वैल्यू, वेरिएबल की वो वैल्यू, वेरिएबल की वो वैल्यू जो जो इक्वेशन को, इक्वेशन को सेटिस्फाई करे, वेरिएबल की वो वैल्यू जो आपकी इक्वेशन को क्या करे, सेटिस्फाई <clears throat> करे, उस वैल्यू को क्या बोला जाता है, सॉल्यूशन बोला जाता है। जैसे मान लो मेरे पास क्या है, x square minus four equals to zero, तो ये मेरे पास एक quadratic equation है। अब इस quadratic equation में अगर मैं x की जगह पे, अगर मैं x की जगह पे दो सब्सटीट्यूट कर दूं, अगर मैं x की जगह पे दो सब्सटीट्यूट कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, टू की power two minus four equals to, मतलब माइनस फोर निकालते हैं इसको, फोर माइनस फोर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आर एच एस में भी जीरो, एल एच एस में भी जीरो आ गया। यानी कि जब मैंने x को टू सब्सटीट्यूट किया तो मेरा आंसर कितना आ गया, मतलब बराबर आ गया ना, L H S R H S बराबर आ गया। तो इसका मतलब ये क्या है, इस इक्वेशन का सोल्यूशन है, सोल्यूशन है।
वैसे ही क्या एक इक्वेशन के एक से ज्यादा सॉल्यूशन हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। जैसे अगर मैं इसमें x की जगह पे माइनस टू सब्सटीट्यूट करूं, x की जगह पे अगर मैं माइनस टू सब्सटीट्यूट करूं तो माइनस टू की power two minus four, minus two की पावर टू फोर हो जाएगा, फोर माइनस फोर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये भी क्या है, इसका सोल्यूशन है, क्योंकि आपका L H S R H S बराबर आ रहा है। क्या इन दोनों के अलावा इसके कोई और सोल्यूशन है? नहीं है। आप x की कोई और वैल्यू सब्सटीट्यूट करके देखो, इन दोनों के अलावा सेम नहीं आएगा L H S R H S। तो ये दो क्या हो गए इसके सोल्यूशन। अच्छा, अब इक्वेशन के केस में हम इनको क्या बोलते हैं, रूट्स भी बोलते हैं, रूट्स भी बोलते हैं। जैसे हम जीरोस बोला करते थे ना, जीरोस बोला करते थे, यहां पे हम इन्हें क्या बोलते हैं, रूट्स बोलते हैं। तो कोई भी जो quadratic equation होती है, कोई भी जो quadratic equation होती है a x square plus b x plus c equals to zero, कोई भी जो quadratic equation होती है आपके पास इस फॉर्मेट में, इसके मैक्सिमम, मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम टू रूट्स होते हैं, ज्यादा से ज्यादा दो रूट्स होते हैं, दो से ज्यादा नहीं हो सकते बट दो से कम हो सकते हैं। कैसे होंगे वो हम आगे सेशंस में डिस्कस करेंगे, बट मैक्सिमम किसी भी quadratic equation के सिर्फ और सिर्फ दो रूट्स होते हैं, ठीक है, मैक्सिमम दो, दो से ज्यादा नहीं। तो ये कुछ छोटी छोटी सी बातें हैं, छोटा सा इंट्रोडक्शन है quadratic equation का, दिखता कैसा है, कैसे कैसे इसकी कहानी होती है, क्या क्या चीजें होती है। अब एक आधा सवाल कर लेते हैं इस टॉपिक के ऊपर ताकि आपको एक बेटर क्लियरिटी मिल जाए। जैसे ये सवाल है बेटा आपके पास, आपके पास बोला गया है क्या, which of the following is a quadratic equation in x. आपको ये बताना है इनमें से कौन सा quadratic equation का एग्जांपल है। तो पहला है आपके पास क्या, पहला है आपके पास क्या, x प्लस टू की पावर थ्री है ना, तो मैं लिख लेता हूं एक बारी, x प्लस टू की power three is equals to x की पावर थ्री माइनस आठ, ये है। अब आप क्या करोगे, यहां पे आप a प्लस बी का क्यूब करोगे तो ये क्या हो जाएगा, a cube plus b cube plus three into a into b bracket के अंदर a plus b is equals to x cube minus आठ हो जाएगा। तो ये हो जाएगा एक्स क्यूब प्लस दो की पावर तीन आठ हो जाएगा, प्लस थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स ब्रैकेट के अंदर x plus two is equals to x cube minus आठ हो जाएगा। एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कट जाएगा और यहां पे आपके पास क्या बचेगा, आठ plus six x square plus छह दूनी बारह एक्स माइनस आठ। सब कुछ इधर ले आओ, सब कुछ इधर ले आओ, तो सिक्स एक्स स्क्वायर सबसे आगे आ गया, फिर आ गया आपके पास बारह एक्स, फिर आ जाएगा आपके पास आठ प्लस आठ इक्वल्स टू जीरो। तो ये हो जाएगा आपके पास सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस सोलह इक्वल्स टू जीरो। क्या ये quadratic equation है? आप बोलोगे हाँ भैया ये a x square. Quadratic equation क्या होगा, जो इस फॉर्मेट में होगा a x square plus b x plus c equals to zero, जो इस फॉर्मेट में होगा उसको हम quadratic equation बोलेंगे, है ना, उसको हम quadratic equation बोलेंगे। तो जी हाँ भैया ये बिल्कुल quadratic equation है, ठीक है जी। अच्छा, अगला सवाल है आप लोगों के पास ये a plus B का होल स्क्वायर लगा दो तो ये हो जाएगा direct a square plus b square plus two into a into b is equals to two. इधर क्या है x plus one upon x plus three, यहां पे x से x cut जाएगा तो ये हो जाएगा x square plus one upon x square plus two is equals to two x plus two upon x plus three. सब कुछ इधर ले आओ, सब कुछ इधर ले आओ, x square plus one upon x square plus two minus two x minus two upon x minus three equals to zero. अब इनमें क्या सॉल्व हो सकता है? इनमें बस एक ही चीज सॉल्व हो सकती है, वो है आपके पास x square upon one upon x square as it is, minus two x as it is, minus two upon x as it is, और टू माइनस थ्री करोगे माइनस वन बराबर जीरो। सिर्फ यही चीज सॉल्व हो सकती थी। तो क्या ये quadratic equation है? आप बोलोगे भैया हाँ, वेरिएबल की हाईएस्ट पावर जो है वो टू है, लेकिन क्या ये इस फॉर्मेट में है? क्या ये इस फॉर्मेट में है? नहीं है। ये कुछ कुछ ऐसा है, मैं बताता हूं आपको ये कैसा है। ये आपके पास है a x square plus b upon x square minus c x minus sorry plus c x plus d upon x plus e, इस फॉर्मेट में है, ये इस फॉर्मेट में है। तो ये quadratic equation नहीं है बेटा, ये इस फॉर्मेट में नहीं है। तो कोई भी इक्वेशन जो इस फॉर्मेट में नहीं होगा वो quadratic equation बिल्कुल भी नहीं कहलाए। तो ऐसा बहुत बेसिक सा सवाल आता है। अब कई बार ना बच्चों के पास एक सवाल आ जाता है कि क्या x square minus four equals to zero, क्या ये quadratic equation है? बच्चे बोलते हैं कि भैया ये इस फॉर्मेट में तो है ही नहीं, a x square plus b x plus c equals to zero, क्योंकि यहाँ पे एक्स वाला टर्म तो है ही नहीं। बट बेटा अगर आप इसको थोड़ा सा ध्यान से समझोगे तो ये क्या है आपके पास x square plus zero into x, x वाला टर्म नहीं है तो उसको जीरो इंटू एक्स लिख सकते हैं, माइनस फोर इक्वल्स टू जीरो। अब आ गया ये इस फॉर्मेट में, अब आ गया क्योंकि देखो बी और सी जीरो हो सकते, ए जीरो नहीं हो सकता बस, ठीक है। जैसे अगर मान लो मेरे पास कोई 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 इक्वेशन है x square minus two x equals to zero, क्या ये quadratic equation है? बिल्कुल इक्वेशन है। ये किस फॉर्मेट में? X square minus two x plus zero equals to zero, है ना। तो सी क्या हो जाएगा यहाँ पे? जीरो हो जाएगा, सी जीरो हो जाएगा। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आपके पास दो ऐसी टर्म्स दी जाएगी, आपको बस वो फॉर्मेट चेक करना है, इस फॉर्मेट में है चीजें या नहीं है। अगर इस फॉर्मेट में है तो quadratic equation है, नहीं है तो फिर नहीं, तो क्या ही है, ठीक है जी। चलो <clears throat> अब जैसे ये वाला सवाल है, अब जैसे ये वाला सवाल है, ये सवाल क्या कहता है? कहता है find the value of a and b <clears throat> क्या कहते हैं? Find the value of a and b for which x is equals to uh, 3 by 4 and x is equals to minus 2 are the roots of this equation. <coughs> आपके पास बेटा एक इक्वेशन है ax square plus b x minus c six equals to zero. क्या कहता है? कहता है कि इस इक्वेशन के दो रूट्स आपको दिए गए हैं, इस इक्वेशन के दो रूट्स आपको दिए गए हैं, एक दिया गया बेटा थ्री बाई फोर और एक आपको दिया गया है कितना, माइनस टू दिया गया है। एक इस इक्वेशन के रूट दिए गए थ्री बाई फोर और एक दिया गया है माइनस टू। अब आपके पास क्या है, अब आपके पास क्या है, आपको ए और बी की वैल्यू बतानी है। ए और बी की क्या बतानी है, वैल्यू बतानी है। तो बहुत सिंपल सी सिचुएशन है, बहुत सिंपल सी कहानी है। अगर बेटा ये आपके पास इसके रूट्स हैं तो क्या इसको जब मैं x की जगह पे सेटिस्फाई करूंगा LHS RHS बराबर होगा? क्या ये इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा? बिल्कुल करेगा। तो जैसे ही मैं x की जगह पे थ्री बाई फोर सब्सटीट्यूट कर देता हूं, थ्री बाई फोर का square plus b into three by four minus six, तो ये किसके बराबर होगा? जीरो के बराबर होगा, क्योंकि ये इसका रूट है। तो L H S R H S बराबर हो जाएगा जैसे ही मैं इसकी वैल्यू सब्सटीट्यूट करूंगा। तो ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का square sixteen minus plus three b upon four minus छः इक्वल्स टू जीरो। तो ये हो जाएगा आपके पास सोलह, nine a plus four, four three ज़ा ट्वेल्व बी है ना, माइनस सिक्सटीन, सिक्सटीन सिक्स ज़ा नाइन्टी सिक्स इक्वल्स टू जीरो। तो ये हो जाएगा आपके पास नाइन ए प्लस बारह बी माइनस सोलह। देखो ये वाला सोलह इधर जाएगा तो जीरो हो जाएगा, तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, ये आपके पास क्या हो जाएगा, ये आपके पास एक quadratic simple linear equation in two variable बन गया है ना। ये क्या बन गया, linear equation in two variable बन गया। अब जैसे ही मैं इसकी जगह पे माइनस टू सब्सटीट्यूट करूंगा, माइनस टू अगर मैं सब्सटीट्यूट करता हूं तो यहां पे देखो ए माइनस टू का square plus b into minus two minus छः इक्वल्स टू जीरो। जैसे ही माइनस टू सब्सटीट्यूट किया तो ये क्या हो जाएगा, ए माइनस टू का स्क्वायर करोगे फोर हो जाएगा, माइनस टू बी माइनस छः इक्वल्स टू जीरो, तो ये हो जाएगा आपके पास four a minus two b minus छः इक्वल्स टू जीरो। दो linear equation in two variable बन गई। अब आपको पता है कैसे सॉल्व कर रहे हैं <clears throat> है ना, कर लो यार। मैं तो कहूंगा b का कोएफिशिएंट बराबर कर दो। b का कोएफिशिएंट बराबर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे बस माइनस छह से मल्टीप्लाई कर दो, बारह बी बन जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी फोर ए है ना, प्लस बारह बी। देखो अगर अभी तक मेरा pair of linear equation in two variable का one-shot video नहीं देखा है तो जाके चेक कर लो, जाके चेक कर लो, क्योंकि बहुत डिटेल में समझाया मैंने उसको, ठीक है। तो ये इसका क्या हो जाएगा, ये इसका क्या हो जाएगा बेटा, ये उसका वही होगा जो मंजूर खुदा होगा, ठीक है। ये दो इक्वेशन आ गई। अब इन दोनों इक्वेशंस को, इन दोनों इक्वेशंस को हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। तो पहली इक्वेशन है आपके पास नाइन ए प्लस बारह बी माइनस सोलह इक्वल्स टू जीरो। दूसरी इक्वेशन है minus twenty four a plus प्लस बारह b plus thirty six equals to zero. Sign change कर दोगे, साइन चेंज कर दोगे दूसरी इक्वेशन से, प्लस बारह बी माइनस बारह बी कैंसिल, नौ और चौबीस कितना हो जाएगा thirty three a minus minus क्या हो जाएगा forty, forty two fifty two. या खुदा सही है कि नहीं है, चलो करके देख लेते हैं। फिफ्टी टू उधर जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, ए का वैल्यू आ जाएगा fifty two upon thirty three, three से काटोगे ग्यारह, थ्री से नहीं कटेगा भैया, ये मेरे को कुछ गड़बड़ लग रहा है, एक बार सॉल्यूशन चेक कर लेते हैं। ओ खुदा बता दे क्या लकीरों पे हमने तो, चलो एक बारी फिर से चेक कर लेते। थ्री बाई फोर अगर मैं सब्सटीट्यूट करता हूँ तो ये हो जाएगा nine upon sixteen, three b upon four minus छः एज इट इज़. सोलह एल सी एम है तो ये हो जाएगा nine a plus four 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 three ज़ा ट्वेल्व और सिक्सटीन सिक्स ज़ा नाइन्टी सिक्स ही होता है ना भाई, नाइन्टी सिक्स होता है। ओ यहाँ पे मैंने सिक्सटीन लिख दिया, यहाँ पे मैंने सिक्सटीन लिख दिया। भाई ये छोटी छोटी जो चीज़ें हैं ना, बस यही यही ऐसी चीज़ें हैं जो आपका सवाल गड़बड़ कर देती है, यही ऐसी चीज़ें हैं जो आपका सवाल गड़बड़ कर देती है। ये नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो फिर यहाँ पे अब आपके पास क्या हो जाएगा, I hope बस यही गलती हुई हो, इसके अलावा कुछ और ना हुआ हो। तो ये माइनस है, ये ये भी माइनस है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो एक सौ दो और वन थर्टी टू हो जाएगा, वन थर्टी टू हो जाएगा इक्वल्स टू जीरो। अब अगर मैं ए का वैल्यू निकालूं, थर्टी थ्री ए का वैल्यू निकालूं तो वो हो जाएगा वन थर्टी टू, तो ए का वैल्यू क्या हो जाएगा one thirty two upon three three है ना। अगर मैं इसको फोर से मल्टीप्लाई कर दूं, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी फोर थ्री ज़ा, बिल्कुल सही है। ए का वैल्यू आ गया चार। अब अगर ए का वैल्यू चार आ गया है तो किसी भी इक्वेशन में आप सब्सटीट्यूट करके बेटा बी का वैल्यू निकाल सकते हो। जैसे मुझे ये बहुत आसान सा लग रहा है, तो यहाँ पे क्या हो गया, ए का वैल्यू आ गया कितना आपके पास फोर ए, ए का वैल्यू है चार, माइनस टू बी माइनस छः इक्वल्स टू जीरो, तो ये हो जाएगा सोलह, सोलह माइनस छः, टू बी उधर जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, ये हो जाएगा दस is equals to two b, तो बी का वैल्यू आ जाएगा आपके पास कितना पाँच, बी का वैल्यू आ जाएगा पाँच, ए का वैल्यू चार, बी का वैल्यू पाँच, बी का वैल्यू पाँच, ए का वैल्यू चार। ठीक है भाई, <clears throat> बस कैलकुलेशंस का ध्यान रखना है, बस धीरे धीरे चीजें मतलब बहुत बहुत इजीली होने लग जाएंगे। और अभी तो ये पहला ही पार्ट है, इंट्रोडक्शन है। अब जैसे जैसे आप धीरे धीरे आगे बढ़ते जाओगे ना तो आपको और मुश्किल मुश्किल सवाल मिलते जाएंगे। बट अगर आपने शिद्दत से चीजों को कर लिया तो फिर कोई दिक्कत नहीं होने वाली है इसमें। जैसे ये सवाल है, कह रहा है which of the following is a quadratic equation, तो सबको सॉल्व करना पड़ेगा। ये पहला क्या है आपके पास, एक्स स्क्वायर प्लस वन, Equals to a minus b का होल स्क्वायर, टू का स्क्वायर हो जाएगा four plus x square minus two two ज़ा फोर एक्स प्लस थ्री, तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, इधर बच गया जीरो, इधर माइनस फोर एक्स प्लस सात माइनस वन, तो zero is equals to minus four x plus छः। क्या ये quadratic equation है? बिल्कुल नहीं, लीनियर इक्वेशन है। अब मैं दूसरे वाले पार्ट को अगर सॉल्व करूं, इस वाले पार्ट को यहां पे कर लेते हैं, यहाँ पे आपके पास x cube minus x square is equals to a minus b का whole cube, x cube minus one cube minus three x into three into x into one x minus one, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा x cube minus x square is equals to x cube minus one minus three x square plus three x. Simple solve कर रहा हूं, एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कट गया, ये उधर भेज दोगे तो इधर बच जाएगा zero minus one minus three x square, x square इधर आके पॉजिटिव हो जाएगा plus three x as it is. Zero is equals to इन दोनों को सॉल्व करोगे minus two x square plus three x minus one. क्या ये quadratic equation है? क्या ये इस फॉर्मेट में है, a x a a square plus a x square plus b x plus c? हाँ बिल्कुल ये इस फॉर्मेट में है। तो बी वाला पार्ट जो है वो quadratic equation. सॉल्व कर रहा हूं बस, मैं कुछ नहीं किया मैंने। देखो यहां पे आपने बस a माइनस बी का होल क्यूब किया, उसको इधर उधर भेज के सॉल्व किया है, बस चीजों को सॉल्व किया है। लास्ट वाला पार्ट देख लो, आपके पास क्या है बेटा, two x square plus three is equals to five, five two ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन, टेन एक्स, फिर five into minus three minus fifteen x into two x plus two x square minus three x, ठीक है जी। तो टू एक्स स्क्वायर से टू एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, सब कुछ उधर भेज दोगे, इधर बच गया zero, ten x minus three x हो जाएगा सेवन एक्स माइनस फिफ्टीन पहले से था, थ्री इधर आएगा नेगेटिव हो जाएगा, तो सेवन एक्स माइनस एटीन। अब ये आपके पास क्या है, quadratic equation है या लीनियर इक्वेशन है? लीनियर इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक तो है ही नहीं, है ना, क्योंकि a x square plus b x plus c के फॉर्मेट में नहीं है। तो ये बहुत बेसिक सा सवाल है, कभी कभार एक मार्कर क्वेश्चन आप लोगों के पास ऐसा सा आ जाता है, है ना। इसी इसी में ऐसा भी सवाल आ जाता है कभी कभार। कहते हैं कि if x is equals to three is a root of this quadratic equation. ये आपके पास quadratic equation है बेटा, ये आपके पास quadratic equation है, इस quadratic equation का जो रूट है वो क्या है, थ्री है। तो जैसे ही मैं three x square plus k minus one into x plus nine equals to zero, तो अगर मैं अगर मैं x की जगह पे थ्री सब्सटीट्यूट कर दूं plus k minus one into three plus nine equals to zero, तो थ्री इंटू थ्री का स्क्वायर हो जाएगा nine plus three into k three k minus three plus nine equals to zero, nine three ज़ा twenty seven plus three k minus three plus nine equals to zero. तो ये हो जाएगा आपके पास twenty seven plus three k plus six equals to zero. सत्ताईस और छह कितना हो जाता है बेटा, thirty three plus three k is equals to zero, thirty three उधर चला जाएगा तो three k is equals to negative thirty three, negative thirty three यानी कि माइनस इलेवन हो जाएगा, तो के का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस इलेवन हो जाएगा। <clears throat> क्लियर है? क्लियर है? <clears throat> चल, तो यार ये बहुत सिंपल सा मेथड, सिंपल सा पार्ट था आप लोगों के पास जिसमें आप लोगों ने इंट्रोडक्शन किया quadratic equation का, और यहाँ से मतलब ज्यादा सवाल तो नहीं आते, एक आधा मार्क्स का शायद कभी कभार एमसीक्यूज में दे देता है, असर्शन रीजन में पूछ लेता है, है ना। तो ये बहुत सिंपल सी चीज थी। अब बात करते हैं इनके सॉल्यूशंस की। देखो हमने सॉल्यूशंस की बात की थी, हमने बात की थी कि अगर आपके पास कोई भी quadratic equation है a x square plus b x plus c बराबर जीरो, इस quadratic equation के मैक्सिमम कितने जीरोस, मैक्सिमम कितने रूट्स होते हैं, दो। तो एक मैंने मान लिया बेटा अल्फा, एक मैंने मान लिया बीटा। अब इनको निकालते कैसे हैं, निकालते कैसे हैं? हमने एक मेथड पढ़ा था पॉलिनोमियल्स में मिडल टर्म स्प्लिटिंग, तो यहां पे भी हम उसी मेथड को समझेंगे जिसका नाम है फैक्टराइजेशन मेथड, वही है मिडल टर्म स्प्लिटिंग। ये एक और मेथड पढ़ेंगे, उसको हम डिटेल में समझेंगे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को, फिर हम ये भी जानेंगे कि मैक्सिमम दो जीरोस कैसे होते हैं, फिर उसका ग्राफ भी पढ़ेंगे, सारी चीजें समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। बट मिडल टर्म स्प्लिटिंग को समझने के लिए वैसे तो आपको आता है, है ना, पॉलिनोमियल्स में आपने सीखा होगा, मैं कुछ कुछ सवालों में बहुत बेसिक तरीके से करवाऊंगा, फिर मैं फटाफट से चीजों को भगाने लग जाऊंगा, है ना, क्योंकि अगर आपको मिडल टर्म स्प्लिटिंग नहीं आती है, जो चैप्टर आप कर चुके हो पॉलिनोमियल में, इसमें इसका मतलब है थोड़ा बहुत दिक्कत है, तो उस दिक्कत को क्लियर करो पहले। ये बहुत सिंपल सा एक quadratic equation है, <coughs> इसको सॉल्व करना है <clears throat> उसे। अच्छा, फिर बहुत सारे बच्चों का सवाल आता है, चलो वो जब quadratic equation आएगा तब बताऊंगा। तो ये बहुत सिंपल सी चीज है। अब एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है और जो कांस्टेंट टर्म है बेटा, सबसे पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं। नाइन इंटू माइनस टू कितना हो जाएगा, माइनस अट्ठारह हो जाएगा। अब इस माइनस अट्ठारह को या फिर अट्ठारह को आपको ब्रेक करना है ऐसे दो नंबर्स में जिनका मिडल टर्म कितना हो, थ्री के बराबर हो। तो इसको मैं कैसे ब्रेक करता हूँ, वन इंटू अट्ठारह, टू इंटू नाइन, थ्री इंटू सिक्स। क्या इसके अलावा मैं किसी और तरीके से अट्ठारह को ब्रेक कर सकता हूँ? आप बोलोगे भैया नाइन इंटू टू भी तो लिख सकते हो, वो लिखा हुआ है ऑलरेडी, है ना, उसको फिर दोबारा से नहीं लिखना है। अब इन दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना है बेटा, तीन है, मिडल टर्म के बराबर है, बाकी कुछ करने की जरूरत नहीं है, मिल गया मुझे, ठीक है। तो पहला वाला term as it is nine x square minus छह माइनस तीन करने पे मुझे तीन मिलेगा, माइनस टू बराबर किसके, जीरो के। तो nine x square as it is, bracket खोलोगे minus six x, minus minus plus हो जाएगा, ब्रैकेट ओपन करते ही साइन चेंज हो जाते हैं, इक्वल्स टू जीरो। पहली दो टर्म्स में से, पहली दो टर्म्स में से अगर मैं थ्री एक्स कॉमन ले लूं, थ्री एक्स कॉमन ले लूं, तो यहाँ पे नाइन में से थ्री गया तो थ्री बचेगा, एक्स स्क्वायर में से एक्स गया तो एक्स बचेगा, माइनस टू बच जाएगा, है ना। प्लस इन दोनों टर्म्स में से, इन दोनों टर्म्स में से अगर मैं वन कॉमन ले लूं तो ये बच जाएगा आपके पास थ्री एक्स माइनस टू बराबर किसके, जीरो के। तो थ्री एक्स माइनस टू यहां भी है, यहां भी है, तो क्या करोगे, इसको बाहर ले लो और यहां पे क्या बच जाएगा, थ्री एक्स प्लस वन बच जाएगा बराबर किसके, जीरो के।
अब अगर मैं इसको जीरो के इक्वल रखूं, थ्री एक्स माइनस टू को जीरो के इक्वल रखूं, तो थ्री एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा बेटा टू, एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा टू अपॉन थ्री, है ना। और अगर इसको जीरो के इक्वल रखूं, दोनों को जीरो के इक्वल रखते हैं ना, three x plus one equals to zero, तो थ्री एक्स का वैल्यू हो जाएगा माइनस वन और एक्स का वैल्यू हो जाएगा आपके पास माइनस वन अपॉन थ्री। तो ये आप लोगों के पास क्या है, ये आप लोगों के पास क्या है, रूट्स हो जाएंगे इस quadratic equation के, ठीक है, roots for this quadratic equation. अब इस चैप्टर में हम रिलेशन वेरीफाई करना नहीं सीखते, वो हम पॉलिनोमियल में सीख चुके है ना, तो वो यहाँ पे नहीं होगा। यार बाल वाल सही लग रहे हैं ना, <clears throat> बीच बीच में देखते रहना पड़ता है। क्या उस गली में तेरा न जैसे हुआ, तो गुजरे जमाने को गुजरा जमाना हुआ, खामोशियां आवाज दो, तुम सुनने तो आओ कभी, छू कर मुझे एहसास दो, यूं धुन कोई गाओ जरा, बेकरार है प्यार करने को, कहने दो इनको जरा, खामोशियां तेरी मेरी खामोशियां। बीच बीच में थोड़ा बहुत मनोरंजन भी होना चाहिए, है ना। गाना कैसा लगा ये जरूर बताना कमेंट सेक्शन में। होमवर्क का आंसर दो ना दो, है ना, जो लास्ट में मैं एक होमवर्क क्वेश्चन पूछूंगा, बट ये जरूर बताना कि गाना कैसा लगा, ठीक है भैया। चलो <coughs> आ जाओ। अब बहुत सिंपल सी कहानी है यार, आप लोगों के पास ये quadratic equation है, है ना, quadratic equation है, इस quadratic equation को सॉल्व करना है। तो देखो कैसे सॉल्व करोगे। बच्चा यहाँ पे फंसता है जब उनके पास इस तरीके से इरेशनल नंबर्स आते हैं। हालांकि हमने पॉलिनोमियल्स में किया है ये भी, इस टाइप के सवाल भी किए। कर 60 को 2 से मल्टीप्लाई करो, 2 इंटू माइनस सिक्सटी कितना हो जाएगा, माइनस एक सौ बीस हो जाएगा। अब देखो यहां पे अंडर रूट के अंदर क्या है आपके पास, 3 है, तो यानी कि आपको 3 चाहिए। आपको क्या चाहिए, 3 चाहिए। कैसे ब्रेक करोगे इसको, आप ब्रेक करोगे बेटा सिक्सटी इंटू ट्वेंटी नहीं, आप इसको एक काम करो थर्टी इंटू फोर्टी में ब्रेक करो, पहले थर्टी इंटू फोर्टी में ब्रेक करो और इस थर्टी को थ्री इंटू टेन में ब्रेक करो, ठीक है। और ये क्या है इंटू फोर्टी, तो अभी फिलहाल के लिए ऐसे इस थ्री को ब्रेक करना पड़ेगा आपको root three into root three ऐसे, क्योंकि थ्री आपको चाहिए अंदर, है ना, थ्री आपको चाहिए, तो वो आपको थ्री को ब्रेक करना ही पड़ेगा।
ठीक, बाकी के नंबर बच गए बेटा आपके पास टेन इंटू फोर्टी। अब इनको यूज करके क्या करना है कि छह मतलब कुछ इस तरीके से करना है। टेन को आप लिख सकते हो फाइव इंटू टू, फोर्टी को आप लिख सकते हो two into two four into five into two. इस तरीके से मैंने पूरा ब्रेक कर दिया, इनका पूरा ब्रेकअप कर दिया। अब इन नंबर्स को यूज करके आपको ऐसे दो नंबर्स बनाने हैं जिनका डिफरेंस या फिर सम इस मिडल टर्म के इक्वल हो। तो पांच दूनी दस, पांच दूनी दस, बीस, दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम, तेरे नाम पे आ, आठ पच्चीस और सोलह, पच्चीस नहीं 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 हो पाएगा, पच्चीस माइनस सोलह नहीं होगा। तेरे नाम पे मेरी जिंदगी लिख दे मेरे हमदम, हाँ सीखा मैंने जीना जीना कैसे जीना, हाँ सीखा जीना तेरे बिना। पच्चीस और बीस होता तो सॉरी उन्नीस नहीं हो रहा है भाई, दो क्या एक बारी मैं देख लेता हूँ भाई, पाँच और दो है, अबे ओ हो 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 यार इसको थोड़ा सा सिंपल कर सकते हैं, मतलब ऐसे भी हो जाएगा बट आ, मेरे ध्यान से भी निकल गया। इसको थोड़ा सा पहले सिंपल कर लेते हैं। एक काम करते हैं, यहाँ से टू कॉमन ले लो, टू कॉमन लोगे तो यहाँ पे ये बच जाएगा बेटा three under root three x minus thirty, है ना, ये बच जाएगा आपके पास। तो टू को अगर इधर शिफ्ट कर देंगे तो वो जीरो हो जाएगा, यानी कि x square three under root three x minus thirty equals to zero. ये आपके पास quadratic equation है। इसको थोड़ा सा से मतलब वैसे भी करने पे हो जाता, वैसे भी करने पे हो जाता, थोड़ा सा दिमाग लगाते इधर उधर तो हो जाता। अब आपके पास थर्टी इंटू वन यानी कि थर्टी है, सिर्फ इस थर्टी को ब्रेक करना, तो इसको मैं लिख सकता हूँ पांच इंटू तीन इंटू पंद्रह, पंद्रह इंटू दो, है ना। अब छोटा नंबर आ गया, छोटे नंबर को अब इस थ्री को तो मैंने बोला root three into root three लिखना ही लिखना है, है ना, इंटू टू इधर है, इंटू पांच इधर है। अब हम्म पांच और हाँ आपको फाइव रूट थ्री हो गया और टू रूट थ्री हो गया, तो five root three into two root three, इन दोनों का अगर मैं डिफरेंस देखूं तो कितना आएगा, थ्री रूट थ्री के इक्वल आएगा, यानी कि x square as it is five under root three x minus two under root three x minus thirty equals to zero, है ना। इस तरीके से आपने मिडल टर्म स्प्लिटिंग कर दिया। उसके बाद पहली दो टर्म्स में से बेटा सिर्फ और सिर्फ x कॉमन आ रहा है, तो x प्लस फाइव रूट थ्री बच जाएगा। और यहां से अगर मैं यहां से अगर मैं टू और रूट थ्री दोनों कॉमन ले लूं तो यहां पे बचेगा बेटा x। अब देखो थर्टी था, आपने थर्टी को ऐसे लिखा था, यहां से आपने टू रूट थ्री कॉमन ले लिया पूरा का पूरा, तो कितना बचेगा सिर्फ फाइव रूट। देखो ये जो थर्टी है इसी को तो लिखा है ना आपने ऐसे five root three into two root three, है ना, और टू रूट थ्री आपने पूरा कॉमन ले लिया तो कितना बचेगा फाइव रूट थ्री, और साइन किसका हो जाएगा प्लस का। क्यों प्लस का साइन लगा रहा हूं मैं यहाँ पे, नेगेटिव होना चाहिए था क्योंकि बाहर नेगेटिव साइन है, अगर नेगेटिव कभी कॉमन लेते हो तो साइन चेंज हो जाते हैं अंदर के। अब ये सेम है x minus two under root three equals to zero, इसको जीरो के इक्वल रखोगे तो x का वैल्यू आ जाएगा minus five under root three, इसको जीरो के इक्वल रखोगे तो x का वैल्यू आ जाएगा टू अंडर रूट थ्री। ठीक है भैया, तो ऐसे इसके रूट्स निकाल लेना आप। चलो जी आ जाओ। अब देखो आपके पास अगर ऐसा सवाल आ जाता है ना तो फिर बच्चों की थोड़ी थोड़ी हवा टाइट होने लग जाती है। ये तो simple middle term splitting sir हमने निकाल लिया, इरेशनल नंबर का निकाल लिया, ऐसे नंबर्स को कैसे करते हैं ये भी हमें आ जाता है। लेकिन जब हमारे पास अल्फाबेट आने लग जाते हैं ना, इस तरीके से चीजें आने लग जाती है, तो भैया थोड़ा सा हमें घबराहट हो जाती है, थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। खासकर स्टैंडर्ड मैथ्स वालों के पास तो ये सवाल जरूर आते हैं, इस टाइप के सवाल। बेसिक मैथ्स वालों के पास इस प्रकार के सवाल थोड़े कम आते हैं या ना के बराबर आते हैं, बट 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 ये यहाँ पे आप लोगों के पास जरूर आते हैं। ठीक है जी, अब आ जाओ कैसे करोगे। देखो बहुत सिंपल सी कहानी है, बहुत सिंपल सी कहानी है। आपके पास क्या है, फोर एक्स स्क्वायर, अरे यार ये हटा ही दो, four x square plus four b x minus, आप एक काम करो माइनस ब्रैकेट खोल दो, plus b square equals to zero, है ना। साइन खुलेगा चेंज, ब्रैकेट खुलेगा साइन चेंज हो जाएंगे। मैंने क्या किया, मैंने थोड़ा सा देखा इसको, देख के मुझे एक चीज समझ में आई कि four x square plus four b x और plus b square minus a square, b square को आगे लिख दिया, इसको पीछे लिख दिया। इन तीनों टर्म्स को देखो, बस बस इन तीनों टर्म्स को देखो। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं बेटा टू एक्स का होल स्क्वायर, क्या मैं इस फोर बी एक्स को ऐसे लिख सकता हूं two into two b into x plus, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं बी का होल स्क्वायर और ये minus a square as it is. क्या मैं इनको इस तरीके से लिख सकता हूं? आप बोलोगे भैया लिख तो सकते हो पर लिखा कहाँ है, क्यों है, क्यों है, है ना। अब अगर मैं इन तीनों टर्म्स को देखूं बेटा, a square plus two into a into b plus b square, यानी कि ये क्या है बेटा, ये टू एक्स प्लस बी का होल स्क्वायर है और ये minus a square as it is. अब अगर थोड़ा सा अगर आप और ध्यान से समझोगे तो आपके दिमाग की बत्ती और जलेगी। आप बोलोगे भैया ये पूरा का पूरा टर्म अगर मैं x मान लूं और ये पूरा का पूरा टर्म अगर मैं y मान लूं तो क्या ये मुझे ऐसा नहीं दिख रहा है x square minus y square, जिसका फॉर्मूला होता है x minus y into x plus y. आप बोलोगे अरे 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 वाह भैया हमने काहे को नहीं सोचा ये। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ two x plus b plus a into two x plus b minus a equals to zero. इस पूरे को जीरो के इक्वल रखो, two x plus b plus a equals to zero, तो यहां से हो जाएगा two x is equals to minus a minus b, a और बी दोनों उधर जाएंगे तो माइनस हो जाएंगे, x is equals to minus a minus b upon two, ये हो जाएगा। यहां पे अगर मैं इसको जीरो के इक्वल रखूंगा तो minus a equals to zero, तो ये हो जाएगा two x is equals to minus a उधर जाएगा a minus b, x is equals to a minus b upon two, ये हो जाएगा इसका। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करने का मतलब क्या है कि आपको x की ही तो वैल्यू निकालनी है भाई, आपको x की ही तो वैल्यू निकालनी है, तो देखो निकाल दिया आपने, ठीक है। इसको कई बार हम ऐसे भी लिख लेते कि माइनस साइन कॉमन ले लिया, a plus B हो जाएगा डिवाइडेड बाई टू, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो इस तरीके के सवाल भी आ जाते हैं। अच्छा एक और चीज मैं बताना चाहता हूँ, ठीक है, कि क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, चलो जब वो करेंगे तब के तब देखेंगे। मतलब इन सभी सवालों को, मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ कि इन सभी सवालों को आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से भी करना। जब हम मैं quadratic equation बता दूंगा ना तो उसमें मैं ज्यादा इतने सारे सवाल नहीं करवाऊंगा आपको कि क्वाड्रेटिक फॉर्मूला टाइप्स अलग अलग करवाऊंगा, बट uh, कोशिश करना कि इन सवालों को भी आप अपनी प्रैक्टिस के लिए क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से भी करना, ठीक है, कि देखना कि आंसर सेम आता है या नहीं आता है, क्या डिफरेंस आता है, क्या चीज है क्या नहीं है, है ना, कितना कौन सा मेथड इजी है, क्वाड्रेटिक फार्मूला इजी है या फिर मिडिल टर्म स्प्लिटिंग इजी है, क्या चीज इजी। अब आ जाओ इन दोनों को थोड़ा सा करते हैं, इसको इधर भेजोगे तो तीन दूना छह हो जाएगा, इस पूरे को इधर भेजोगे तो माइनस एक्स प्लस वन। हमेशा ब्रैकेट का इस्तेमाल करना बेटा, कभी भी नेगेटिव साइन होता है, मैं तो यही सजेस्ट करूंगा नेगेटिव साइन हो ना हो ब्रैकेट का इस्तेमाल करो। सबसे पहले तो एलसीएम लोगे नीचे तो ये हो जाएगा two into x plus one, और इस टू को इधर भेजोगे तो टू इंटू थ्री सिक्स हो जाएगा, minus x plus one is equals to two upon three x minus one हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> ब्रैकेट ओपन करोगे तो six minus x minus one divided by two x plus two is equals to two upon three x minus one. काटोगे पीटोगे, छह में से एक गया तो कितना बचेगा, पांच minus x divided by two x plus two is equals to दो अपॉन थ्री एक्स माइनस वन। इसको इधर भेजो, इसको इधर भेजो, इसको इधर भेजो, इसको इधर भेजो। तो इतना करने के बाद आप लोगों के पास आ जाएगा क्या, five minus x into five minus x into three x minus one is equals to two into two x plus, ये हो जाएगा। फाइव इंटू थ्री करोगे तो ये हो जाएगा बेटा fifteen x minus five minus three x square minus x is equals to two two ज़ा four x plus two two ज़ा फोर। सिंपल, ब्रैकेट खोल दिया, सब कुछ उधर ले जाओ, सब कुछ उधर ले जाओ। चलो एक काम करो, थोड़ा बहुत जो चीज सॉल्व हो सकती है सॉल्व कर लो। फोर्टीन एक्स माइनस पांच माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस फोर। सब कुछ उधर ले जाओ, इधर बचेगा जीरो, थ्री एक्स स्क्वायर इधर जाके पॉजिटिव होगा, फोर्टीन एक्स इधर आके नेगेटिव होगा, पांच इधर जाके पॉजिटिव होगा, चार एक्स प्लस चार इधर पहले से था, ठीक है जी। चलो अब थोड़ी चीजों को अगर मैं ध्यान से देखूं, इधर तो रहेगा बेटा जीरो, इधर रहेगा three x square minus fourteen x plus four x, minus ten x हो जाएगा, फोर प्लस फाइव कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। तो ये आपके पास फाइनल quadratic equation आ गई है। अब इस quadratic equation को सॉल्व भी करना है, कर लेते कर लेते, यहां पे मैं सॉल्व करूंगा सारा कुछ, यहां पे मैं सॉल्व करूंगा। जब वर्ड प्रॉब्लम आएगी इक्वेशन बना के छोड़ दूंगा, खुद सॉल्व करना। जो मुश्किल होगा डेफिनेटली करवाऊंगा, और जो मुश्किल नहीं होगा समझदार हो तुम, आ जाओ, ठीक है। तो three x square minus ten x plus nine, ये quadratic equation है, है ना। अब इसको कैसे करोगे, नाइन मतलब वही करना है, three into nine twenty seven हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन को भाई मेरे को तो गड़बड़ लग रहा है कुछ, छः एक्स प्लस वन ब्रैकेट खुलेगा, एक्स माइनस वन हो जाएगा, two into x plus one हो जाएगा, थ्री एक्स माइनस वन हो जाएगा, ठीक है, टू एक्स प्लस टू हो गया, थ्री एक्स माइनस वन को इधर ले जाओगे तो ये पाँच minus x, two x plus two, इससे पाँच माइनस एक्स पंद्रह एक्स माइनस पाँच माइनस थ्री एक्स स्क्वायर। ओ देखा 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 देखा, पॉजिटिव नेगेटिव, ये छोटी छोटी चीज़ें, ये छोटी छोटी बातें, तुरुरु तुरुरु, ये हिरनी जैसी चाल, तुरुरु तुरुरु, हुआ जो पागल मैं, तेरा हुआ बुरा हाल। चल ये है, तो नौ और तीन कितना होता है, बारह। अब मुझे इसका वो मिल गया middle term splitting, minus three x minus नौ एक्स प्लस नौ इक्वल्स टू जीरो। पहली दो टर्म्स में से थ्री एक्स कॉमन ले लो तो यहाँ पे बचेगा बेटा एक्स माइनस वन, है ना, एक्स माइनस वन। इन दोनों में से माइनस नाइन कॉमन लोगे तो यहाँ पे बचेगा x minus one equals to zero. X minus one, x minus one common ले लिया तो ये बच गया आपके पास three x minus nine equals to zero. अब ये आपके पास क्या है, एक बारी अगर मैं इसको जीरो के इक्वल रखूं, एक्स माइनस वन को जीरो के इक्वल रखूं तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा one. Three x minus nine को जीरो के इक्वल रखूंगा तो three x is equals to क्या हो जाएगा नाइन, और एक्स का वैल्यू हो जाएगा nine upon three, nine upon three यानी कि थ्री, एक्स का वैल्यू आ जाएगा थ्री, एक्स का वैल्यू आ जाएगा वन।
है ना। तो इस तरीके से आप अपने रूट्स निकाल सकते हो। अब एक चीज को आप जिंदगी में ना हमेशा याद रखना, हमेशा जब भी आप कोई चीज करते हो तो उसी चीज पे फोकस करो, ठीक है। ये नहीं कि दिमाग में मल्टीपल चीजें चल रही है, अगर आप ये कर रहे हो तो इसी पे फोकस करो। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आपने देखा होगा दो तीन जगह पे मेरे से मिस्टेक्स हो रही है, है ना। और जनरली बहुत बार मतलब ऐसा कर देते हैं सेशन में, मतलब कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत सारे टीचर्स करते हैं, बड़े से बड़े टीचर भी करने लग जाते हैं। बट ऐसा होता इसलिए है क्योंकि एट द सेम टाइम दिमाग में मल्टीपल चीजें चल रही है। अभी मेरे दिमाग में बहुत सारी चीजें चल रही है कि और घर में ये होगा वो होगा, ये प्रॉब्लम है लाइफ में, वो प्रॉब्लम है, या फिर ऐसा करना है वैसा करना है, है ना, और तुम्हें समझ में आ भी रहा है कि नहीं आ रहा है, या फिर जो मैं करा रहा हूँ, या फिर कैसे होगा, या फिर कितने सवाल है, कब मैं घर जाऊँगा, कब मैं खाना खाऊंगा, भूखा हूँ सुबह से, जो भी चीज़ है, मल्टीपल चीज़ें दिमाग में चल रही है। बट मत करो ऐसा, है ना। हम मतलब देखो मेरे, मैं भी बोल रहा हूँ तुम्हें, बट मैं खुद पे अप्लाई नहीं करवा रहा हूँ, है ना, क्योंकि होता है वो ह्यूमन नेचर है। बट कोशिश किया करो कि माइंड को जितना फ्री रख सको उतना फ्री रखो, नहीं तो ऐसी मिस्टेक्स होती हैं। एंड अभी के लिए कोई दिक्कत नहीं है, प्रैक्टिस कर रहे हो तो मेरे लिए तो खैर कोई घाटा नहीं है इन मिस्टेक्स में, है ना, क्योंकि मेरा तो पेपर है नहीं। बट अभी अगर आप कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, बट जब आपका एग्जाम होगा, फाइनल एग्जाम होगा, उस टाइम पे अगर आप दिमाग में ये सारे थॉट्स लेकर जाओगे तो फिर बहुत दिक्कत होगी। इसीलिए मैं बोलता बोलता हूँ एग्जाम से एक दिन पहले प्रॉपर स्लीप लो। अब मैं अब <laughs> कल रात को मैं आ, <laughs> मिर्जापुर सीजन थ्री देख रहा था, <laughs> है ना, तो मैं रात को ढाई बजे सोया हूँ, रात को ढाई बजे सोया, सुबह सुबह बीवी ने उठा लिया मेरे को आठ बजे, <laughs> है ना। तो नींद प्रॉपर नहीं हुई, नींद प्रॉपर नहीं मिली तो उसकी वजह से दिमाग जो है उतना एफिशिएंसी से काम नहीं करता। इसीलिए मैं अपने बच्चों को हमेशा कहता हूं कि एग्जाम से एक दिन पहले प्रॉपर स्लीप लिया करो, ठीक है, और दिमाग को खाली रखा करो, स्ट्रेस नहीं लेना है किसी चीज का, ठीक है भैया। चलो मैं भी आप कोशिश करूंगा मल्टीपल थॉट्स ना आए मेरे दिमाग में, ठीक है। तो x is equals to three और x is equals to one, यही आंसर है, ठीक है भैया जी। <clears throat> आ जाओ, ये आपके पास कुछ सवाल थे, अभी और है, खत्म नहीं हुआ है। बाकी अगर किसी बच्चे को मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना हो तो ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, this is K U L D double E P B underscore zero one, है ना। कोई बच्चा अगर इस चैनल के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना चाहता है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, मेक श्योर टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करना, वहां पे हम प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस भी देते हैं, बहुत सारी चीजें होती है, बहुत सारी चीजें होती है, है ना। So let's join this Telegram and be the part of our family, ठीक है। चलो बाकी कोई पर्सनल क्वेरी हो तो पर्सनली कनेक्ट कर सकते हो। तो हमने इस चैप्टर के दो टॉपिक्स को खत्म कर दिया है, एक हमारा इंट्रोडक्शन था और एक हमारा था आ, ये फैक्टराइजेशन मेथड, ठीक है। तो लगभग लगभग 50 मिनट हो चुके हैं, है ना, और इससे ज़्यादा इसमें टाइम देने में कोई आ, मतलब मुझे दिलचस्पी नहीं थी और उतना मतलब इंपॉर्टेंस है भी नहीं, है ना। लेकिन अब जो सवाल करेंगे हम उसको थोड़ा ध्यान से सुनना।
ये आपके पास एक quadratic equation है। देखो सबसे पहले समझो कि क्वाड्रेटिक फॉर्मूला की नीड क्यों पड़ी। <clears throat> हमारे पास ना कुछ इक्वेशंस ऐसी होती है, कुछ quadratic equation ऐसी होती हैं जिनको आप मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से आसानी से सॉल्व कर सकते हो, लेकिन कुछ quadratic equations ऐसी होती हैं जो बहुत मुश्किल होती है, बहुत मुश्किल। अब आप सोच रहे होंगे हाँ भैया देखें हमने जिसमें बड़े बड़े नंबर्स होते हैं बहुत मुश्किल होती है, नहीं वो वाले नहीं, वो भी आप मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से एक बारी को सॉल्व कर लोगे। बट कुछ इक्वेशन ऐसी होती है जिनको सुबह से शाम हो जाती है मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से सॉल्व करते करते, बट हो नहीं पाते, हमें फैक्टर नहीं मिल पाते क्योंकि उसके फैक्टर्स ना बहुत टेढ़े मेढ़े से होते हैं। तो उसको कैसे फिर हम सॉल्व करें x की वैल्यू निकालने के लिए, तो मैथमेटिशियंस ने एक और फॉर्मूला डिराइव किया और आपको जान के बहुत खुशी होगी कि इस क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को श्रीधराचार्य फॉर्मूला भी बोला जाता है। श्रीधराचार्य फॉर्मूला क्यों बोला जाता है? क्योंकि एक इंडियन मैथमेटिशियन थे, उनके नाम पे इस फॉर्मूले को रखा गया है, उनकी डिस्कवरी थी। ठीक है, अब बात करते हैं इस क्वाड्रेटिक फॉर्मूले की, क्या है क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, और ये ये हर एक सवाल आपका चुटकियों में सॉल्व कर देगा। अगर मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से नहीं हो रहा है, अच्छा दूसरा जो मैं बोल रहा था क्वाड्रेटिक फॉर्मूले में बताऊंगा, बच्चे अक्सर पूछते हैं भैया एग्जाम में आएगा तो कौन सा फॉर्मूला यूज करें, ये वाला या वो वाला। तो यार ऐसा कोई जरूरी नहीं है, अगर आपके क्वेश्चंस में लिखा है कि क्वाड्रेटिक फॉर्मूला यूज करो तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, अगर क्वेश्चन में लिखा है फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व करो तो फैक्टराइजेशन मेथड, कुछ नहीं लिखा तो जो आपका दिल करता है do whatever you want to do man, but don't do trouble, है ना, जस्ट बी हम्बल। <laughs> चलो आ जाओ। तो भैया ये हमारा एक quadratic equation है। इस quadratic equation के आपको पता है अगर रूट्स निकालने हैं, यानी कि रूट्स यानी कि x की वैल्यू अगर मुझे निकालनी है तो अपने पास एक फॉर्मूला होता है, इसको थोड़ा यहाँ पे लिखते हैं, x की वैल्यू अगर मुझे निकालनी है तो अपने पास एक फॉर्मूला होता है minus b plus minus under root b square minus four a c divided by two a, divided by two a. ये हमारे पास क्वाड्रेटिक फॉर्मूला है बेटा, ये हमारे पास क्या है, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला है, ये हमारे पास क्वाड्रेटिक फॉर्मूला है। अब इस फॉर्मूले को थोड़ा सा ब्रेक करके समझते हैं। इस फॉर्मूले को दो पार्ट्स में ब्रेक किया जाएगा, एक x is equals to minus b plus under root b square minus four a c divided by two a, है ना, और एक हो जाएगा, देखो यहाँ पे प्लस माइनस है, प्लस माइनस का मतलब एक बारी प्लस लोगे और एक बारी minus under root b square minus four a c divided by two a. तो इस फॉर्मूले को हमने दो पार्ट्स में ब्रेक कर दिया, एक प्लस वाला एक माइनस वाला, ठीक है ना, बस यही डिफरेंस है। अब इसको आप देखो, मैंने आपको बोला था कोई भी quadratic equation है उसके दो रूट्स होते हैं, एक रूट ये हो गया, एक रूट ये हो गया, है ना। एक को आप अल्फा मान सकते हो, एक को आप बीटा मान सकते हो, नहीं मानना तो ऐसे ही कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। <coughs> लेकिन यहाँ पे एक और चीज है, लेकिन यहाँ पे एक और चीज है, ये जो ब्रैकेट के अंदर आपके पास टर्म आई है b square minus four a c, है ना, ये जो ब्रैकेट के अंदर आपके पास टर्म आई है b square minus four a c, इसको एक नाम, एक टर्म दिया जाता है डी। डी का मतलब होता है बेटा डिस्क्रिमिनेंट, डी का मतलब होता है डिस्क्रिमिनेंट, और बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है ये। इलेवेंथ ग्रेड में जब आप जाओगे तो वहां पे भी ये देखने को मिलेगा आपको, और बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है ये, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है डिस्क्रिमिनेंट। क्या होता है उसके बारे में बाद में बकवास करेंगे, बट पहले अभी ये जो बकवास लिखी है इसको नोट करो, है ना, और क्वेश्चंस में कैसे अप्लाई करते हो उसको सीखो। उसको हम थोड़ी देर में समझेंगे जब हम नेचर ऑफ द रूट्स को समझेंगे, उसको और डिटेल में समझेंगे, और वहां पे आपको बहुत अमेजिंग सा कॉन्सेप्ट पता चलेगा एक। तो बढ़ते हैं कुछ सवालों की तरफ कि भैया ये है, कह रहे कि अच्छा उसने बोला है if they exist, उसको अभी इग्नोर करो, बस इसके रूट्स निकालना है क्वाड्रेटिक फॉर्म। cbse 2012-2013 में ये सवाल आया है, कैसे करोगे? देखो मैं आपको एक बहुत सिंपल सा, बच्चे ना बहुत बार इसमें कैलकुलेशन मिस्टेक करते, मैं आपको एक तरीका बताऊंगा कि कैसे आप कैलकुलेशन मिस्टेक्स को अवॉइड कर सकते हो। आपको कुछ नहीं करना है, सबसे पहले आपको ए पता लगा लेना है, ए क्या है four under root three, x square का कोएफिशिएंट। फिर आपको बी पता लगा लेना है, बी क्या है फाइव, और फिर आपको सी पता लगा लेना है, सी क्या है minus two under root three. तो ये क्या है आपके पास, ए पता चल गया, बी पता चल गया, सी पता चल गया। जैसे ही आपके पास ए बी और सी पता चल गया, अब उसके बाद आपको क्या करना है, आपको डिस्क्रिमिनेंट निकाल लेना है। डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू क्या होगा, b square minus four a c. ये काली काली आंखें, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, पांच का स्क्वायर माइनस फोर इंटू, देखो इसमें कोई कुछ ऐसा सोचना ही नहीं है। मिडिल टर्म स्प्लिटिंग में थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता था यार, ऐसे कौन से दो नंबर होंगे जिनका सम डिफरेंस मिडिल टर्म के इक्वल। कुछ नहीं करना है, बस फॉर्मूले में चिपकाते चलो, आंख कान थोड़ा खोलो और चीजें पॉजिटिव नेगेटिव साइन का ध्यान रखो, सब सॉर्टेड है, कुछ नहीं करना। फिर इसमें पांच का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा thirty two, thirty two into three, root three into root three कितना हो जाएगा थ्री, तो थर्टी टू इंटू थ्री हो जाएगा आपके पास कितना नाइनटी सिक्स हो जाएगा, नाइनटी सिक्स। ऐड करोगे तो ये हो जाएगा एक सौ एक और एक सौ इक्कीस आ जाएगा। तो डिस्क्रिमिनेंट आपको निकाल लेना है सबसे पहले, क्योंकि अगर आपने यहीं पे बच्चे क्या करते हैं, बच्चे उसको आखिरी में फॉर्मूले सब्स्टिट्यूट करते टाइम निकालते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा वो गुचपुच सा लगने लग जाता है। आप यहीं पे डिस्क्रिमिनेंट निकाल लो, निकाल लिया। उसके बाद आपके पास क्या है, x is equals to minus b plus minus under root b square minus four a c. मैं तो आपको एक छोटा सा सजेशन और दूंगा, छोटा सा सजेशन और दूंगा, क्योंकि आपको पता है आपको चाहिए under root b square minus four a c. तो आप एक काम करो, इस डी का अंडर रूट भी अलग से ही निकाल लिया करो, अलग से ही निकाल लिया करो, वहां पे सब्स्टिट्यूट करके निकालने की जरूरत ही नहीं है, अलग से निकाल लो। तो आपने निकाल लिया कितना, ग्यारह। <clears throat> तो भैया आ जाओ, b का वैल्यू कितना है, माइनस पांच। अब बस वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, b square minus four a c under root का वैल्यू कितना था, ग्यारह, टू इंटू ए, ए कितना है, फोर अंडर रूट थ्री। अब बस एक बारी प्लस वाला लो, एक बारी माइनस वाला लो, तो इसके दो पार्ट्स है भाई, एक हो जाएगा x is equals to minus पाँच प्लस ग्यारह divided by four under root three, दूसरा है बेटा इसका x is equals to minus पाँच माइनस ग्यारह divided by four under root three. तो ये हो जाएगा ग्यारह में से पाँच गए तो कितना बचेगा, छः upon four under root three, काटोगे थ्री काटोगे टू, तो three upon two under root three. इसको करोगे माइनस सोलह upon four under root three, काटोगे माइनस फोर, तो ये हो जाएगा minus four upon under root three. इनको रेशनलाइज करना चाहते हो तो रेशनलाइज कर दो, बल्कि मैं तो सजेस्ट करूंगा कि रेशनलाइजेशन हमेशा किया करो, एग्जामिनर का कोई भरोसा नहीं है, ससुरा कब मार्क्स काट दे आपका, कब उसकी बीवी से लड़ाई हुई और काट दे। So two into root three into root three three हो जाएगा, टू इंटू थ्री कितना हो जाएगा, सिक्स, तो रूट थ्री अपॉन टू हो जाएगा। इसको सॉल्व करोगे रूट थ्री से ऊपर भी रूट थ्री से नीचे भी, तो ये हो जाएगा minus four root three upon root three into root three कितना हो जाएगा, थ्री। तो ऐसे आप इसके रूट्स निकाल सकते हो। <clears throat> ठीक है भैया, तो बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल। एक आधा सवाल और कर लेते, जैसे ये सवाल है, ये वही वाला तो नहीं है, नहीं वो वाला तो नहीं लग रहा मुझे। देखो क्या करना है, कुछ नहीं करना है, एलसीएम लेना है सबसे पहले तो। X into x minus two है ना, ऐसे ही किया था, इसको इधर भेजोगे x माइनस टू माइनस, इसको इधर भेजोगे तो माइनस एक्स हो जाएगा is equals to three. X से x कट गया, minus two upon x into x x square minus two into x minus two x हो जाएगा इज इक्वल्स टू थ्री। इस पूरे को इधर भेजोगे तो minus two three into x square minus two x minus two is equals to three x square minus three into two six x, minus two उधर जाओगे जीरो इधर आ जाएगा, three x square minus six x plus two. ठीक है, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा। ठीक है भैया, अब आपके पास अगर ये quadratic equation है three x square minus six x plus two equals to zero है ना, तो इस quadratic equation में, इस quadratic equation में, इस quadratic equation में, इस quadratic equation में आपको इसको मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से सॉल्व करना है। मैंने आपको बताया क्या, ए निकाल लिया आपने तीन, बी निकाल लिया आपने माइनस छः, सी निकाल लिया आपने दो। तो अब क्या करना है आपको, b square minus four a c निकाल लो डिस्क्रिमिनेंट। तो b square minus four a c यानी कि बी यानी कि माइनस छः का square minus four into a कितना है थ्री, सी कितना है टू, तो ये हो जाएगा thirty six minus four three ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ये हो जाएगा बारह, ये हो जाएगा बारह। अब under root d, under root d मैं तो कह रहा हूं अलग से निकाल ही लो, यहीं पे निकाल लो। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो two into two into three, है ना, तो टू का पेयर बन गया तो ये आ जाएगा बाहर, और रूट थ्री, थ्री अंदर बच गया, तो टू रूट थ्री आ गया आपके पास डिस्क्रिमिनेंट। ठीक है, अब अगर डिस्क्रिमिनेंट टू रूट थ्री है तो आपको पता है x is equals to minus b plus minus under root d upon upon two a. B square minus four a c को आप डी भी लिख सकते हो, है ना। अलग अलग तरीके से मैं इसलिए लिख रहा हूं ताकि आप कभी कंफ्यूज ना हो जाओ, कभी अगर ऐसा कुछ दिख गया तो। तो b की वैल्यू कितनी है बेटा, माइनस छह है। B की वैल्यू कितनी है, minus of minus six plus minus under root d. D की वैल्यू कितनी है, कितनी है, two root three, two root three. A का वैल्यू कितना है, टू इंटू ए, ए कितना है बेटा, अरे द्वारपालो कन्हैया से कह दो दर पे तुम्हारे गरीब आ गया है, न सर पे है पगड़ी न तन पे है कपड़ा। अब एक बारी प्लस ले लो, एक बारी माइनस ले लो, six plus two root three upon six, और एक बारी हो गया six minus two root three upon six. ठीक है, तो यहां से अगर मैं टू कॉमन ले लूं, है ना, टू कॉमन ले लूं तो ये हो जाएगा three plus root three upon six यानी कि थ्री। तो ये हो जाएगा x is equals to three plus under root three upon three, है ना। और यहाँ पे अगर मैं देखूं तो यहाँ से अगर मैं टू कॉमन ले लूं तो three minus root three upon six काटो, ये बचा है। अब ना ये इसके रूट्स है, और मैं आपको एक गारंटी देता हूं, मैं आपको एक गारंटी देता हूं, इस quadratic equation को आप कोशिश करना मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से सॉल्व करने की। इस quadratic equation को आप कोशिश करना मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से सॉल्व करने की, तो आपको समझ में आएगा कि क्वाड्रेटिक फॉर्मूले की नीड क्यों पड़ी। आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से कोई भी सवाल को सॉल्व कर सकते हो, बट मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से सारे सवालों को सॉल्व नहीं किया जाएगा, है ना। तो ये मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से बिल्कुल भी नहीं होगा, कतई ही नहीं होगा, कतई ही नहीं। ठीक है भैया, चलो आगे बढ़ते। अब जैसे ये सवाल है <coughs> बहुत आला, आओ दिखाए तुम्हें अंडे का फंडा। X square minus nine x minus hundred equals to zero.
ठीक है भैया, ये है आपके पास। तो सबसे पहले ए बी और सी को निकाल लो, ए बी और सी को निकाल लो। ए कितना है बेटा आपके पास चार है, बी कितना है बेटा आपके पास माइनस नौ है, और सी कितना है आपके पास माइनस हंड्रेड है, माइनस हंड्रेड है। ठीक है, तो यहां से आप लोगों को क्या करना है, b square minus four A C निकाल लेना है। B square minus four A C की अगर मैं बात करूं, बी कितना है माइनस नाइन का square minus four into A कितना है बेटा फोर है, और सी कितना है माइनस हंड्रेड है, माइनस हंड्रेड है। ठीक है, माइनस नाइन का स्क्वायर हो जाएगा eighty one, minus minus plus हो जाएगा और ये हो जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड हो जाएगा। तो ये हो जाएगा one six eight one, one six eight one. अब इसका अंडर रूट निकाल लो भैया, इतना बड़ा नंबर है कैसे निकालेंगे? तो देखो सातवीं कक्षा में आपने सीखा होगा how to find square root of these numbers, how to find square root of these numbers. तो ध्यान से सुनना, हम लोग हमेशा क्या करते हैं, पीछे से पेयर बनाते हैं, पीछे से पेयर बनाते हैं, पीछे से पेयर बनाते हैं, बना दिए दो दो के पेयर। अब यहाँ पे आपको एक नंबर लिखना है फोर फोर, यहाँ दोनों जगह सेम नंबर लिखना है जो इस इन इन इस नंबर से छोटा हो या इसके बराबर हो। तो फोर फोर का कितना हो गया सिक्सटीन, कट गया पूरा का पूरा। अब ये पीछे के दोनों नंबर नोट डाउन कर लो, उतार दो। अब इन दोनों को ऐड करना होता था एट। अब यहाँ पे और यहाँ पे सेम नंबर लिखना है और वो या तो इसके बराबर होना चाहिए या इससे छोटा होना चाहिए। अब 81 को 1 से मल्टीप्लाई कराओगे कितना आएगा 81, है ना। तो यहां पे और यहां पे सेम नंबर होना चाहिए और इन दोनों का मल्टीप्लाई करके इसके बराबर या इससे छोटा, रिमाइंडर कितना आ गया जीरो आ गया। अब बस जो ऊपर बच गया वही आपका स्क्वायर रूट है। तो अगर आप under root of b square minus four A C निकालना चाहते हो तो वो आ जाएगा under root of one six eight one, जो कि हो जाएगा आपके पास 41 के बराबर। आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए। Minus b plus minus under root b square minus four A C divided by two A minus b, b का वैल्यू कितना है माइनस नाइन, बी का वैल्यू कितना है minus nine, plus minus under root b square minus four A C. तो डायरेक्ट इसकी वैल्यू लिख लेते हैं फोर्टी वन, क्योंकि निकाल लिया हमने, divided by two A. A का वैल्यू कितना है बेटा, ए का वैल्यू कितना है चार है, है ना। तो ये हो जाएगा minus minus plus, plus minus forty one divided by eight, है ना। तो अब यहां पे, अब यहां पे, अब यहां पे आपके पास क्या हो जाएगा, x is equals to एक बारी प्लस एक बारी माइनस, तो nine plus forty one divided by eight, यानी कि x is equals to fifty upon eight. अरे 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 फिफ्टी एट का को लिख दिया भाई, दो से काटोगे पच्चीस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पच्चीस अपॉन चार, तो x का वैल्यू आ गया ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर। ठीक है भैया, दूसरा आ जाएगा आपके पास क्या, दूसरा आ जाएगा आपके पास x is equals to nine minus forty one upon eight. तो नाइन माइनस फोर्टी वन क्या हो जाएगा, thirty one thirty two minus thirty two upon eight, तो एट फोर ज़ा थर्टी टू, तो x का वैल्यू कितना हो जाएगा माइनस फोर हो जाएगा।
ठीक है भैया, चलो तो माइनस फोर और पच्चीस बटे अपॉन चार। अब मैं गारंटी लेता हूं आप इसको भी मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से सॉल्व करने की कोशिश करना, समझ में आएगा काय को क्वाड्रेटिक फॉर्मूले की नीड पड़ी। ठीक है, चल और सवाल करते रहेंगे, करते रहेंगे, है ना, जब तक थक नहीं जाते, क्योंकि यही चीज है इसमें, बस प्रैक्टिस ही तो है। इसको अगर मैं सॉल्व करूं एक से, अभी आगे और धमाकेदार सवाल दिखाऊंगा मैं आने वाले, बस x square plus one divided by x is equals to three, ये हो जाएगा। X को इधर भेजोगे तो x square plus one is equals to three x हो जाएगा, है ना। तो थ्री एक्स को इधर भेज दो तो x square minus three x plus one equals to zero हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन को, इस इक्वेशन को आप करना कोशिश मिडल टर्म स्प्लिटिंग से सॉल्व करने की, नहीं कर पाओगे तो किससे करोगे, क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से करोगे। तो मैं आपको सिखा रहा हूं, सबसे पहले ए निकालो वन, फिर बी निकालो माइनस थ्री, फिर सी निकालो वन, फिर डी निकालो। डी क्या है, b square minus four a c. B का वैल्यू कितना है, माइनस थ्री का square minus four into a कितना है वन, सी कितना है वन, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री का square minus nine, nine minus four, तो ये कितना आ जाएगा, डी कितना आ जाएगा पांच, ठीक है ना, डी कितना आ जाएगा पांच, पांच का अंडर रूट कुछ नहीं होता है, पांच ही होता है। तो अब आपको x निकालना है, x is equals to what, that will be minus b. Formula लिखना बहुत जरूरी है, प्लस माइनस ये ये फॉर्मूला लिखना बहुत जरूरी है मेरे भाई, वरना बहुत बड़ी दिक्कत में फंस जाओगे। Plus minus under root of five divided by two a, a कितना है वन है, ठीक है जी। तो ये हो जाएगा x is equals to minus minus plus three हो जाएगा, प्लस एक बारी प्लस ले लो, एक बारी माइनस ले लो, ठीक है जी। ये प्लस क्यों लिखा है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और एक बारी प्लस एक बारी ये माइनस, ठीक है भैया। <coughs> आ जाओ जी, बहुत बेहतरीन। अब देखो, अब देखो धीरे धीरे, अब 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 धीरे धीरे आपके लेवल इंक्रीज होते जाएंगे, और इनको आप किसी से भी करो, मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से करो या फिर क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से करो, जिससे आपका दिल करे। बट पहले समझो कि क्या है इस सवाल में। आपके पास बेटा पावर अगर कभी फ्रैक्शन में आ जाए ना, तो देखना कि ये ये क्या है। ये पहले मैं लिख लेता हूं इसको, x की power two upon three plus x की power one upon three minus two बराबर किसके है, जीरो के, इसके बराबर है ये, इसके बराबर है, इसके बराबर है मेरे भाई, इसके बराबर है। कभी भी अगर आपके पास कोई quadratic equation स्टैंडर्ड फॉर्म में ना हो, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे भैया ये तो quadratic equation ही नहीं है, इसको आप कैसे सॉल्व करोगे, ये तो स्टैंडर्ड फॉर्म में है ही नहीं। तो कभी भी कोई quadratic equation स्टैंडर्ड फॉर्म में ना आए, आपके पास पावर छह आ जाए, आएंगी बहुत सारी जगह पावर छह आएंगी, कभी चार आएगी, कभी आठ आएगी, कभी फ्रैक्शन में आएगी, कभी वन बाई टू आएगी, कभी कुछ आएगी, कभी कुछ आएगी। तो सबसे पहले उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करो। कैसे करना है देखो, ये जो मिडल वाला टर्म होता है ना, यहां पे कुछ छुपा हुआ होता है, यहीं पे कुछ छुपा होगा। आप इस x की पावर वन बाई थ्री को अगर y मान लो, मन कर रहा है मेरा y मान लेते हैं। मैंने क्या किया, इधर स्क्वायर कर दिया, दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया। x की पावर वन बाई थ्री, इधर अगर मैं स्क्वायर करूंगा तो इधर भी स्क्वायर करना पड़ेगा। अब ये क्या हो जाएगा, x की पावर टू बाई थ्री हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा, y square हो जाएगा। समझ में आया कुछ? समझ में आया कुछ? भैया आपको कैसे पता चला ऐसे करने से हो जाएगा? अरे भैया मैंने तो बहुत प्रैक्टिस करी है, मैंने तो बहुत प्रैक्टिस करी है। आप जब प्रैक्टिस करोगे तो आपको भी समझ में आने लग जाएंगे चीजें, ठीक है। तो अब क्या है, x की पावर टू बाई थ्री, इसको मैं y square लिख सकता हूं, x की पावर वन बाई थ्री, इसको मैं y लिख सकता हूं, इसको मैं माइनस टू लिख सकता हूं। भैया चमत्कार हो गया, भैया चमत्कार हो गया, चमत्कार हो गया। ये तो quadratic equation थी भी नहीं, आपने तो इसे quadratic equation की फॉर्म में चेंज कर दिया। बस क्या हुआ है, वेरिएबल चेंज हो गया है, वेरिएबल चेंज हो गया है। तो भैया अब इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं पहले, फिर वेरिएबल का बाद में देखेंगे। तो ये इक्वेशन कैसे सॉल्व करोगे बेटा, वाई स्क्वायर किसी भी फॉर्मूले से कर लो। क्या ये मिडल टर्म स्प्लिटिंग से हो पाएगा? y माइनस टू वाई, चलो हाँ हो जाएगा शायद। Y square plus two y minus y minus two equals to zero. पहली दो टर्म्स में से y कॉमन ले लो। अगर मिडल टर्म स्प्लिटिंग अच्छा ना लगे तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला भी यूज कर सकते हो, जो आपका दिल करे महाराज, बस सॉल्व करो। तो y plus two, y plus two common ले लिया, y plus two, यहां पे बचेगा कितना, y माइनस वन बचेगा, इक्वल्स टू जीरो। इसको जीरो के इक्वल रखोगे तो y प्लस टू अगर मैं जीरो के इक्वल रख दूं तो y का वैल्यू माइनस टू के बराबर, y माइनस वन को जीरो के इक्वल रखोगे तो y का वैल्यू वन के बराबर, तो ये माइनस टू हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ये माइनस टू हो जाएगा, ये वन हो जाएगा। y की दो दो वैल्यूज आ गई। बट क्या हमें y निकालना था? ना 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 बाबू, हमें तो x की वैल्यू निकालनी है, है ना। तो आ जाओ फिर यहां से, x की पावर वन बाई थ्री किसके बराबर है बेटा, y के बराबर है। तो एक बारी मैं y की वैल्यू माइनस टू रख के देखता हूं, एक बारी मैं y की वैल्यू माइनस टू रख के देखता हूं। तो अगर मुझे यहां से x की वैल्यू निकालनी है तो क्या करना पड़ेगा, क्यूब करना पड़ेगा। यहां पे क्या करना पड़ेगा, क्यूब करना पड़ेगा। तो इधर भी क्यूब करना पड़ेगा, क्योंकि तभी तो ये थ्री से थ्री कटेगा, तभी तो ये x बचेगा। तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस आठ हो जाएगी। माइनस टू की पावर थ्री कितना हो जाएगा, माइनस आठ हो जाएगा। तो एक वैल्यू आ गई x की। ये दूसरी वैल्यू x की क्या होगी बेटा, y की वैल्यू को वन रख दो, तो x की वैल्यू क्या है, one by three is equals to y कितना है, वन। फिर दोबारा से क्यूब कर दो भैया। क्या उस गली में तेरा न जैसे हुआ, तो गुजरे जमाने को गुजरा जमाना हुआ। ठीक है, तो वन और माइनस आठ इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, हाँ।
बहुत बढ़िया सवाल भैया, यार क्या कर रहे हो यार आप, ये भी quadratic equation के फॉर्मेट में नहीं है, अब इसको कैसे करेंगे? और यहाँ पे अगर मैं x को, अगर मैं यहाँ पे x को y मान लूं, y मान लूं, तो ये तो मतलब ऐसा बन जाएगा फिर root two y plus nine plus y is equals to thirteen, कुछ कुछ फायदा ही नहीं हुआ। तो आओ मेरे दोस्तों इसको सीखते हैं कैसे। हर सवाल का अलग तरीका है, हर सवाल का अलग तरीका है, और वो तरीका आप समझते हो अपने तजुर्बे से, तजुर्बे से। तजुर्बा किस चीज का? तजुर, तजुर्बा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस का। तो जितना ज्यादा आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे उतना आपको आइडिया लगता जाएगा कि अगर कहीं पे ऐसा सवाल दिखेगा तो मुझे कैसा करना है, कैसे, कौन से रास्ते से जाना है, है ना। मंजिल पे पहुंचने से पहले आप अपना रास्ता चुनो कि कौन सा रास्ता जाना है, समझ रहे हो? तो हर सवाल टाइप अलग अलग है तो तरीके भी अलग हो जाते हैं, ठीक है। ऐसे ही मेरे को मन किया कुछ करने का, root two x plus nine, मैंने क्या किया, ये एक्स को उधर भेज दिया ससुरे को। क्यों भेजा अभी समझ में आएगा क्यों भेजे। आपको दिक्कत क्या दे रहा है, आपको दिक्कत क्या दे रहा है, ये रूट दिक्कत दे रहा है ना, अंडर रूट दिक्कत दे रहा है ना। तो एक काम करो, इधर स्क्वायर कर दो, हटा दो ससुरे को, हटा दो, बस हटा दो। तो इससे ये कट जाएगा, तो ये बच जाएगा आपके पास two x plus nine is equals to thirteen minus x की पावर टू, ठीक है। तो ये हो जाएगा two x plus nine is equals to thirteen की पावर टू, वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स एक्स हो जाएगा। सब कुछ उधर भेज दो, इधर बच गया जीरो, तो एक्स स्क्वायर इधर पहले से था, minus twenty six x minus two x और plus one sixty nine minus nine हो जाएगा। Zero is equals to x square minus चौबीस एक्स प्लस एक सौ साठ। ये आपके पास quadratic equation बन गई भैया, ये आपके पास quadratic equation बन गई। अब देखो सिंपल आ गया ना, ये सिंपल आ गया ये स्टैंडर्ड फॉर्म में। अब बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं ना, बहुत सारे बच्चे करते हैं कि भैया क्या हम इसको यहीं पे यहीं पे स्क्वायर, ऐसे जरूरी थोड़ी है एक्स को इधर, क्योंकि हमें तो बस अंडर रूट हटाना है, तो क्या मैं इसको ऐसे ही स्क्वायर नहीं कर सकता हूँ क्या? कर सकते हो बेटा, कर सकते हो। Root two x plus nine, अगर मैं मतलब मान लो मैं डायरेक्ट ऐसे स्क्वायर कर देता तो ये हो जाता ये है ना, इसका स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर हो जाता, प्लस एक्स का स्क्वायर हो जाता, plus two into under root two x plus nine into x. तो ये वाला टर्म अभी भी रहता आपके पास, अंडर रूट वाला टर्म, आपको उसको हटाना था। तो कभी भी अगर आपके पास ऐसा कोई सिचुएशन आ जाए, under root a plus x या कुछ भी है इज इक्वल्स टू बी, मान लो ऐसा कुछ, कोई भी ऐसा फॉर्मेट है, तो ये अंडर रूट वाले को अकेला करो, अकेला करो, under root a is equals to b minus x, क्योंकि देखो ये, ये दोनों तो स्क्वायर करो, क्यूब करो, कुछ भी करो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसको अगर आप अकेले रख के स्क्वायर करोगे तो ये हट जाएगा, ठीक है। तो उसको अकेला करना है और फिर उसका अंडर रूट हटाना है। <clears throat> हाँ आ जाओ, निकाल लो यार, मिडल टर्म से करना है मिडल टर्म से कर लो, क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से करना है क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से कर लो। एक काम करते इस वाले सवाल को किससे करें, मतलब देखो मिडल टर्म स्प्लिटिंग से कर लो, है ना, थोड़े बड़े नंबर्स को कैसे सॉल्व करते हैं उसकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी। बी का वैल्यू कितना माइनस चौबीस, सी का वैल्यू कितना है एक सौ साठ, तो b square minus four a c निकाल लो। B square minus four a c यानी कि माइनस चौबीस का स्क्वायर माइ इस अच्छा इस चैप्टर में ना कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा होंगी, बहुत बड़ी बड़ी कैलकुलेशन आएंगी, बहुत बहुत मतलब चीज़ें फंसाएगा वो कैलकुलेशन में, बट कॉन्सेप्ट कुछ नहीं है इस चैप्टर का उतना, है ना। B square minus four into A into C, C कितना है एक सौ साठ है, चौबीस का स्क्वायर हो जाता है यार फाइव सेवेंटी सिक्स हो जाता है जहां तक मुझे याद है, और ये हो जाएगा zero six four six four twenty four का फोर, टू कैरी और चार दूनी छः, छः सौ चालीस। या खुदा वल्ला हबीबी ये क्या हुआ, तू ही ये मुझको बता दे। सिक्स सिक्स फोर था ट्वेंटी फोर का टू, भाई चौबीस का स्क्वायर यही होता है ना, नेगेटिव तो नहीं आना चाहिए, नेगेटिव आ रहा है तो कहीं गड़बड़ हुई है। एक्स को उधर भेजा, तेरह का square one sixty nine, x square तेरह दूनी छब्बीस, टू एक्स प्लस नाइन, तो नाइन को उधर भेजा टू एक्स, अच्छा माइनस छब्बीस माइनस, अरे यार ये अट्ठाईस हो जाएगा, माइनस माइनस तो प्लस हो जाता ना, ठीक है, तो ये थोड़ा सा देख लो अब। ए का वैल्यू कितना हो जाता है वन, बी का वैल्यू हो जाता है माइनस अट्ठाईस और सी का वैल्यू, सी का वैल्यू एक सौ साठ, ठीक है। अब b square minus four a c, b square minus four a c, b का वैल्यू कितना है माइनस अट्ठाईस का square minus four into A कितना है वन, सी कितना है बेटा एक सौ साठ है, तो माइनस अट्ठाईस का स्क्वायर, अट्ठाईस का स्क्वायर हम भूल गए हैं, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर का फोर, छः कैरी, छः कैरी और आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह बत्तीस, बत्तीस और छः कितना हो जाएगा थर्टी एट, थ्री कैरी चार, चार और तीन सात, seven eighty four, seven eighty four minus कितना आ रहा था ये जीरो, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर का फोर, टू कैरी चार और दो छः, छः सौ चालीस, तो ये हो जाएगा चार, आठ में से चार गए तो चार और इसमें से वन फोर्टी फोर आ जाएगा, वन फोर्टी फोर है ना। अब आपको पता है under root b square minus four a c, one forty four किसका स्क्वायर रूट होता है बेटा बारह का होता है, वन फोर्टी फोर किसका होता है बारह का होता है, तो बस बारह आ गया है ना। अब इसका वैल्यू निकाल लो, बहुत सिंपल है, x is equals to minus b plus minus under root d upon upon two a है ना, तो ये हो जाएगा माइनस बी, बी कितना है बेटा, बी कितना है, बी कितना है माइनस अट्ठाईस है, प्लस माइनस बारह divided by two a. A कितना है, ए कितना है, वन है, ए कितना है, वन है। तो ये हो जाएगा अट्ठाईस प्लस माइनस बारह डिवाइडेड बाई टू, और इनको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो अट्ठाईस प्लस बारह डिवाइडेड बाई टू, और एक बारी हो जाएगा अट्ठाईस माइनस बारह डिवाइडेड बाई टू, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास तीस, चालीस अपॉन दो, यानी कि x का वैल्यू आ जाएगा बीस, और ये हो जाएगा छब्बीस, छब्बीस और दस सोलह, तो x का वैल्यू आ जाएगा आठ, बीस और आठ इज द आंसर. <clears throat> ठीक है जी महाराज। अच्छा आ हाँ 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 हाँ, अब एक और चीज है, एक और चीज है, एक और चीज है। अक्सर ऐसे वाले सवालों में ना वो आपको फंसाएगा, वो आपको फंसाएगा। मेरा मन किया, मेरा मन किया, देखो रूट्स या फिर सॉल्यूशन का मतलब क्या है, जो आपकी इक्वेशन को सेटिस्फाई करे। मैं एक काम करता हूं, यहां पे x की जगह पे b सब्सटीट्यूट करके देखता हूं, तो two into twenty plus nine और बाहर कितना है ये और ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा forty plus nine forty nine, under root forty nine plus twenty, under root forty nine यानी कि सात प्लस बीस कितना हो जाएगा बेटा, सत्ताईस हो जाएगा। बट यहाँ पे कितना है, तेरह है। तो इसका मतलब क्या है, जब मैंने x की वैल्यू को 20 सब्सटीट्यूट किया, जब मैंने x की वैल्यू को 20 सब्सटीट्यूट किया, वो तो मेरी इक्वेशन को सेटिस्फाई ही नहीं कर रहा है, है ना। x के दो दो आंसर आए थे ना, एक आया था 20 और एक आया था 8। अब मैं x को 8 सब्सटीट्यूट करके भी देखता हूं। अगर मैं x को 8 सब्सटीट्यूट करूं, two into eight plus nine, और ये क्या है बाहर 8 है, आठ दूनी सोलह, सोलह और नौ पच्चीस, पच्चीस का अंडर रूट होता है पांच, पांच प्लस आठ कितना हो जाएगा तेरह। अब ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है, अब ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि बीस जो है इसका सॉल्यूशन नहीं होगा। इसका सॉल्यूशन क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ आठ होगा, सिर्फ और सिर्फ आठ होगा। ठीक है जी, तो ऐसे आपको चेक करना पड़ेगा, है ना। भैया पता कैसे चलेगा, क्या हमें हर सवाल में चेक करना पड़ेगा? नहीं, हर सवाल में नहीं। जो ऐसे थोड़े टेढ़े मेढ़े से सवाल होते हैं, जो आपने ये वाला सवाल किया था, है ना, जो आपने ये वाला सवाल किया था, ये वाला, इनमें आपको वैल्यूज चेक करके देखना पड़ेगा कि क्या वो आपकी इक्वेशन को सेटिस्फाई कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे। नहीं कर रहे हैं तो आपको एक एक, एक वैल्यू को वो करना पड़ेगा, ठीक है ना, <coughs> डिस्क्वालीफाई। अब कह रहे हैं कि सॉल्व बाय फैक्टराइजेशन। अब उसने बोल दिया भैया फैक्टराइजेशन से करना है, तो इसने बोला फैक्टराइजेशन तो फैक्टराइजेशन, ठीक है। तो आपके पास क्या है, four x square minus four a square x plus a की पावर फोर माइनस बी की पावर फोर इक्वल्स टू जीरो, ये हो जाएगा।
आपको क्या करना है यार, देखो मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा, मुझे बस इन तीन टर्म्स को देखना है, इन तीन टर्म्स को देखना है। क्या इसकी जगह पे, जैसे मैंने पिछले सवाल में किया था, जनरली ऐसे ही होगा सब जगह, minus two into two x into a plus a square का स्क्वायर, ये कर सकता हूं मैं। क्या मैं ऐसा कर सकता हूं? माइनस बी की पावर फोर, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं बी स्क्वायर का स्क्वायर इक्वल्स टू जीरो। अब बेटा देखो ये यहाँ पे क्या है, टू एक्स का स्क्वायर करोगे फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, two into a into b, b क्या है, ए स्क्वायर है। तो क्या ये इसका आइडेंटिटी नहीं बन रहा है टू एक्स, क्योंकि माइनस का साइन है, two x minus a square का whole square minus b square का होल स्क्वायर बराबर किसके, जीरो के, है ना, बराबर किसके, जीरो के। अब ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, a square minus b square, a square minus b square, तो ये हो जाएगा two x minus a square minus a minus b, ये आपका पूरा ए था, ये आपका पूरा बी है, तो a minus b into a, ये ए है पूरा का पूरा, प्लस बी, बी क्या है, बी स्क्वायर है, दूसरा टर्म क्या है, ये है। अब एक बार इसको जीरो के इक्वल रखो, two x minus a square minus b square equals to zero, तो यहां से टू एक्स का वैल्यू आ जाएगा बेटा, ए स्क्वायर उधर जाएगा पॉजिटिव, बी स्क्वायर उधर जाएगा पॉजिटिव, तो एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, a square plus b square divided by two. उसी हिसाब से two x as it is, b a square उधर जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, बी स्क्वायर इधर आएगा तो नेगेटिव हो जाएगा, तो एक्स का value a square minus b square upon two ये हो जाएगा। <clears throat> ठीक है भैया, तो क्या उस गली में तेरा न जैसे हुआ, तो गुजरे जमाने को। मुश्किल नहीं है मेरे भाई, मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है अगर शिद्दत से करोगे तो, है ना, शिद्दत से करोगे कुछ दिक्कत नहीं होने वाली। जैसे ये सवाल है, अब इसको सॉल्व करो, कह रहे हैं कि x की वैल्यू टू नहीं होनी चाहिए, बाकी इसको सॉल्व करो। मैं एक बार इसको थोड़ा साफ साफ लिख देता हूँ, कुछ बच्चों को दिख नहीं रहा होगा, है ना। x is equals to one upon, ऐसे सवाल आ जाते हैं, है ना, और ये सिर्फ स्टैंडर्ड मैथ्स वालों के लिए, बेसिक मैथ्स वालों के लिए नहीं होगा भाई। ऐसा ऐसे सवाल आपको एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में देखने को मिलेगा, one upon two minus x ये है। अभी एक और सवाल दिखाऊंगा, बहुत बहुत मज़ेदार है, बहुत मज़ेदार है। देखो जितना बड़ा और मुश्किल सवाल होता है ना, उसको करने में उतना ही मज़ा आता है अगर समझ में आ जाए। सबसे पहले बेटा इस वाली टर्म को सॉल्व करो। देखो ये one upon two minus one upon, अच्छा ये थोड़ा सा ढंग से लिख लेते हैं, टू माइनस वन अपॉन ऐसा है। इसको इससे मल्टीप्लाई कराओगे two into two minus x minus one, है ना, ये सॉल्व किया मैंने, इसको इससे मल्टीप्लाई करके सॉल्व किया, तो ये हो जाएगा क्या, x is equals to one upon two as it is minus one upon two two ज़ा फोर Two minus two x minus one as it is. अब इसको थोड़ा सा और सॉल्व करो तो ये क्या हो जाएगा, x इज इक्वल्स टू, बहुत आराम से कर रहा हूं देखो मैं कुछ कुछ जल्दी नहीं करना है, सिंपल तरीका वही है जो बचपन में सीखा करते थे, सिंपल एलसीएम लेके सॉल्व कर रहे हैं। तो ये कितना हो जाएगा, थ्री माइनस टू एक्स हो जाएगा। अब भैया अब भैया अब इन दोनों को सॉल्व करो, जैसे अभी नीचे किया, इन दोनों को सॉल्व करो एलसीएम लेके, इसके टू के नीचे कुछ नहीं है तो एलसीएम वन आ जाएगा ना, तो x is equals to one upon, ये टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, minus one divided by three, इसका टू माइनस एक्स, ओ सॉरी फिर से समझो, वो मैंने लिखा नहीं है ना, तो वो गड़बड़ हो गई थोड़ी सी वहां पे। देखो फिर दोबारा से देखो, x is equals to one upon ये क्या है टू माइनस, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है भाई ये, है ना, तो वो थोड़ा ध्यान रखना आपको, two minus one upon two minus x. अब देखो इसके नीचे कुछ नहीं है तो पहले मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ, है ना, पहले मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ, इसको सॉल्व करते कैसे सॉल्व करोगे तो देखो बहुत सिंपल है, एलसीएम लेके सॉल्व करोगे, one upon two minus one upon, देखो इसको इससे मल्टीप्लाई कराओगे, two into two minus x minus one divided by two minus x हो जाएगा, ये हो जाएगा। अच्छा अब ये हो जाएगा आपके पास x is equals to one upon two minus, इन दोनों को सॉल्व करोगे तो ये कितना हो जाएगा, टू टू ज़ा four, four minus two x minus one divided by, divided by कितना हो जाएगा, two x minus two minus x हो जाएगा, two minus two minus x हो जाएगा। अब क्या करें भैया, अब बेटा बस इसी को देखो, सिर्फ और सिर्फ इस टर्म को देखो, सिर्फ और सिर्फ इस टर्म को देखो, सिर्फ और सिर्फ इस टर्म को, सिर्फ और सिर्फ इस टर्म को देखो। देखो कभी भी अगर आपके पास ए अपॉन बी बड़ा सी अपॉन डी ऐसा होता है तो ये सबसे ऊपर से मल्टीप्लाई होता है, ये ऐसा होता है, तो इसको हम लिखते हैं ना a into d divided by b into c, है ना। अगर मेरे पास ऐसा होता है ए अपॉन बी और बड़ा सिर्फ सी होता है तो इसको मैं लिख सकता हूं ए अपॉन ये बी और सी आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे। अगर ऐसा होता है ए अपॉन बड़ा वाला बी डिवाइडेड बाई सी, तो ये सी ए से मल्टीप्लाई हो जाएगा, a into c divided by b. तो ये ये ध्यान होने चाहिए आपको, ये याद होने चाहिए आपको, है ना, कि क्या क्या चीजें होती है, क्या क्या चीजें होती है। तो बस अब यहां पे देखो ये बड़ा वाला तो ये है, बड़ा वाला ये है, तो कौन सा एक्सप्रेशन हुआ, ये ये वाला हुआ, ये वाला, है ना, क्योंकि one a upon b upon c. अब ये क्या होगा, सबसे ऊपर वाले से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं x is equals to one upon one upon two minus, ये देखो टू माइनस एक्स ऊपर चला जाएगा, टू माइनस एक्स ऊपर आ गया, ब्रैकेट का इस्तेमाल करो, फिर फोर माइनस वन कितना हो जाएगा, थ्री माइनस टू एक्स ऐसा हो जाएगा। अब इसके नीचे कुछ नहीं है, वन लगाओ, सॉल्व करो, ठीक है ना। तो दोनों को सॉल्व करोगे तो x is equals to क्या उस गली में तेरा न जैसे हुआ। थ्री, अरे भैया three minus two x minus one into two minus x divided by three minus two x. अब ये जो बड़ा वाला डिवाइड का है वो ये है, तो ये क्या हो जाएगा सबसे, यही फिर दोबारा से यही एक्सप्रेशन मिल रहा है, तो ये सी क्या हो जाएगा सबसे ऊपर चला जाएगा, तो three minus two x one से मल्टीप्लाई होगा, ये होगा, ब्रैकेट खोलोगे थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस फोर एक्स, ये ब्रैकेट खोलोगे माइनस टू प्लस एक्स, तो ये हो जाएगा आपके पास x is equals to three minus two x divided by छः में से दो गए चार, चार में से एक्स गया तो माइनस एक्स। अब इसको इधर भेज दो, इसको इधर भेज दो, सॉल्व करो, ये इधर आएगा तो x into four minus three x is equals to three minus two x, ये हो जाएगा। चीजों को सॉल्व करोगे फोर इंटू एक्स कितना हो जाएगा four x minus three into x कितना हो जाएगा three x square is equals to three minus two x, ये हो जाएगा। सब कुछ उधर भेज दोगे, ये हो जाएगा zero, three x square as it is, मतलब थ्री एक्स स्क्वायर उधर जाके पॉजिटिव हो जाएगा, फोर एक्स इधर आके नेगेटिव हो जाएगा, minus two x minus plus three, तो ये हो जाएगा zero is equals to three x square minus three two six x plus three. ठीक है भाई, तो ये आपके पास एक quadratic equation बन गया है। अब इस quadratic equation को सॉल्व कर लो, तो three x square minus six x plus three, three x square minus six x plus three equals to zero, ये quadratic equation है, ये quadratic equation है। इस quadratic equation को अगर मैं सॉल्व करूं तो नाइन हो जाएगा क्या, करके देखते हैं। Three x square middle term splitting से करते हैं, हाँ हो जाएगा, minus three x minus three x plus three equals to zero. पहली दो टर्म्स में से थ्री कॉमन आएगा, एक्स भी कॉमन आएगा, तो ये हो जाएगा three x x minus one minus three into x minus one equals to zero. X minus one x minus one common ले लो, तो ये बच जाएगा आपके पास three x minus three equals to zero. इसको जीरो के इक्वल रखोगे तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। इसको जीरो के इक्वल रखोगे, अब Ram Prakash Pandey, three x minus three equals to zero, तो थ्री एक्स का वैल्यू हो जाएगा थ्री, और ये भी कितना आ जाएगा, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया, वन आ गया, वन कॉमा वन। ठीक है भाई, ऐसे करना होता है इन सवालों को सॉल्व। ठीक है जी, थोड़ा सा पानी पी लेते हैं। एक और सवाल देखो, एक और सवाल देखो, बहुत बेहतरीन है ये। असल में ये सवाल यहाँ पे गलत है, बट मैं एक्चुअल में लिख देता हूँ इसको। आपको कह रहा है कि solve x is equals to under root of six plus under root of six plus under root of six plus dot dot dot, यही सेम प्रक्रिया दोहराई जा रही है। ये है सवाल। कई बार वो ऐसा सवाल भी देगा, x is equals to six, sorry ऐसा दे देगा वो आपको, x is equals to, हाँ हाँ, x is equals to under root of six into under root of six into under root of six into, ये ऐसा भी दे देगा। तो ऐसे सवाल अगर कहीं पे दिख जाए ना तो बहुत आसान है बेटा, बहुत आसान है, बहुत आसान है। आप ध्यान से देखोगे, अगर आप ध्यान से देखोगे तो x का वैल्यू क्या है, under root of six plus six plus six plus six plus six, ऐसा सा कुछ है। तो देखो ये x तो एज इट इज, ये वाला अंडर रूट, ये वाला छह मैंने एज इट इज छोड़ दिया, प्लस इसके बाद क्या है, सेम ही तो चीज रिपीट हो रही है ना, ये जो चीज रिपीट हो रही है ये सेम ही तो है, ये सेम ही तो चीज रिपीट हो रही है। तो इसकी जगह पे ये क्या है, ये x के बराबर ही तो है, ये कुछ और थोड़ी ना, ये x के ही तो बराबर है। X का वैल्यू क्या है, x का वैल्यू आपके पास यही तो है, under root of six plus under root of six plus under root of six plus dot dot dot. तो ये जो आगे आएगा वो भी तो x के ही बराबर होगा ना मेरे भाई, वो भी तो x के ही बराबर होगा ना। फर्क समझो, x is equals to under root of six plus under root of six plus under root of six plus. अब आपको पता है यार क्वेश्चन में बोला गया है कि ये जो वैल्यू, ये पहले वाले को तो एज इट इज लिख दो, उसके आगे जो है उसको ऐसे लिख दो। जैसे अगर इस वाले में मैं बात करूं, इस वाले में मैं बात करूं, ये है, क्या करना है, पहले वाले को एज इट इज छोड़ दो, उसके आगे ये जो टर्म दी जाएगी आपको dot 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 dot, वो एक्स ही तो है, कुछ और थोड़ी है, वो एक्स ही तो है। ठीक है, तो बस ये करना है। अब क्या करना है, अब आपको पता है दिक्कत क्या दे रहा है, अंडर रूट दे रहा है, तो इस अंडर रूट का स्क्वायर कर दो, तो ये हो जाएगा x square is equals to, cancel out हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सिक्स प्लस एक्स, सब कुछ उधर शिफ्ट कर दोगे तो x square minus x minus छः इक्वल्स टू जीरो, ये हो जाएगा। अब अब अब, अब यहां से आपको इसको सॉल्व करना है। कैसे करोगे, मिडल टर्म स्प्लिटिंग से शायद सॉल्व हो जाए। X square minus three x plus two x minus छः इक्वल्स टू ज़ीरो। पहली दो टर्म्स में से x कॉमन ले लो तो x minus three. Standard maths वालों के लिए है भैया ये सवाल सिर्फ, ठीक है, बेसिक मैथ्स वाले ना करें इसको।
x minus three को जीरो के इक्वल रखोगे तो x का वैल्यू थ्री आ जाएगा, इसको जीरो के इक्वल रखोगे तो x का वैल्यू माइनस टू आ जाएगा। ठीक है, अब मैंने आपको बताया हुआ है कि ऐसे सवालों में आपको x की वैल्यू सब्सटीट्यूट भी करनी होती है, चेक करना होता है, ठीक है, चेक भी करना होता है, है ना यार, ये यही है ना, हम्म ठीक है, ठीक है जी। तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा। हाँ, अब आपको मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना है, हालांकि आप लोगों ने देख लिया कि इसका आंसर दोनों होगा या फिर एक होगा। अगर दोनों होगा या अगर एक होगा तो क्यों होगा, दूसरी वैल्यू नेग्लेक्ट क्यों होगी, ये अब आपको खुद सोच के मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है इसका आंसर, ठीक है ना। बहुत बेहतरीन सा कॉन्सेप्ट है, समझ में, मैं कमेंट में ही रिप्लाई करूंगा सही बताया या गलत बताया, ठीक है। चलो जी आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल बहुत बढ़िया है, आपको इस सवाल को सॉल्व करना है। कह रहा है नाइन एक्स स्क्वायर, ये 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 बहुत बड़ी सी चीज दे रखी है, बहुत बढ़िया सी चीज दे रखी है, है ना। अब आप इस सवाल को किसी भी मेथड से सॉल्व कर सकते हो, आपको लिखा नहीं गया है कि किस मेथड से सॉल्व करना है। कौन फोन कर रहा है भाई, कौन फोन कर रहा है हमको, पता नहीं कौन कर रहा है, ठीक है। आपको बताया नहीं गया कौन से मेथड से सॉल्व करना है, तो मैं सजेस्ट करूंगा जब कुछ ना बताया जाए ना यार, ऊपर वाले का नाम लो और क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से यूज करो। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला बहुत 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 आसान है, बस कैलकुलेशन का थोड़ा सा ध्यान रखना है। ए का वैल्यू क्या है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, बी क्या है बेटा, एक्स का कोएफिशिएंट, तो बी क्या हो जाएगा, ध्यान से ध्यान से वैल्यू सब्सटीट्यूट करना बेटा। सी का वैल्यू क्या है, कांस्टेंट टर्म। अरे भैया ये तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला बहुत खतरनाक सा लग जाएगा यार, इसमें डरावना सा लग रहा भैया ये। अभी देखो इस डरावनी चीज को ऐसा कर देंगे ना, तुम बोलोगे अरे भैया ये क्या कर दिए हो। ठीक है भैया, चलो सबसे पहले क्या निकालना है, डी निकालना है। फुर्सत से निकालेंगे आराम से, देखो मैं बहुत आराम से करवाऊंगा इसको, बहुत लिखूंगा भी आराम से, ये लो बहुत आराम से लिखूंगा, पर ध्यान से देखना। बी की वैल्यू क्या है मेरे भाई, बी की वैल्यू है माइनस नाइन ब्रैकेट के अंदर ए प्लस बी, इस पूरे का, इस पूरे का square, minus four into A कितना है मेरे भाई, नाइन है, सी कितना है भाई, सी है भैया बहुत बड़ा टर्म है, बहुत बड़ा टर्म है, plus five A B plus two B square, ये है भैया। <clears throat> देखो अब नाइन का स्क्वायर करोगे एटी वन हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, है ना, दोनों के ऊपर स्क्वायर आ जाएगा, minus four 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 nine जा thirty six into two A square plus five A B plus two b square. बहुत आराम से करेंगे, बहुत आराम से करेंगे इसको, कोई दिक्कत नहीं है, कोई जल्दी नहीं है हमें, है ना। ब्रैकेट ओपन करोगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी कि 81 a square plus b square plus two a b, ठीक है, माइनस थर्टी सिक्स। अच्छा एक काम करो, अब इसको अंदर मल्टीप्लाई कर ही दो। थर्टी सिक्स को टू से करोगे, थर्टी सिक्स टू जा seventy two a square minus six five जा थर्टी को जीरो थ्री कैरी फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव सिक्स जा थर्टी को जीरो थ्री कैरी फाइव थ्री जा फिफ्टीन तीन eighteen a b minus thirty six into two, two ही है ना भाई, सेवेंटी टू बी स्क्वायर, ठीक है। ऐसे ही एटी वन को भी अंदर मल्टीप्लाई कर दो, एटी वन को अंदर मल्टीप्लाई कराओगे eighty one a square plus eighty one b square. Trust me guys, अगर ये सवाल आ जाएगा ना तो तीन नंबर मिल जाएंगे आपको, छापना है बस इसको, ठीक है। One sixty two a b minus seventy two a square minus one eighty a b minus seventy two b square. अब देखो ये इतना बड़ा सा सवाल जो दिख रहा था आपको, आप इसको कैसे बहुत छोटा कर दोगे। 81 ए स्क्वायर और 72 बी स्क्वायर दोनों को सॉल्व करोगे तो मुझे लगता है 9 आ जाएगा, 9 ए स्क्वायर, ठीक है। 81 b square minus seventy two b square दोनों को सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, 9 बी स्क्वायर आ जाएगा। 162 ए बी और one eighty, one eighty minus one eighty A B, इन दोनों को सॉल्व करोगे तो ये आपके पास कितना आ जाएगा, 18 ए बी आ जाएगा, 18 ए बी आ जाएगा, ठीक है। ये डी की वैल्यू निकाल रहे हैं भैया हम, 9 अगर मैं कॉमन ले लूं तो ये बचेगा a square plus b square minus two a b. अरे भैया चमत्कार हो गया ये तो, ये क्या है, नाइन ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर है ये, ठीक है भैया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अब भैया, अब भैया ने बोला था इसका अंडर रूट भी निकाल लो, डी का अंडर रूट, डी का अंडर रूट यानी कि under root of nine a plus b का होल स्क्वायर। इसका मतलब क्या है, नाइन का अंडर रूट, नाइन का अंडर रूट होता है बेटा थ्री, ए प्लस बी का ए प्लस बी के होल स्क्वायर का अंडर रूट यानी कि a plus b, so three a plus b इसका अंडर रूट हो गया। अब बेटा कुछ नहीं करना, फॉर्मूले में चिपकाना है, तो x is equals to minus b plus minus under root d divided by two a, ये फॉर्मूला है, है ना। तो यहां से अगर मैं x की वैल्यू सब्सटीट्यूट करूं, x is equals to b, b कितना है, b कितना है, b कितना है, b है ये minus nine minus of minus nine minus of minus nine a plus b plus minus, इसकी वैल्यू कितनी आई थी, इसकी वैल्यू आई थी थ्री ब्रैकेट के अंदर a plus b divided by two a, a कितना है नाइन, नाइन टू ज़ा टू इंटू नाइन, बस कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, नाइन ब्रैकेट के अंदर a plus b plus minus three a plus b nine two सा एटीन, बस। अब एक बारी प्लस ले लो, एक बारी माइनस ले लो, तो x की वैल्यू आ जाएगी दो दो nine a plus b plus three a plus b divided by nine two सा एटीन, और एक वैल्यू आ जाएगी nine a plus b minus three a plus b divided by eighteen. तो अगर मैं इसको थोड़ा सा खोलूं, nine into a nine a plus nine b plus three a plus three b divided by eighteen, तो नौ और तीन कितना हो जाएगा बारह, नौ और तीन कितना हो जाएगा बारह, और ये भी हो जाएगा बारह, तो ये हो जाएगा बारह ए प्लस बारह बी डिवाइडेड बाई अट्ठारह। अगर मैं अगर मैं अगर मैं अगर मैं बारह कॉमन ले लूं तो ये हो जाएगा a plus b divided by अट्ठारह, छः दूनी छः तिया, तो x is equals to two bracket के अंदर a plus b divided by तीन। अच्छा, अब इसको कैसे सॉल्व करोगे, nine a plus nine b minus three a minus three b divided by अट्ठारह, नौ में से तीन गए तो सिक्स ए, नौ में से तीन गए तो सिक्स बी डिवाइडेड बाई अट्ठारह, छः कॉमन ले लो तो a plus b divided by अट्ठारह, काटोगे दोनों को तो a plus b divided by तीन। तेनू हुण मेरी two a plus two b होना चाहिए, ए प्लस टू बी ये होना चाहिए। ओ अरे यार शिट, बार बार ऐसा क्यों हो जाता है मेरे साथ, हे भगवान, बार बार ऐसा क्यों हो जाता है। यहाँ पे प्लस नहीं है भाई, यहाँ पे माइनस है, तो बस ये थोड़ा सा यार ये साइन चेंज हो जाएगा, ये साइन चेंज हो जाएगा, जिसकी वजह से यहाँ पे बहुत खतरनाक फर्क पड़ेगा। ये साइन चेंज हो जाएगा, ये साइन चेंज हो जाएगा, है ना, ये साइन चेंज हो जाएगा, ये ब्रैकेट खुलेगा तो ये साइन चेंज हो जाएगा। अब यहाँ से मैं करके दिखाता हूँ आपको, तो ये हो जाएगा x is equals to nine plus बारह a plus six b divided by अट्ठारह, तो x is equals to कितना हो जाएगा, छः अगर मैं कॉमन ले लूँ तो two a plus b divided by अट्ठारह, तो ये हो जाएगा तीन, तो ये हो जाएगा x is equals to two a plus b divided by तीन हो जाएगा।
ये हो गया, है ना। अच्छा सिमिलरली सिमिलरली ये यहाँ पे साइन चेंज था, इसका माइनस था, तो अब ये यहाँ पे गड़बड़ हो जाएगा। Nine a nine a plus nine b minus three a plus three b divided by अट्ठारह, तो नौ में से तीन गए तो सिक्स ए प्लस बारह बी डिवाइडेड बाई अट्ठारह, छः कॉमन ले लिया तो a plus two b divided by अट्ठारह, तो ये हो जाएगा आपके पास तीन, a plus two b divided by तीन। ठीक है भाई, तो ये ऐसे करना था, ठीक है ना, बस कैलकुलेशन का ध्यान रखना। अब एक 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 छोटा सा और सजेशन मैं आप लोगों को देना चाहूंगा, कोशिश करना, कोशिश करना इस सेम सवाल को आप मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से करने की कोशिश कोशिश करना, मुझे बताना कमेंट सेक्शन में कि हुआ कि नहीं हुआ, भैया बताना मुझे कि भैया हो गया या नहीं हुआ, ठीक है ना। चलो अब अगला सवाल है, अगला सवाल है आप लोगों के पास कुछ इस प्रकार से, one upon a plus b plus x is equals to, ये इसके बराबर है, इसको सॉल्व करना है। ये सवाल साल दो हज़ार बारह में मैंने टेंथ ग्रेड दिया था और मुझे याद नहीं है मेरे प्री बोर्ड में आया था या बोर्ड्स में आया था, बट ये आया था। और तब से तब से मैं इस सवाल को, मैं मेरे को पढ़ाते पढ़ाते दस साल हो गए, दो हज़ार चौदह जैसी मैंने ट्वेल्थ पास करी थी मैं पढ़ाना शुरू कर दिया था। इन दस सालों में मुझे ये मल्टीपल एग्जाम्स में दिखा है, मल्टीपल एग्जाम्स में दिखा, बहुत सारे एग्जाम्स, बहुत सारे बोर्ड्स एग्जाम में दिखा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। ठीक है भैया, कैसे करोगे? तो बहुत सिंपल सी कहानी है, आपको बहुत सिंपल सा पैटर्न है बेटा इस सवाल का। ये जो वन अपॉन एक्स है ना, ये इधर ले आओ, ये इधर ले आओ, और इस वाले को as it is one upon a plus one upon b as it is छोड़ दो। ठीक है। अच्छा अब क्या करोगे भैया, अगर यहाँ पे नंबर होते, स्टैंडर्ड मैथ्स वालों के लिए ये नंबर होते तो क्या करते, एलसीएम लेते ना, तो एलसीएम ले लो, a plus b plus x ले लिया एलसीएम, इसको इधर मल्टीप्लाई करा दो और इन सबको इन सबको इन सबको इधर मल्टीप्लाई करा दो, लेकिन ब्रैकेट का यूज करके। इधर भी सेम चीज करोगे, एलसीएम ले लिया और इधर क्या हो गया, बी प्लस ए हो गया। छन्ना मेरे आ मेरे आ, ब्रैकेट ओपन कर दो, divided by x into a x a plus x into b x b plus x into x x square is equals to, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ a plus b divided by a b. Cancel हो गया x से x, माइनस साइन अगर मैं कॉमन ले लूं यहां से तो ये क्या बचेगा, a plus B बच जाएगा ना, और divided by x a plus x b. देखना आप कितना आसान सा सवाल है ये, देखने में बहुत डरावना है बट है बहुत आसान।
हम्म, फिक्र करता है क्यों, फिक्र से होता है क्या, कर ले खुद पे भरोसा फिर देख होता है क्या। ये a plus B है यहाँ पे, ये उधर जाएगा तो कट जाएगा, ये भी a plus B है, यहाँ पे माइनस वन बच गया, यहाँ पे प्लस वन बच गया, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो ये माइनस वन से ए बी मल्टीप्लाई होगा, माइनस ए बी, ये ए बी उधर जाएगा तो इज इक्वल्स टू, ये पूरा का पूरा इधर आएगा तो x A plus x B plus x square ये हो जाएगा, माइनस ए बी इधर आ जाएगा तो zero is equals to x square plus x A plus x B plus A B, ये हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा। तो अब आपको इसको सॉल्व करना है। सॉल्व कैसे करोगे बेटा, पहली दो टर्म्स में से क्या कॉमन आ रहा है, कुछ नहीं है, बस बहुत सिंपल हो गया। अब ये हो गया, आखिरी दो टर्म्स में से क्या कॉमन आ रहा है, बी कॉमन आ रहा है, तो x प्लस ए बच गया, x plus A, x plus A bracket के अंदर सेम है तो कॉमन ले लो, x प्लस बी है ना, तो ये हो जाएगा। एक बार इसको जीरो के इक्वल रखोगे तो तू ही ये मुझको बता दे, चाहूं मैं या ना, अपने तू दिल का पता दे, चाहूं मैं क्यों ना, इतना बता दूं तुझको, चाहत पे अपनी मुझको यूं तो नहीं एतबार, फिर भी ये सोचा दिल ने अब जो लगा हूं मिलने, पूछूं तुझे एक बार, उलझन मेरी सुलझा दे, चाहूं मैं या ना। जब भी ऐसा कोई बढ़िया सा सवाल आता है ना तो अंदर से गाना आता है। और देखो बहुत छोटा सा सोल्यूशन है और तीन मार्क्स का आता है भाई, ये तीन मार्क्स का, बहुत सिंपल है, कुछ नहीं हुआ इसमें, कोई एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगा, बस मैं इसको उठा के इधर लिया, सॉल्व कर लिया भैया। ठीक है जी, चलो अब आप लोगों के पास है अगला topic, that is nature of the roots. अब लगभग लगभग एक घंटे का और ये सेशन बचा हुआ है, है ना, और आ, कुछ कुछ क्वेश्चंस है वो आपके पास बचे हुए हैं, है ना, तो तब तक के लिए समझो इसको कि कैसे करना है, है ना। अब इस पे बात करेंगे नेचर ऑफ द रूट्स पे। तो यार अब बात करते हैं नेचर ऑफ द रूट्स के बारे में, है ना। नेचर ऑफ द रूट्स क्या चीज है, तो अब आप लोग जो सीखने वाले हो ना वो कुछ ऐसा है कि बिना रूट फाइंड आउट किए आप उनका नेचर बता सकते हो। मतलब बिना क्वाड्रेटिक फॉर्मूले का यूज किए हुए और बिना मिडिल टर्म स्प्लिटिंग का यूज किए हुए आप इन रूट्स का, ये जो वैल्यूज आ रही है आपकी अल्फा और बीटा या फिर एक्स, एक्स की जो दो वैल्यूज आ रही है उनका नेचर बता सकते हो। अब भैया नेचर का क्या मतलब होता है पहले उसको समझो। नेचर यार जैसे कि हम ह्यूमन नेचर्स की बात करते हैं ना, जैसे मैं अगर अपनी बात करूं मैं बहुत अच्छा हूं, है ना, <laughs> तो ऐसे ही सबका अपना अपना एक नेचर होता है। नंबर्स का नेचर कैसा होता है, रूट्स क्या है आपके पास, नंबर्स है। अब इन नंबर्स के नेचर के बारे में पढ़ते हैं, तो दो मिनट थोड़ा सा यहां पे ध्यान देना है इसके कॉन्सेप्ट में। मान लो आप लोगों के पास कोई quadratic equation है a x square plus b x plus c बराबर किसके बेटा, जीरो के। <clears throat> इस quadratic equation के मैंने आपको बताए थे मैक्सिमम दो जीरोस है। अब आप समझोगे कि हम ऐसा क्यों बोलते हैं कि मैक्सिमम दो जीरोस है। अब आप समझोगे कि हम ऐसा क्यों बोलते हैं कि मैक्सिमम दो जीरोस है, a x square plus b x plus c बराबर जीरो के। क्यों ऐसा बोला जाता है कि इसके मैक्सिमम दो जीरोस है, मैक्सिमम दो जीरोस है? देखो ध्यान से समझना, <clears throat> थोड़ी देर ध्यान से समझना बेटा। आपने पढ़ा था अभी थोड़ी देर पहले, आपने एक टर्म पढ़ी थी, इसमें क्या b square minus four a c, discriminant के बारे में पढ़ा था ना, b square minus four a c is what, that is nothing but your discriminant. इसको हम क्या बोलते हैं, डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं। अब बिना रूट्स निकाले आप इनका नेचर बता सकते हो कैसे, इस डिस्क्रिमिनेंट की हेल्प से, इस डिस्क्रिमिनेंट की हेल्प से कैसे। <clears throat> थोड़ी देर थोड़ा थोड़ा सा गौर फरमाना यहाँ पे। <clears throat> देखो भैया, अगर ये d का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो हुआ, तीन कंडीशन हो सकती है, या तो d का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगा, या तो d का वैल्यू बेटा जीरो के बराबर होगा, है ना, या तो जीरो के बराबर होगा या जीरो से बड़ा होगा, या फिर जीरो से छोटा होगा, या फिर जीरो से क्या होगा, छोटा होगा। इन तीन के अलावा और कुछ कोई कंडीशन हो सकती है, सोच के देखो, कुछ नहीं हो सकता। D या तो ग्रेटर देन जीरो होगा या बराबर होगा जीरो के, या फिर लेस देन जीरो होगा। <clears throat> ठीक है जी, चलो अब इसके बाद क्या है, अब इसके बाद क्या है, अगर ये d, अगर ये d, अगर ये d ग्रेटर देन जीरो है बेटा, तो इस इस केस में इसके रूट्स कैसे हो जाते हैं, real and distinct roots, real and distinct roots हो जाते हैं इसके। यानी कि रियल डिस्टिंक्ट का मतलब क्या होता है, अलग अलग रूट्स होते हैं। क्या मतलब है भैया, मान लो इस quadratic equation के दो रूट्स है बेटा, एक है आपके पास अल्फा और एक है आपके पास बीटा, तो इन अल्फा और बीटा की वैल्यू अलग अलग होगी, दो वैल्यूज आएंगी, अल्फा और बीटा की वैल्यू अलग अलग आएगी। जैसे अल्फा मान लो रूट टू आ गया, बीटा मान लो आपके पास थ्री आ गया, या फिर अल्फा मान लो आपके पास माइनस रूट थ्री आ गया, बीटा मान लो आपके पास रूट थ्री आ गया, है ना। अलग अलग वैल्यूज आएंगी, डिफरेंट वैल्यूज आएंगी, है ना। फ्रैक्शन में भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कोई भी रियल नंबर हो सकता है, it can be any real number. <clears throat> But वहीं पे अगर d आपका जीरो के बराबर हो जाए, d अगर आपका जीरो के बराबर हो जाए, तो आपके जो रूट्स होंगे बेटा वो हो जाएंगे आपके real and equal roots, real and equal roots. अब रियल एंड इक्वल का क्या मतलब है बेटा, रियल एंड इक्वल का मतलब क्या है, रियल एंड इक्वल का मतलब है कि मान लो आपके पास अल्फा और बीटा दो रूट्स है, तो इसकी दोनों की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी। जैसे मान लो अल्फा भी आपके पास, अल्फा भी आपके पास टू आ गया और बीटा भी आपके पास टू आ गया। ऐसे आपने कई सारे इक्वेशंस करी हैं, ध्यान नहीं है आपको, बट आपने करी है जब दोनों की वैल्यू सेम है, अल्फा भी सेम है बीटा भी सेम है, दोनों रूट्स की वैल्यू सेम है, तो उसको बोला जाता है क्या, ये वाला कंडीशन। लेकिन अगर d लेस देन जीरो है, d अगर लेस देन जीरो है, तो बेटा ये हो जाते हैं आपके non real roots, non real roots, non real roots, या फिर इनको कई बार हम ऐसा भी बोल सकते हैं imaginary roots, imaginary roots. Imaginary का मतलब होता है जिनको आप रियल में फाइंड आउट नहीं कर सकते, जो इमेजिनेशन में होते हैं, जो रियल में एग्जिस्ट नहीं करते। ऐसे नंबर्स जो रियल में एग्जिस्ट नहीं करते वो आपकी इमेजिनेशन में।
ठीक है भैया, तो यहाँ पे आप अल्फा और बीटा दोनों की अगर अलग अलग वैल्यू आएगी तो रियल एंड डिस्टिंक्ट रूट्स, अगर दोनों की बराबर है तो डी आपका जीरो होना चाहिए, लेकिन अगर आपका डी लेस देन जीरो है तो आपके रूट्स कैसे हो जाएंगे, इमेजिनरी रूट्स हो जाएंगे। इसके बारे में थोड़ा और बात करेंगे। लेकिन अगर मान लो मान लो मान लो चलो पहले इसी को समझते हैं, इमेजिनरी रूट्स को समझते हैं। मान लो मेरे पास कोई quadratic equation है x square plus one equals to zero. यहां से अगर मैं x की वैल्यू निकालना चाहूं तो x स्क्वायर क्या हो जाएगा, माइनस वन। अब अगर x की वैल्यू मैं निकालना चाहता हूं तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, under root of negative one, under root of negative one. बेटा आपके पास अभी तक अभी तक आपने जितना भी पढ़ा हुआ है, आपने कोई भी ऐसा नंबर नहीं पढ़ा है जिसका अंडर रूट, जो जिसका स्क्वायर नेगेटिव नंबर हो, यानी कि अंडर रूट के अंदर कभी भी नेगेटिव नंबर आ जाए तो ऐसे नंबर्स को हम लोग फाइंड नहीं कर सकते। हमने यही पढ़ा है ना कि इसका आप रूट, इसकी वैल्यू नहीं निकाल पाओगे और इनको बोला जाता है इमेजिनरी नंबर्स। इलेवेंथ ग्रेड में आप इसको और डिटेल में समझोगे कॉम्प्लेक्स नंबर्स में, बट अभी आपके लिए यही समझना है कि अंडर रूट कभी भी अगर डी अंडर रूट के अंदर नेगेटिव नंबर आ जाए तो उसको आप कैलकुलेट नहीं कर पाओगे, वो वैल्यू एग्जिस्ट ही नहीं करेगी, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास greater than zero equal to zero तो ये दो कंडीशन है। बहुत बार वो सिर्फ आपके पास ऐसा देगा रियल रूट्स, क्या देगा, रियल रूट्स, वो ये नहीं बताएगा कि डिस्टिंक्ट है या फिर डिस्टिंक्ट है या फिर इक्वल है। अगर उसने ऐसा लिखा है सिर्फ और सिर्फ रियल रूट्स है तो डी का वैल्यू देखो ग्रेटर देन जीरो भी है बट डी का वैल्यू इक्वल टू जीरो भी है, तो इस केस में आप दोनों कंडीशंस को लगाते हो, डी का value greater than equal to zero <clears throat> ये हो जाता है। क्लियर है भाई? तो कोई भी quadratic equation है उसके जो नेचर होते हैं, रूट्स का जो नेचर होता है वो इन वैल्यूज पे, डी पे डिपेंड करता है और बिना फाइंड आउट किए आप उनका नेचर बता सकते हो कैसा नेचर होगा। नेचर मतलब रियल, डिस्टिंक्ट, रियल, ठीक है जी। चलो अब थोड़ा सा एक और चीज समझ लो यार, ग्राफ भी समझ लो, quadratic equation का ग्राफ कैसा बनता है और क्यों हम ऐसा बोल रहे हैं ग्राफ्स, है ना। पहले उससे पहले एक और चीज को समझो कि हम ऐसा क्यों बोलते हैं कि किसी भी quadratic equation के मैक्सिमम मैक्सिमम दो रियल रूट्स होते हैं, दो रियल रूट्स होते हैं, मैक्सिमम दो कितने रूट्स होते हैं, रियल रूट्स दो होते हैं। मैंने आपको लिखवाया भी था स्टार्टिंग में। ऐसा क्यों बोला जाता है ज्यादा से ज्यादा? देखो यहां पे अगर मैं वैल्यूज की बात करूं, एक अल्फा आ गया एक बीटा आ गया, दोनों की वैल्यू अलग अलग है, तो कितने रूट्स हो जाएंगे यहां पे, दो रूट्स हो जाएंगे, दो रूट्स हो जाएंगे। अच्छा अगर मैं यहां पे बात करूं बराबर है दोनों, अल्फा और बीटा दोनों बराबर है बट नंबर तो एक ही है, तो कितने रूट्स हो जाएंगे, एक रियल रूट हो जाएगा, एक रूट हो जाएगा, है ना, एक रूट हो जाएगा, है ना, एक ही तो आएगी, अल्फा भी टू है बीटा भी टू है, तो एक ही वैल्यू तो कंसिडर करेंगे। और इस केस में क्या होता है, इस केस में जीरो रियल रूट्स होते हैं, जीरो रियल रूट्स होते हैं, जीरो रियल रूट्स होते हैं, इमेजिनरी होते हैं बट उनको हमें नहीं पढ़ना। तो इसीलिए मैं कहता हूं कोई भी quadratic equation हो उसके जीरो रूट्स भी हो सकते हैं, वन रूट्स भी हो सकते हैं और दो भी हो सकते हैं, बट दो से ज्यादा नहीं जाएगा, दो से कम हो सकते हैं, ज्यादा नहीं जाएगा। अब इनका ग्राफ समझो। <clears throat> कोई भी quadratic equation होती है, कोई भी quadratic equation होती है बेटा, उसका जो ग्राफ बनता है ना, उसका जो ग्राफ बनता है वो कैसा बनेगा, वो बनेगा आप, आप लोगों के पास, वो बनेगा आपके पास, पहले तो समझो कैसा बनेगा, या तो अपवर्ड ग्राफ होगा ऐसा सा, या फिर इसका ग्राफ कैसा होगा बेटा, या तो फिर इसका ग्राफ कैसा होगा, डाउनवर्ड होगा, या तो फिर इसका ग्राफ कैसा होगा, ऐसा होगा, डाउनवर्ड होगा, डाउनवर्ड होगा, ठीक है, या तो अपवर्ड होगा या तो फिर डाउनवर्ड होगा, ठीक। अब हमारे पास quadratic equation क्या होती है, a x square plus b x plus c, b x plus c बराबर किसके बेटा, जीरो के। ये quadratic equation है। इस quadratic equation का ग्राफ या तो ऊपर की तरफ मुंह बनाएगा, होगा ये पैराबोला, ये हमने उसमें भी पढ़ा है पॉलिनोमियल्स में। अब अगर a का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, यानी कि a क्या है आपका पॉजिटिव, तो ऊपर की तरफ होगा, लेकिन अगर a आपका नेगेटिव है, लेस देन जीरो है, तो आपका ग्राफ कैसा बनेगा, डाउनवर्ड बनेगा, डाउनवर्ड बनेगा। अब ये ग्राफ हमें समझ में आ गया, या तो ऊपर की तरफ होगा या तो नीचे की तरफ होगा, लेकिन कंडीशन सबकी सेम होगी। कंडीशन क्या है, यहां पे देखो कितने दो पॉइंट्स पे ये एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, दो पॉइंट्स पे एक्स एक्सिस को कर रहा है, तो इस केस में डी की वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर देन जीरो होगी, और क्या होगा, ये रियल एंड डिस्टिंक्ट वाला केस होगा। लेकिन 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 मेरे भाई, अगर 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 आपका ये जो ग्राफ है ऐसा है, सिर्फ एक पॉइंट पे टच कर रहा है, या फिर नीचे की तरफ है ऐसा, सिर्फ एक पॉइंट पे टच कर रहा है, तो इसके कितने रूट्स हो जाएंगे, d की वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो के बराबर होगा, और इसका सिर्फ एक रूट होगा, एक रूट होगा। देखो एक पॉइंट पे कट कर रहा है ना, तो सिर्फ एक होगा, तो ये कैसा हो जाएगा, रियल एंड इक्वल वाला केस हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, अब आपको पता है ए अगर ग्रेटर देन जीरो होगा ऊपर, ए अगर लेस देन जीरो होगा तो नीचे। लेकिन अगर मैं बात करूं इमेजिनरी की, इमेजिनरी की, तो इमेजिनरी ग्राफ कैसा बनेगा, ऐसा, वो एक्स एक्सिस को कट ही नहीं करेगा, यानी कि कितने रूट्स हो जाएंगे इसके, जीरो रूट्स हो जाएंगे। एक भी बार वो एक्स एक्सिस को नहीं कटेगा, वाई एक्सिस को कट कर सकता है बट एक्स एक्सिस को नहीं करेगा। ठीक है, या तो ऐसा होगा या तो ऐसा होगा। अब ये केस क्या है, जब आपका d लेस देन जीरो होता है, लेस देन जीरो यानी कि इमेजिनरी, इमेजिनरी। <coughs> ठीक है भाई, तो ये कुछ कहानी है आपके पास रूट्स की। ठीक है।
ठीक है भाई, चलो <clears throat> आ जाओ। अब आप लोगों के पास ये सवाल है, अब आप लोगों के पास ये सवाल है, कहते हैं find the value of k if the quadratic equation, if the quadratic equation, ये आपके पास एक quadratic equation है, इस quadratic equation के अगर रियल रूट्स होंगे तो k की वैल्यू आप लोगों को निकालनी है। देखो कैसे रूट्स है उसके, रियल रूट्स है, रियल रूट्स बोला है। रियल रूट्स का मतलब क्या है, आपके पास d का वैल्यू या तो जीरो होगा या तो जीरो से बड़ा होगा, है ना। d का value greater than equal to zero होगा। अब d क्या है, d क्या चीज है आपके पास बेटा, b square minus four A C. बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, बहुत निकाला है हमने पीछे। ये कैसे निकालोगे, b का वैल्यू कितना है, माइनस के अंडर रूट थ्री, इसका square minus four into A, A कितना है बेटा, थ्री है, और c कितना है बेटा, c कितना है, फोर है। आ, हाँ ठीक है जी, equal greater than equal to zero, greater than equal to zero. अब k का स्क्वायर करोगे, k स्क्वायर थ्री का करो, रूट थ्री का करोगे थ्री, और ये हो जाएगा आपके पास सिक्सटीन इंटू थ्री, है ना, फोर फोर जा sixteen, sixteen into three greater than equal to zero. अब बेटा देखो दोनों में तीन कॉमन आ रहा है, तीन कॉमन ले लो तो ये हो जाएगा आपके पास के स्क्वायर माइनस सोलह greater than equal to zero. तो थ्री को उधर भेजोगे तो के स्क्वायर माइनस सोलह is greater than equal to zero. तो के स्क्वायर का जो वैल्यू है that is greater than equal to सोलह, तो के का जो वैल्यू है that is, अच्छा इसको ऐसे कर लो भाई, इसको ऐसे कर लो, के माइनस अंडर रूट सोलह इंटू, सॉरी इसको ऐसे लिख लो, k square minus four square greater than equal to zero. अब इसका मतलब क्या होगा, अब इसका मतलब क्या होगा, k minus four into k plus four greater than equal to zero, ये हो जाएगा। अब एक बार इसको जीरो के इक्वल, मतलब इसको इस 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 कंडीशन में सब्सटीट्यूट करो, greater than equal to zero, यानी कि k is greater than equal to four, k is greater than equal to four. और अगर मैं इसमें देखता हूं k plus four is greater than equal to zero, four को उधर शिफ्ट करोगे तो k is greater than equals to minus, ये हो जाएगा। अब देखो बेटा दोनों में एक चीज देखो, फर्क समझो। अगर आप आंसर देखोगे ना तो k is less than ये है और k is greater than four है। ऐसा क्यों हुआ है, ऐसा क्यों हुआ है उसको समझो यार। यहां पे ये दोनों के दोनों चीजें जो है ना कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है कि k चार से बड़ा है, k माइनस चार से भी बड़ा है, मतलब समझ में नहीं आ रहा हमें इसमें, इसमें कुछ चीजें ना समझ में नहीं आ रही है। तो आप एक चीज को देखो, आप एक चीज को देखो, कभी भी अगर देखो इक्वल टू का साइन होता तो ये बहुत आसान हो जाता, लेकिन अगर आपके पास अनइक्वालिटी का साइन है तो k माइनस फोर जो होगा that is greater than zero, ये तो हमें समझ में आ गया, ठीक है। तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, k is greater than equals to four हो जाएगा, यानी कि k का वैल्यू क्या हो जाएगा, greater than equals to four हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जो दूसरा वाला है हमारे पास, ये वाला जो है, ये वाला जो है k plus four is greater than equals to zero, अब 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 यहां पे देखो क्या होता क्या है, सिचुएशन क्या होती है। अगर मान लो आपके पास a इंटू बी जीरो है, जीरो के बराबर है, तो इसमें हम कहते थे या तो a जीरो होगा या तो b जीरो होगा, तभी तो ये जीरो के इक्वल होगा। लेकिन इसमें आप ऐसा नहीं बोल सकते हो कि ये बड़ा होगा या ये बड़ा होगा, क्योंकि दोनों मतलब दोनों को कंपेयर नहीं कर सकते। तो कभी भी ऐसा सिचुएशन आए तो जब आप इनइक्वालिटी पढ़ोगे ना इलेवेंथ ग्रेड में, वहां पे आप इन डिटेल समझोगे, लेकिन इस वाले को आप हमेशा ऐसे रख लेना, नेगेटिव वाले को, कि k की वैल्यू इससे क्या होगी, छोटी होगी, बस ऐसे समझ लो इसको, क्योंकि यहां पे आप इनको कंपेयर नहीं कर पाओगे कि किसको मतलब वो करना है आपको। तो एक वैल्यू आपके पास ग्रेटर देन हो जाएगी, एक एक वैल्यू आपके पास लेस देन हो जाएगी। ठीक है जी, अगला सवाल <clears throat> कहता है कि इस quadratic equation के रियल रूट्स है, इस quadratic equation के रियल रूट्स है और उन रियल रूट्स में आपको इस quadratic equation के, ठीक है, तो इस quadratic equation के इक्वल रूट्स है, तो prove that c square is equals to a square और ये जो भी चीज है, ठीक है ना। तो आप इसको कैसे सॉल्व करोगे, आप इसको कैसे सॉल्व करोगे, बहुत सिंपल सी चीज है। <clears throat> इक्वल रूट्स है, इक्वल रूट्स, इक्वल रूट्स की कंडीशन क्या होती है, डी आपका किसके बराबर है, जीरो के बराबर, डी जीरो के बराबर यानी कि b square minus four a c zero के बराबर। तो ए का वैल्यू कितना हो जाएगा आपके पास, वन प्लस एम हो जाएगा, वन प्लस एम का होल स्क्वायर। तो ए कितना हो जाएगा आपके पास, वन प्लस एम का होल स्क्वायर, ठीक है। बी कितना हो जाएगा आपके पास, टू एम सी हो जाएगा, और सी क्या है आपके पास, कांस्टेंट टर्म है, सी क्या है, c square minus a square है, c square minus a square है, ये है। <clears throat> ठीक है, ठीक है भाई। अच्छा, अब आप लोगों के पास ये ए आ गया, बी आ गया और सी आ गया, ए का वैल्यू, बी का वैल्यू, सी का वैल्यू। अब इसके इक्वल रूट्स है, इक्वल रूट्स का मतलब क्या है, इक्वल रूट्स का मतलब है, इक्वल रूट्स का मतलब है d is equals to b square minus four a c, b square minus four a c. अच्छा, अब अगर मैं b की वैल्यू सब्सटीट्यूट करूं, b कितना है आपके पास, two m c, two m c का whole square minus four into a, a कितना है बेटा, वन प्लस एम का whole square into c, c कितना है बेटा आप लोगों के पास, c square minus a square, ये है इक्वल्स टू जीरो, ये हो जाएगा। टू एम सी का स्क्वायर करोगे यानी कि four m square c square minus four one plus m का whole square, one plus m का होल स्क्वायर अगर मैं खोलूं, वन स्क्वायर वन हो जाएगा, एम का स्क्वायर एम स्क्वायर हो जाएगा, प्लस टू एम हो जाएगा, into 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 c square minus a square हो जाएगा <clears throat> इक्वल्स टू जीरो। ठीक है भाई, चलो अब इसकी बात करेंगे यार, हमारे पास ये हो जाएगा four m square c square minus इसको एक काम करो, दोनों में से ना दो टर्म्स है, एक टर्म ये है एक टर्म ये है, दोनों में से देखो चार कॉमन आ रहा है, चार कॉमन ले लो, चार कॉमन ले लिया तो ये हो जाएगा m square c square minus, इनको अंदर मल्टीप्लाई करा दो, इसको इससे, इसको इससे, है ना, तो ये हो जाएगा c square plus m square c square. देखो ध्यान से करना, कोई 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 गड़बड़ नहीं करनी। Two m c square minus a square minus a square m square minus two a square m equals to zero. ठीक है, अच्छा अब अपने पास क्या है, अब अपने पास क्या है, ये फोर तो एज इट इज रहेगा, ये हो जाएगा आपके पास m square c square minus c square minus m square c square minus two m c square plus a square plus a square m square plus two a square m equals to zero. ये हो जाएगा, ये हो जाएगा। सॉल्व करो, m square c square positive, m square c square negative cancel हो गया, टू एम सी स्क्वायर कुछ और कट रहा है, कुछ और कट रहा है, कुछ नहीं कट रहा है। देखो ये फोर को अगर मैं एल एच एस से आर एच एस में भेजूं तो वो तो हो जाएगा जीरो, है ना, फोर तो मतलब उधर चला जाएगा, जीरो हो जाएगा। बचा कितना आपके पास, बचा कितना आपके पास, बचा आपके पास minus c square minus c square minus two m c square, two m c square plus a square plus a square m square, a square m square, है ना, plus two a square m equals to zero, ये हो जाएगा। ठीक है, अब आप क्या करो, आपको देखो इधर क्या चाहिए, सी स्क्वायर चाहिए, तो मैंने ये सी स्क्वायर को तो सबसे पहले उधर भेज दिया, और इधर क्या बच गया आपके पास, minus two m c square plus a square, ये minus two m c square शायद दिक्कत देगा, देगा देगा देगा, बिल्कुल देगा दिक्कत। अच्छा एक काम करते हैं, यहाँ से ना दोनों से कॉमन ले लेते हैं, एम सी स्क्वायर, ठीक है ना, ये है। अगर मैं इन दोनों से, अगर मैं इन दोनों से देखो माइनस सी स्क्वायर कॉमन ले लूं, माइनस सी स्क्वायर क्या कर दिया, कॉमन ले लिया, यहाँ पे बचेगा वन प्लस टू एम बच जाएगा, है ना, वन प्लस टू एम बच जाएगा। यहाँ पे भी कुछ था क्या, a square plus a square, इन तीनों से, इन तीनों से अगर मैं, अगर मैं ए स्क्वायर कॉमन ले लूँ, ए स्क्वायर कॉमन ले लिया, यहाँ पे बचेगा one plus m square plus two m, hmm one plus two m बचना चाहिए था, वन प्लस टू एम बचना चाहिए था। ये ए स्क्वायर कहाँ से आया है, कौन है वो, कौन है वो, कहाँ से वो आया, चारों दिशाओं में तेज सा है छाया।
यार मुझे लग रहा है ये सिर्फ m के ऊपर स्क्वायर तो नहीं हो, एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। Four m square c square minus four into a, a कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर और two a b c square a square, c square m square c square और two m c square minus a square minus a square m square और minus two a square m हो जाएगा। चार कॉमन ले लिया, m square c square minus cancel हो जाएगा, minus c square minus two m c square plus a square a square m square plus two a square m. अब सी स्क्वायर तो होना तो नहीं चाहिए था, अगर वन प्लस टू एम, कुछ गड़बड़ हुआ है यार, मतलब मुझे सवाल में ही कुछ दिक्कत लग रही है। ये देखो मैं बोल रहा था ना, ये सिर्फ एम स्क्वायर के ऊपर है, है ना, बहुत बार होता है ऐसा हमारे साथ। आ जाओ दोस्तों, ये सवाल ही गलत है, मैं आपको सही सवाल समझा देता हूँ कि सही सवाल है क्या, इसी कारणवश ये हो नहीं पा रहा था, है ना। तो सही सवाल है क्या आपके पास, ए का वैल्यू आपके पास कितना है बेटा, वन प्लस एम स्क्वायर, ये स्क्वायर यहाँ पे नहीं है, ये स्क्वायर सिर्फ यहाँ पे। बी का वैल्यू क्या है आपके पास, टू एम सी, है ना, और सी का वैल्यू क्या है आपके पास, c square minus a square, ये है। <clears throat> अब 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 अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, b square minus four a c is equals to d हो जाएगा, है ना। B square minus four a c अगर मैं निकालने की कोशिश करूं यहाँ पे, यहाँ पे देखो तो क्या है आपके पास, बी स्क्वायर कितना है, टू एम सी का square minus four into a, a कितना है one plus m square and c कितना है बेटा, सी है आपके पास c square minus a square, और उसने बोला ये जीरो के इक्वल है, रियल रूट्स है, है ना, जीरो के इक्वल है। तो ये हो जाएगा four m square c square. अब अब बहुत आसानी से हो जाएगा, माइनस फोर, यहाँ पे इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कराओगे, देखो ये हो जाएगा c square plus m square c square minus a square minus a square m square, ये हो जाएगा इक्वल्स टू जीरो। दोनों में से फोर कॉमन ले लो, दोनों में से फोर कॉमन ले लो, ब्रैकेट ओपन कर लो, देखो फोर कॉमन लोगे यहाँ पे बचेगा m square c square minus, ये ब्रैकेट ओपन होगा तो साइन सबके चेंज हो जाएंगे, साइन सबके चेंज हो जाएंगे, ये पॉजिटिव हो जाएगा, जो नेगेटिव था, था वो पॉजिटिव, जो पॉजिटिव था वो नेगेटिव, क्योंकि ब्रैकेट के बाहर नेगेटिव साइन था। एम स्क्वायर सी स्क्वायर से m square c square, four उधर जाएगा जीरो हो जाएगा, minus c square plus a square plus a square m square, ये बच गया आपके पास equals to zero. Minus c square उधर जाएगा तो ये हो जाएगा a square plus a square m square is equals to c square, तो ए स्क्वायर आपने कॉमन ले लिया, यहाँ पे बचेगा one plus m square is equals to c square. जिसे ढूंढता हूं हर घड़ी वो लड़की है कहाँ, है ना, ऐसे करोगे आप इसका, ठीक है भैया। चलो अगला सवाल दिखा देते हैं, तो सवाल भी कभी कभार गड़बड़ हो जाता है। अगला सवाल ये आप लोग करो, मैं ज़रा एक मैसेज का रिप्लाई दे देता हूँ।
If A and B are the distinct real number, show that the quadratic equation has no real roots. अब देखो ऐसा भी सवाल आ जाता है कि इस quadratic equation के नो रियल रूट्स है, यानी कि इमेजिनरी रूट्स है, ये आपको बताना है, ये आपको प्रूव करना है अगर ए और बी रियल नंबर्स है तो। अच्छा भैया ऐसे कैसे कर सकते हैं? देखो बहुत सिंपल है, आप d निकाल लो, d का वैल्यू क्या है, b square minus four A C, b square minus four A C. तो आप बस ये वैल्यू निकालो, आप बस ये वैल्यू निकालो, लेकिन उससे पहले सबसे पहले ये सेलेक्ट करो कि a क्या है आपके पास। A है भैया आपके पास two into A square plus B square. B क्या है बेटा आपके पास, b है आपके पास टू ब्रैकेट में a plus B. C क्या है बेटा आपके पास, c है आपके पास वन है, c क्या है, c one है, है ना। अच्छा अब अगर मैं, अब अगर मैं बात करूं इसकी b square minus four A C की, अगर मैं इसकी बात करूं तो कैसे करोगे? देखो बहुत सिंपल है, b कितना है, ये है टू ब्रैकेट के अंदर a plus B whole square, ये आपका b है, minus four A C, four into A, A कितना है बेटा, a कितना है, a है आपके पास two A square plus B square into C, C कितना है, वन है, है ना। इसकी वैल्यू निकालनी है, ये किसी के बराबर रखना नहीं है, इसकी वैल्यू निकालनी है। तो ये कैसे निकालोगे, टू का स्क्वायर करोगे फोर, और ये हो जाएगा ए प्लस बी का whole square minus four two जा एट, और ये हो जाएगा A square plus B square. चलो कुछ करें, आ जाओ। तो ये हो जाएगा A square plus B square plus two A B, ये हो जाएगा, है ना, minus eight A square plus B square, ये हो जाएगा। दोनों में से चार कॉमन ले लो, दोनों में से क्या कर लो, चार कॉमन, या एक काम करो मत लो, अंदर ही मल्टीप्लाई कर दो। तो ये हो जाएगा four A square plus four B square plus eight A B, है ना। फोर अगर मैं इससे सबसे मल्टीप्लाई करूं, ये एट को अंदर मल्टीप्लाई कराओगे minus eight A square minus eight B square, है ना, ये हो जाएगा।
इन दोनों को सॉल्व करोगे माइनस फोर ए स्क्वायर, इन दोनों को सॉल्व करोगे minus four b square plus eight a b as it is रहेगा। अगर मैं माइनस फोर कॉमन ले लूं यहां से तो ये हो जाएगा a square plus b square minus two a b बन जाएगा, है ना। इसका मतलब क्या है, माइनस फोर मैंने कॉमन ले लिया और अंदर क्या बच गया, ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब ध्यान से सुनो एक लॉजिक, ध्यान से सुनो एक लॉजिक। <clears throat> दो नंबर है मेरे पास, a into b, a into b, ठीक है, ए इंटू बी स्क्वायर है मान लो। तो बेटा ये बी दो हो सकते हैं, ए की बात नहीं कर रहा हूं मैं अभी, ए की बात नहीं कर रहा हूं, बी दो तरह से हो सकते हैं, बी या तो पॉजिटिव होगा या तो नेगेटिव होगा, बी या तो पॉजिटिव नंबर होगा या तो नेगेटिव, इसके अलावा कुछ और थोड़ी ना होगा। लेकिन अगर मैं किसी भी पॉजिटिव नंबर का स्क्वायर करता हूं, किसी भी पॉजिटिव नंबर का स्क्वायर करता हूं, मुझे क्या मिलता है, पॉजिटिव नंबर ही मिलेगा। और किसी भी अगर नेगेटिव नंबर का स्क्वायर करूंगा तो भी मुझे क्या मिलेगा, पॉजिटिव नंबर ही मिलेगा, क्योंकि माइनस टू का स्क्वायर करोगे तो भी प्लस फोर मिलेगा, माइनस थ्री का स्क्वायर करोगे तो भी प्लस फोर मिलेगा। तो अगर आपके पास किसी भी नंबर का स्क्वायर करो, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, किसी भी नंबर का, इस ये ए और बी की वैल्यू नहीं पता, लेकिन ये पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो, ये मुझे क्या देगा, हमेशा पॉजिटिव नंबर देगा। लेकिन ये फोर क्या है, नेगेटिव है। अब एक नेगेटिव एक पॉजिटिव, एक नेगेटिव है और एक पॉजिटिव है आपके पास, इनको अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो हमेशा आपका आंसर क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। तो एक नेगेटिव एक पॉजिटिव को अगर मैं आपस में मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरा आंसर हमेशा क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। हमेशा मेरा आंसर क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। ए और बी की वैल्यू कुछ भी हो लेकिन आंसर क्या आएगा, नेगेटिव आएगा, क्योंकि इसका स्क्वायर करने पे यहां पे तो मुझे पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी, लेकिन माइनस फोर से जब मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तो पूरा का पूरा गोबर हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। और ये वैल्यू क्या हो जाएगी, नेगेटिव है तो लेस देन जीरो होगा, और लेस देन जीरो है मेरे भाई, लेस देन जीरो, तो d is less than zero. ये क्या था, ये क्या था, ये डी ही तो था, ये डी ही तो निकाला हमने, ये डी ही तो निकाला है। और अगर d लेस देन जीरो है तो इस सिचुएशन में आपके रूट्स कैसे हो जाएंगे, इमेजिनरी रूट्स, इमेजिनरी रूट्स हो जाएंगे। ठीक है, ठीक है भाई, तो ये हो जाएगा <clears throat> नॉन रियल रूट्स। ठीक है जी, चलो अब ऐसा भी सवाल आ जाता है कई बार, कहता है क्या, if if minus five is a root of the quadratic equation, ये आपके पास एक quadratic equation है, ये एक quadratic equation है, the quadratic equation has equal roots. कह रहे कि इस quadratic equation का माइनस फाइव रूट है, किस quadratic equation का, इस quadratic equation का माइनस फाइव रूट है, और आपको इस quadratic equation के बताए गए हैं इक्वल रूट्स है, तो k की वैल्यू निकालो। अरे भैया क्या कुछ समझ नहीं आ रहा? देखो फ्रेम करो इसको। आपके पास एक quadratic equation है two x square plus p x minus fifteen equals to zero. ये quadratic equation है। इस quadratic equation का एक रूट दिया गया है माइनस फाइव। इस quadratic equation का एक रूट दिया गया है, क्या है, माइनस फाइव। इसका मतलब अगर मैं x की जगह पे माइनस फाइव लगा दूं, अगर मैं x की जगह पे माइनस फाइव लगा दूं तो मेरा ये L H S R H S equal हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा। माइनस फाइव का स्क्वायर बेटा पच्चीस, माइनस फाइव पी माइनस पंद्रह बराबर किसके, जीरो के, तो ये हो जाएगा पचास माइनस फाइव पी माइनस पंद्रह बराबर किसके, जीरो के। पचास माइनस पंद्रह कितना हो जाएगा, thirty five is equals to five p, तो ये हो जाएगा आपके पास पी का वैल्यू कितना आ जाएगा, सेवन आ गया पी का वैल्यू। बट क्या मुझे पी निकालना है, मुझे तो के निकालना है। अब क्या बोला है उसने, अब उसने और भी कुछ बातें बोली है कि ये जो quadratic equation है p into x square plus x, एक काम करो इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो p को, p x square plus p into x plus k equals to zero. इस quadratic equation के रूट्स कैसे, इस quadratic equation के रूट्स है इक्वल, इक्वल। तो सबसे पहले इक्वल रूट्स है तो b square minus four a c zero के इक्वल होना चाहिए, है ना। तो b का वैल्यू कितना है बेटा, p, p square minus four into a, a कितना है बेटा, p के बराबर, c कितना है बेटा, k के बराबर, इक्वल्स टू जीरो। अब p की वैल्यू आपने थोड़ी देर पहले निकाली है सात, आ जाओ इक्वल्स टू जीरो। तो मेरे भाई सात दोनों से कॉमन ले लो, यहाँ पे बचेगा सात minus four k equals to zero. सात को उधर भेजोगे जीरो हो जाएगा, seven minus four k equals to zero हो जाएगा, seven is equals to four k हो जाएगा, फोर इधर आएगा तो सेवन अपॉन फोर हो जाएगी के की <clears throat> सिंपल। ठीक है जी, तो पी का वैल्यू सात, के का वैल्यू चार। ठीक है जी, आ जाओ। Find the value for k for which the quadratic equation has real and distinct root. Real and distinct है तो real and distinct का मतलब क्या है, b square minus four a c greater than zero. B का वैल्यू कितना है, माइनस थ्री का square minus four into a, a कितना है बेटा, k है, c कितना है, फोर है, greater than zero, greater than zero. Three का square nine minus sixteen k greater than zero. अब देखो नेगेटिव वाली वैल्यूज को हमेशा शिफ्ट किया करो, तो ये हो जाएगा सिक्सटीन को इधर भेज दोगे तो nine upon sixteen is greater than k, तो के का वैल्यू क्या होगा, less than nine upon sixteen, k is less than nine upon sixteen. चलो जी, अब इस सेशन का आखिरी पड़ाव है ये जिसमें हम लोग वर्ड प्रॉब्लम सीखने वाले हैं। वर्ड प्रॉब्लम जितना भी आपने अभी तक सीखा है ना, जितना भी आपने अभी तक सीखा है उन सब का कॉम्बिनेशन होगा। वर्ड प्रॉब्लम में आपके पास एक इंग्लिश में एक स्टेटमेंट होगी, है ना, इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा जाता है, उसको आपको एक मैथमेटिकल इक्वेशन में कन्वर्ट करना है और फिर उसके बाद उसको सॉल्व करना है, है ना। यानी कि इंग्लिश से आपको मैथ्स बनानी है, फिर मैथ्स के बाद तो आगे आपको आता ही है, मैथ्स में तो तुम लोग चैंपियन हो।
कैसे करना है, ठीक है जी। तो लगभग लगभग 30-40 मिनट का और ये सेशन है। अब मैं आपको इक्वेशन बनाना सिखाऊंगा, बट उसको सॉल्व आप खुद कर लोगे, क्योंकि मैंने आपको दोनों मेथड बता दिए। बाकी जिसमें मुश्किल होगा थोड़ा सा वो मैं करके दिखा दूंगा, ठीक है भैया। चलो, तो वर्ड प्रॉब्लम पहली है आप लोगों के पास, if the difference of the square of two natural, और, और देखो वर्ड प्रॉब्लम एक समुद्र की तरह है, एक समुद्र, बहुत गहरा समुद्र है, बहुत बड़ा समुद्र है, बहुत सारी वर्ड प्रॉब्लम है, बहुत सारी वर्ड प्रॉब्लम है। सारी वर्ड प्रॉब्लम नहीं करनी है हमें, हमें सिर्फ सिलेक्टेड करनी है और एक अप्रोच को सीखना है कि जब भी कोई वर्ड प्रॉब्लम आएगी तो कैसे आपको सोचना है, समझ रहे हो बात को। तो बस हमें बस सोचना है कि कैसे करना है, ठीक है। चलो जी आ जाओ। If the difference of the square of two natural number is 45 and the square of the smaller number is 4 times the larger number, then find the number. सवाल को समझो, सवाल को समझो। कह रहा है कि भैया दो नंबर है, ठीक है, दोनों नंबर के स्क्वायर का डिफरेंस कितना है, 45 है, ठीक है। छोटे नंबर का स्क्वायर है जो वो बड़े नंबर के 4 टाइम्स है, ऐसा सा कुछ बोल रहे हैं। आपको नंबर्स निकालने हैं, जो भी चीज आपको निकालनी है ना उसी को कुछ वेरिएबल अज्यूम कर लो, कुछ वेरिएबल अज्यूम कर लो। आपको दो नंबर्स निकालने हैं, आपको दो नंबर्स निकालने हैं, तो आपने बोला let the two numbers, let the two numbers be x and y. आपने दो नंबर्स मान लिए, एक मान लिया एक्स, एक मान लिया वाई। अब according to question, according to question आपको क्वेश्चन में क्या बोला गया, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपको बोला गया है the difference of the square of two natural number, और दोनों के दोनों क्या है, नेचुरल नंबर है। इन दोनों नेचुरल नंबर के स्क्वायर का difference x square minus y square, square का डिफरेंस किसके बराबर है, 45 के बराबर है, ठीक है। स्क्वायर का डिफरेंस किसके बराबर है, 45 के बराबर है, अच्छा ठीक है। अगर दोनों नंबर के स्क्वायर का डिफरेंस 45 है, फिर क्या कहते हैं, the smaller number is 4 times the larger number. अब इन दोनों नंबर में एक छोटा होगा एक बड़ा होगा, मैंने मान लिया एक्स बड़ा है वाई छोटा है, इसीलिए एक्स को आगे लिखा है, डिफरेंस में बड़ा नंबर आगे आता है ना। फिर उसने क्या बोला है, square of the smaller number, छोटे नंबर का स्क्वायर जो है वो बड़े नंबर के क्या है, 4 टाइम्स है, बड़े नंबर के 4 टाइम्स है। बड़ा नंबर कौन सा है, एक्स। एक्स को जब मैं 4 गुना करता हूं तो वो वाई स्क्वायर के बराबर, बस यहाँ पे चिपका दो, x square minus y square की जगह पे फोर एक्स, फोर्टी फाइव इधर आएगा तो जीरो हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा nine x plus four x, nine x plus five x, ठीक है। मिडल टर्म स्प्लिटिंग से अगर हम करेंगे तो इक्वल्स टू जीरो। पहली दो टर्म्स में से एक्स कॉमन ले लिया, x minus nine plus five x minus nine equals to zero, x minus nine मैंने कॉमन ले लिया और एक्स प्लस फाइव बच गया आपके पास। एक बार इसको जीरो के इक्वल रखोगे तो एक्स का वैल्यू पॉजिटिव नाइन आएगा, इसको जीरो के इक्वल रखोगे तो एक्स का वैल्यू नेगेटिव फाइव आएगा। अब समझो, उसने बोला है कि एक्स और वाई क्या है, x and y belongs to natural number. ये क्या है आपके पास, नेचुरल नंबर है, नेचुरल नंबर। और नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, जो वन से स्टार्ट होते हैं, वन टू थ्री फोर नेगेटिव नंबर नेचुरल नंबर नहीं होते, तो x की वैल्यू कभी भी माइनस फाइव नहीं होगी, क्योंकि नेचुरल नंबर की बात करी है। तो x की वैल्यू क्या होगी, सिर्फ और सिर्फ नाइन। तो y स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, फोर इंटू नाइन, यानी कि y square is equals to thirty six. तो y का वैल्यू क्या हो जाएगा, अंडर रूट ऑफ थर्टी सिक्स। तो अंडर रूट ऑफ थर्टी सिक्स क्या होगा, पॉजिटिव नेगेटिव सिक्स। तो फिर दोबारा से y की वैल्यू सिर्फ और सिर्फ क्या होगी, पॉजिटिव सिक्स। y की वैल्यू नेगेटिव सिक्स हम क्या कर देंगे, नेग्लेक्ट कर देंगे। क्यों? क्योंकि उसने बोला है क्वेश्चन में कि x और y क्या है, नेचुरल नंबर से, और नेचुरल नंबर्स हमेशा पॉजिटिव होते हैं। <clears throat> आ जाओ। The sum of the two numbers is eight. Determine the numbers if the sum of their reciprocal is eight upon fifteen. देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि फिर दोबारा से दो नंबर हैं, तो एक नंबर मैंने x मान लिया बेटा, एक नंबर मैंने y मान लिया, है ना। अब क्या कहता है, मतलब लिख लो चलो, let the two numbers, let the two number be x and y, ठीक है। अब क्वेश्चन के हिसाब से दोनों नंबर्स का सम कितना है, आठ है। अगर दोनों नंबर्स का सम आठ है, अगर दोनों नंबर्स का सम आठ है तो ये आठ हो जाएगा। और इनके reciprocals, reciprocals one upon x plus one upon y is equals to कितना दे रखा है आपको, आठ अपॉन पंद्रह। रेसिप्रोकल का मतलब क्या होता है, जैसे देखो x का रेसिप्रोकल क्या होगा, वन अपॉन एक्स होगा, y का रेसिप्रोकल क्या होगा बेटा, वन अपॉन वाई। जैसे टू का reciprocal one upon two, minus three का reciprocal minus one upon three. Reciprocal का यही तो मतलब होता है, नीचे वाले को ऊपर, ऊपर वाले को नीचे। जैसे फाइव अपॉन टू है, फाइव अपॉन टू का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, टू अपॉन फाइव हो जाएगा रेसिप्रोकल, ठीक है। तो ये रेसिप्रोकल का मतलब होता है। अब देखो यहां से आप y की वैल्यू निकाल लो, y is equals to क्या हो जाएगा, एट माइनस एक्स हो जाएगा। एट माइनस एक्स आ गया तो बस y की जगह पे सब्सटीट्यूट कर दो, आठ बटे पंद्रह। आ जाओ सॉल्व करेंगे। <clears throat> देखो इसको इधर भेजो, इसको इधर भेजो, डिनोमिनेटर में ये क्या हो जाएगा, x into eight minus x हो जाएगा, ये हो जाएगा eight minus x plus x is equals to आठ अपॉन पंद्रह। एक्स से एक्स कट जाएगा, ठीक है, ये बचेगा आपके पास आठ अपॉन, डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कराओ, eight x minus x square is equals to आठ अपॉन पंद्रह। आठ से आठ, इसको इधर पंद्रह हो जाएगा, आठ अपॉन पंद्रह ही है ना, एक्स स्क्वायर, सब कुछ इधर ले आओ तो x square minus eight x plus पंद्रह इक्वल्स टू जीरो। तो अब इसको मिडल टर्म स्प्लिटिंग से अगर आप सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा x square minus five x minus three x plus पंद्रह इक्वल्स टू जीरो। पहली दो टर्म्स में से x कॉमन लोगे, x माइनस पाँच बचेगा, आखिरी दो टर्म्स में से माइनस थ्री कॉमन लोगे तो यहाँ पे भी x माइनस पाँच बचेगा। x माइनस पाँच कॉमन ले लिया, x माइनस थ्री आ गया इक्वल्स टू जीरो। इसको जीरो के इक्वल रखोगे, x का वैल्यू एक बारी पाँच आएगा, x का वैल्यू एक बारी तीन आएगा।
तो अगर देखो अब दोनों के दोनों पॉजिटिव है, दोनों वैल्यूज हो सकती है, नेगेटिव भी होता तो भी ले, ले सकते थे, क्योंकि इसमें उसने कुछ बोला नहीं है, नेचुरल नंबर है। अगर मैं x को पांच रखता हूं तो y का वैल्यू आ जाएगा तीन, और अगर मैं x को तीन रखता हूं तो y का वैल्यू आ जाएगा पांच। तो नंबर आपके पास यही बनेंगे तीन कॉमा पांच, एक तीन होगा एक पांच होगा, है ना। तीन कॉमा पांच लिखो, पांच कॉमा तीन लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता। <clears throat> अब जैसे ये सवाल है, एजेस वाले सवाल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते। कहते हैं the sum of the ages of reciprocal of Rahman's age three years ago and five years from now is one by three, find his present age. ध्यान से देखो, कह रहे कि भाई एक हमारे भाईजान है रहमान, है ना, तो उनकी present age, let the present age, let the present age, age of Rahman, Rahman की प्रेजेंट एज मैंने क्या मान ली है, एक्स ईयर्स मान ली। हमारे भाईजान है एक रहमान भाईजान, उनकी प्रेजेंट एज कितनी मान ली है, एक्स ईयर्स मान ली है, ठीक है। The sum of the reciprocal of Rahman's age three years ago and five years from now, तीन साल पहले, three years ago, three years ago भाईजान की एज कितनी रही होगी, भाईजान की एज कितनी रही होगी, एक्स माइनस थ्री रही होगी, है ना। और पांच साल बाद, five years now, five years, five years now, पांच साल बाद भाईजान की एज कितनी रही होगी बेटा, एक्स प्लस फाइव रही होगी। पांच साल बाद भाईजान की एज कितनी रही होगी, इतनी रही होगी। अब क्या कहता है, अब क्या कहता है, according to question, according to question, according to question, भाईजान तीन साल पहले जितने भी साल के थे और भाईजान ती पांच साल बाद जितने भी साल के थे, उन दोनों के रेसिप्रोकल, उन दोनों की एजेस के, the sum of the reciprocal of Rahman's age three years ago and five years from now is one by three, ठीक है। तो डिनोमिनेटर में x minus three into x plus five हो जाएगा, इसको इधर भेजोगे तो ये हो जाएगा x plus five plus x minus three is equals to one by three, ठीक है। एक्स और एक्स टू एक्स हो जाएगा, पांच माइनस तीन हो जाएगा दो, divided by x into x हो जाएगा x square plus five x minus three x minus पाँच तीन पंद्रह इज इक्वल्स टू एक बटा तीन हो जाएगा, ठीक है जी। चलो इसको इधर भेजो, इसको इधर भेजो, three into two x plus two is equals to x square. देखो इन दोनों को सॉल्व करोगे तो प्लस टू एक्स आ जाएगा, माइनस पंद्रह हो जाएगा। सिंपल कैलकुलेशन है भाई अब, है ना। छः is equals to x square plus two x minus पंद्रह, सब कुछ उधर भेज दो, इधर बचेगा जीरो, इधर हो जाएगा x square plus two x minus six x minus पंद्रह माइनस छः, है ना। तो ये हो जाएगा zero is equals to x square minus four x minus इक्कीस, ये बन गया। अब सात और तीन में ब्रेक हो रहा है तो ये कर दो आप, आपके पास quadratic equation है, x square minus seven x plus three x Minus twenty one equals to zero, middle term splitting से अगर करोगे तो। तो x माइनस सेवन कॉमन आ गया, मतलब x माइनस x कॉमन ले लोगे तो यहाँ पे बचेगा x minus seven plus three common ले लोगे तो x माइनस सेवन बच जाएगा equals to zero. x minus seven को कॉमन ले लिया, यहाँ पे बचेगा x plus three equals to zero. इसको जीरो के इक्वल रखोगे तो x का वैल्यू आ जाएगा सात, इसको जीरो के इक्वल रखोगे तो x का वैल्यू आ जाएगा माइनस तीन। तो x की दो वैल्यूज आ गई भाई, एक नेगेटिव तीन है और एक सात है। तो रहमान की जो एज है, रहमान की जो एज है वो बेटा नेगेटिव तीन तो कभी हो ही नहीं सकती ना, माइनस मतलब पैदा होने से पहले की बात कर रहे हैं, माइनस तीन ईयर्स, यानी कि जब उसके पापा मम्मी की शादी हुई होगी या उससे भी पहले की बात है, ठीक है। चलो तो रहमान की एज सात साल हो जाएगी। अब देखो ऐसे सवाल जो आपके पास डिस्टेंस टाइम वाले क्वेश्चंस होते हैं, आहा, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। <clears throat> क्या कहते हैं, A train takes 5 hours to complete a journey of 350 kilometer from town A to town B. For initial 200 kilometer, the train was moving with a certain speed. For the remaining, the train की speed was reduced by 20 kilometer, the initial speed of train. देखो, कह रहा है कि एक ट्रेन है, उसको A पॉइंट से B पॉइंट तक जाना है, A पॉइंट से B पॉइंट तक जाना है। पूरी की पूरी जो जर्नी है वो कितनी है, साढ़े तीन सौ किलोमीटर की जर्नी, साढ़े तीन सौ किलोमीटर की जर्नी है। अब जब ये गाड़ी ए पॉइंट से मान लो यहां तक सी पॉइंट तक, जो कि कितना है 200 किलोमीटर है, 200 किलोमीटर है, ए से लेके सी तक जाती है जो कि कितना है 200 किलोमीटर, इसकी स्पीड मैंने मान ली है एक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अच्छा फिर आगे क्या कहता है, आगे की जो जर्नी है इसकी सी पॉइंट से बी पॉइंट तक की जो जर्नी है वो कितनी है, 150 किलोमीटर की है। और ये जो है यहाँ पे उसकी स्पीड क्या हो गई है, रिड्यूस हो गई है, एक्स माइनस ट्वेंटी हो गई है, x minus twenty kilometre per hour. देखो फिर से समझो, कह रहा है ट्रेन टेक्स फाइव, इसको अभी छोड़ दो, for the initial 200 kilometre the train was moving with a certain speed. पहले 200 किलोमीटर के लिए ट्रेन की स्पीड थी कुछ, हमें नहीं पता कितनी थी, और बचे हुए 150 किलोमीटर की speed was reduced by 20 kilometre per hour. वो 20 किलोमीटर से क्या हो गई है, ट्रेन की स्पीड कम हो गई है। अच्छा अब उसने स्टार्टिंग में एक लाइन बोली है कि ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट तक जाने में पूरी की पूरी जर्नी में, पूरी की पूरी जर्नी में उसको जो टाइम लगता है कितना लगता है, 5 आवर्स लगते हैं। कितना लगता है, 5 आवर्स लगते हैं। यहां पे जो टाइम लगता है मैंने माना टी वन। अब टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, time is equals to distance upon speed होता है। Time is equals to distance upon speed होता है। तो डिस्टेंस कितना है बेटा, 200 है, स्पीड कितनी है, एक्स है।
यहां पे जो टाइम है, मान लो मैंने बी से सी से लेके बी तक जो टाइम है वो मान लिया मैंने टी टू टाइम है, तो डिस्टेंस कितना है बेटा, डेढ़ सौ है, स्पीड कितनी अलग हो गई है ये, तो ये टी टू हो गया। और यहां से लेके यहां तक जाने में जो टाइम लगा और यहां से लेके यहां तक जो जाने में टाइम लगा, जब मैं दोनों टाइम्स को जोड़ता हूं, जब मैं दोनों टाइम्स को जोड़ता हूं तो वो किसके बराबर आ जाएगा, वो पांच घंटे के बराबर आ जाएगा ना, क्योंकि पूरी की पूरी जर्नी का जो टाइम है वो कितना है, फाइव आवर्स है, फाइव आवर्स है। तो T one plus T two किसके बराबर है बेटा, पांच के बराबर है, पांच के। तो टी वन कितना है, दो सौ upon x plus T two कितना है, डेढ़ सौ upon x minus twenty is equals to पाँच। X into x minus twenty, इसको इधर इधर उधर कुछ करना पड़ेगा। एक काम करो, पहले पचास कॉमन ले लो यार, यहाँ से पचास कॉमन ले लोगे तो ये बचेगा आपके पास चार, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, चार upon x plus three upon x minus twenty, ये बच जाएगा इज इक्वल्स टू पाँच। इसको काटोगे ये दस हो जाएगा, इसको काटोगे वन हो जाएगा, ठीक है। चलो, खामोशियाँ आवाज दो, इसको इधर भेजो, इसको इधर भेजो, तो four into x minus twenty plus three into three into x, three into x divided by x into x minus twenty, ठीक है जी, इज इक्वल्स टू वन, ठीक है। तो ये हो जाएगा टेन, इधर हो जाएगा four into x four x minus a four, four two ज़ा eight plus three into x three x divided by x square minus twenty x is equals to one, ये हो जाएगा। <clears throat> शायद कभी मैं कह सकूं तुमको, फोर इंटू टेन फोर्टी। अच्छा एक काम करते इन दोनों को ऐड कर देते, तीन और ये दोनों ऐड करोगे तो सेवन एक्स हो जाएगा, पहले ये बाहर ब्रैकेट के बाहर टेन है, तो सेवन एक्स माइनस एट्टी और ये पूरा का पूरा इधर भेज दोगे तो ये हो जाएगा x square minus twenty x हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सेवेंटी एक्स माइनस आठ सौ is equals to x square minus twenty x हो जाएगा। सब कुछ उधर भेज दो, इधर बचेगा zero x square minus twenty x minus seventy x minus आठ सौ। कुछ गड़बड़ है क्या?
अपनी तो ऐसे तैसे कोई ऐसे या वैसे कट जा, पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लग रहा है ये 20 नहीं है 200 होना चाहिए, ये 20 नहीं ये 200 होना चाहिए, 20 ही है, चलो 20 है तो ठीक है भाई। तो zero is equals to x square minus ninety x minus आठ सौ, ठीक है। चलो अब इसको मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से अगर सॉल्व करना चाहते हो तो देखो सॉल्व कर पाओगे आप लोग, x square minus eighty x minus ten x minus आठ सौ। तो यहां से यार जब आप इसको सॉल्व करोगे तो x की दो दो वैल्यू आ जाएगी, एक आ जाएगा, देखो यहां पे देख लो x की दो दो वैल्यू आ जाएगी, एक आएगा 80 और एक आएगा 10। तो x की वैल्यू आ जाएगी यहां से 80 और एक आ जाएगी आपके पास 10, है ना। Quadratic equation को अब आप सॉल्व कर सकते हो, है ना। मेरा काम है यहां तक इक्वेशन बनाना, अब उसके आगे आप सॉल्व कर सकते हो। अब देखो अगर मैं इसकी स्पीड को 80 मान लूं तो यहाँ पे इसकी स्पीड थी 80 और यहाँ पे क्या हो जाएगा 80 माइनस ट्वेंटी यानी कि 60 हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसकी स्पीड को, अगर मैं इसकी स्पीड को 10 मान लूं, 10 मान लूं, 10 मान लूं, तो यहाँ पे 10 माइनस ट्वेंटी क्या हो जाएगा बेटा, माइनस टेन हो जाएगा। तो क्या स्पीड कभी भी नेगेटिव हो सकती है? नहीं। तो ये जो 10 वाली वैल्यू है ये आप नेग्लेक्ट कर दोगे क्योंकि वो इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। चलो अब इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट सवाल जो कि ये है, टैप्स वाले क्वेश्चन आपके पास आते हैं, ध्यान से इसके कॉन्सेप्ट को समझना और फिर मैं बताऊंगा अगर कॉन्सेप्ट समझ में ना आए तो आंख बंद करके क्या कर रहे हैं। कह रहे two taps running together can fill a tank in three one by thirteen hours. कह रहे कि दो टैप्स है आपके पास, एक है टैप ए और एक है टैप बी, ठीक है। तो दोनों के दोनों, चलो पहले सवाल को समझते हैं। ये आपके पास एक टैंक है, ये आपके पास क्या है, एक टैंक है, ठीक है। अगर मैं इसमें टैप ए चलाऊं, अगर मैं इसमें सिर्फ टैप बी को चलाऊं, या फिर अगर मैं इसमें, अगर मैं इसमें सेम में ए और बी को एक साथ चलाऊं, देखो कह रहे हैं कि दो टैप से बेटा, एक है ए और एक है B, together they can fill the tank in three by इतने आवर्स में। एक साथ अगर मैं इन इन दोनों टैप्स को एक साथ इन नलखों को चला दूं तो ये पूरा का पूरा जो टैंक है कितनी देर में फिल कर देंगे, three one by thirteen hours में। इसको थोड़ा सा कन्वर्ट करें, थर्टीन थ्री ज़ा thirty nine, forty upon thirteen hours में क्या कर देंगे, ये इसको पूरा का पूरा फिल कर देंगे, पूरा का पूरा फिल कर देंगे, पूरा का पूरा फिल कर देंगे, ठीक है। अच्छा, लेकिन अगर मैं अलग अलग चलाऊं, अलग अलग चलाऊं, अलग अलग चलाऊं, मान लो मैंने इसको अलग, टैप ए को अलग और टैप बी को अलग, अलग अलग चलाऊं, तो इसका जितना टाइम लगता है, इसका जितना टाइम लगता है, हमें नहीं पता कितना टाइम लगता है, मैंने मान लिया कितना एक्स आवर्स लगते हैं, मुझे नहीं पता कितना टाइम लगता है इसको फिल करने में।
तो ये पूरा फिल करने में कितना टाइम लगेगा, एक्स आवर्स में फिल कर देगा। कह रहे हैं कि if one tap takes three hour more than the other tap, और दूसरा वाला जो टैप है वो इस पूरे को फिल करने में कितने घंटे लेगा बेटा, एक अगर तीन घंटे एक्स घंटे ले रहा है तो दूसरा क्या है, एक्स प्लस थ्री आवर्स ले रहा है। शायद कभी कमर दर्द हो गई भाई, <laughs> दो घंटे से खड़े खड़े, आए थोड़ा बैठने दो यार। ठीक है भाई, तो ये सवाल है आपके पास, टैप ए जो है वो एक्स आवर्स और टैप बी जो है एक्स प्लस थ्री आवर्स ले रहा है, और दोनों को अगर अकेले अकेले अगर एक साथ चलाएंगे तो इतने घंटे में ये फिल कर देगा। अब समझो बेटा, सिचुएशन को समझो, मुझे क्या निकालना है कि एक्स की वैल्यू निकालनी है, ये कितनी देर में फिल करेगा और वो कितनी देर में फिल करेगा। देखो मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि कौन कितनी देर में फल, पूरा फिल कर रहा है। मैं निकालूंगा एक घंटे का, मैं निकालूंगा एक घंटे का। एक घंटे का कैसे निकालोगे, मान लो ये टैंक है, है ना, इस टैंक में अगर मैं सिर्फ और सिर्फ टैप ए चलाऊं, टैप ए चलाऊं तो ये पूरा का पूरा कितनी देर में फिल कर देगा, इसको कितनी देर में फिल कर देगा, एक्स आवर्स में पूरा का पूरा एक टैंक फिल हो जाएगा, ऐसे समझो। तो वन आवर में अगर मैं निकालूं तो कितना पार्ट फिल होगा इसका, one upon x part fill होगा, यानी कि एक घंटे में, एक घंटे में ये इसको कितना भरेगा, ये एक घंटे में इसको कितना भरेगा, वन अपॉन एक्स, इतना पार्ट फिल करेगा। ठीक है, वहीं अगर मैं टैप बी की बात करूं, टैप बी की बात करूं, सबका एक घंटे का निकाल लो, ये बी है, अब ये x प्लस थ्री आवर्स में इसको क्या कर रहा है, पूरा का पूरा फिल कर रहा है एक टैंक को, लेकिन मुझे वन आवर का निकालना है। वन आवर का कैसे निकालोगे, ये पूरा का पूरा इधर भेज दोगे तो one upon x plus three hours आ जाएगा, है ना, इतना पार्ट फिल कर देगा। यानी कि एक घंटे में ये कितना, अगर मैं इसको अकेला चलाऊं एक घंटे तक तो ये कितना फिल कर देगा, one upon x plus three part fill कर देगा एक घंटे में। वही वही अगर मैं इनकी बात करूं, अगर एक साथ जो ये चलाया गया है, एक साथ जो ये चलाया गया है ए प्लस बी, तो ये देखो 40 अपॉन थर्टीन आवर्स में क्या कर रहे, पूरा का पूरा एक टैंक फिल कर रहे। लेकिन अगर मैं एक घंटे का निकालूं, वन आवर का निकालूं, तो थर्टीन ऊपर चला जाएगा, फोर्टी नीचे आ जाएगा, इतना पार्ट फिल कर देंगे। यानी कि एक घंटे तक अगर मैंने दोनों नलकों को एक साथ चलाया तो ये इतना पार्ट फिल कर देंगे, कितना, थर्टीन अपॉन फोर्टी। अब समझो, एक घंटे तक अगर मैं इसको चलाऊं तो एक घंटे में ये इतना पार्ट फिल करेगा, बी वाला कितना फिल करेगा एक घंटे में इतना, और दोनों को अगर एक साथ चलाऊं तो कितना पार्ट फिल कर देंगे, इतना। तो कैपेसिटी तो सेम रहेगा ना भाई। भैया देखो, एक घंटे तक मैं इसमें पानी डाल रहा हूं इस वाले टैप से, एक घंटे तक जितना भरा भरा, खाली कर दिया मैंने।
और खाली करके इसको दूसरे बॉटल में डाल दिया। एक घंटे तक मैंने इसमें जितना पानी डाला दूसरे टैप से भर दिया, इसको उसी बॉटल में डाल दिया। अब मैंने इसमें दोनों टैप्स ऑन कर दिए, दोनों टैप्स ऑन कर दिए और एक घंटे तक भरा। तो ये जो पानी होगा दोनों टैप्स का एक घंटे तक जितना भरा है वो इसके बराबर नहीं होगा यार, इन दोनों के सम के बराबर नहीं होगा, बिल्कुल होगा। तो बस आपको क्या करना है इस सवाल में, कुछ नहीं करना है। Let the time taken by, let the time taken by tap A, tap A कितना देर में फिल करेगा, एक्स आवर्स में। Let the time taken by tap B, tap B कितना टाइम लेगा, एक्स प्लस थ्री आवर्स लेगा, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू सवाल, अकॉर्डिंग टू सवाल इसने एक घंटे में इतना भरा था, इसने एक घंटे में इतना भरा था, और दोनों ने कंबाइन एक घंटे में कितना भरा था, थर्टीन अपॉन फोर्टी। बस कोई आपसे ये नहीं पूछेगा रेसिप्रोकल क्यों किया, वो तो मैंने कॉन्सेप्ट बताया आपको, बट कोई आपसे ये नहीं पूछेगा रेसिप्रोकल क्यों है, कर दो बस, ठीक है जी। तो ये हो जाएगा x into x plus three, x plus three इधर आएगा, x इधर आएगा, is equals to thirteen upon forty आ जाएगा। X प्लस एक्स हो जाएगा two x divide plus three, तो ये हो जाएगा x square plus three x is equals to thirteen upon forty. English ठुमके दिल की दम पे, मारे झम झम के देसी बॉयज, मेक सम नॉइस तेरे लिए आए। X square plus three x ये हो जाएगा। फोर टू ज़ा एटी एक्स प्लस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, एक सौ बीस, thirteen x square plus thirteen three ज़ा थर्टी नाइन एक्स हो जाएगा। सब कुछ उधर शिफ्ट कर दो तो ये हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा thirteen x square plus thirty nine x minus eighty x minus one twenty, ये हो जाएगा zero is equals to thirteen x square minus ये कितना हो जाएगा फोर्टी वन एक्स माइनस एक सौ, एक सौ बीस है ना, इक्वल्स टू जीरो। अब ये फोर्टी वन को ब्रेक करना भाई, एक सौ बीस इंटू थर्टीन करोगे और, और ये हो जाएगा बारह इंटू दस, चार इंटू तीन, पाँच इंटू दो इंटू तेरह, फोर्टी वन बनाना है, फोर्टी वन, फोर्टी वन, छब्बीस और फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी इंटू थ्री सिक्सटी, सिक्सटी माइनस नहीं, थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन, फोर्टी, ट्वेंटी, थर्टी नाइन इंटू टू भी नहीं होगा, हम्म, पक्का फोर्टी वन है ना, इक्वेशन तो सही बनी है। थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव माइनस थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, हाँ सिक्सटी फाइव माइनस ट्वेंटी फोर, ठीक है मिल गया। तो क्या करोगे, zero as it is, thirteen x square minus sixty five x minus plus sorry plus twenty four x minus एक सौ बीस, ये हो जाएगा, ठीक है। अब इन दोनों को सॉल्व करोगे तो x का वैल्यू आ जाएगा, मतलब इसको सॉल्व करोगे तो x की दो वैल्यूज आ जाएंगी। देखो x की एक वैल्यू आएगी बेटा आपके पास पांच और एक वैल्यू आएगी माइनस चौबीस अपॉन तीन, तो नेगेटिव तो कभी भी टाइम हो नहीं सकता, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास पांच। x अगर पांच है तो दूसरा क्या था x प्लस थ्री था, तो x प्लस थ्री यानी कि आठ घंटे, तो एक को पांच घंटे लगेंगे, एक को आठ घंटे लगेंगे, ठीक है जी। चलो कितने सवाल रह गए भाई, बहुत सवाल हैं, एक दो तीन चार पांच, चलो पांच सवाल रह गए, पांचवा तो होमवर्क है। <laughs> चलो जी आ जाओ, चार सवाल। अब अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम वाले सवाल आपने pair of linear equation in two variable में भी किए थे, इसमें भी आते हैं। कहते हैं क्या, the speed of a boat in still water, still water में बोट की स्पीड कितनी है, आठ किलोमीटर प्रति घंटा। बोट की स्पीड आपको दी गई है, बोट की स्पीड, बोट की स्पीड दी गई है एट किलोमीटर पर आवर, ठीक है। It can go 15 kilometre upstream and 22 kilometre downstream in 5 hours. क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं कि एक बोट है वो पंद्रह किलो, पंद्रह किलोमीटर अपस्ट्रीम गई और फिर वहीं से 22 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम आई, 22 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम आई, ठीक है। एक बोट है 15 किलोमीटर अपस्ट्रीम गई, 22 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम आई। अपस्ट्रीम जाने में उसे टी वन टाइम लगा, डाउनस्ट्रीम आने में उसे टी टू टाइम लगा, और टोटल टाइम पूरी की पूरी जर्नी का जो टोटल टाइम है यानी कि T one plus T two जो है वो पांच के बराबर है, ऐसा सवाल में बोला गया, अगर समझ में आ रहा है तो। वाटर की स्पीड हमें पता नहीं, वही हमें निकालनी है, वो मैंने मान ली है एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। सवाल समझो, कह रहे हैं कि भैया एक बोट है, वो बोट 15 किलोमीटर अपस्ट्रीम गई टी वन टाइम में, क्योंकि हमें पता नहीं, फिर 22 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम आई टी टू टाइम में, हमें पता नहीं। पूरी जर्नी का जो टाइम है पांच घंटे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अगर समझ में आ गया तो फिर क्वेश्चन हो जाएगा। बोट की स्पीड तो दे ही रखी है, चलो आओ अपस्ट्रीम। अपस्ट्रीम के केस में क्या होता है, डिस्टेंस कितना है बेटा पंद्रह, स्पीड कितनी हो जाती है बेटा माइनस हो जाती है बोट की स्पीड से वाटर की स्पीड को। टाइम कितना है टी वन, टी वन क्या होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, स्पीड कितनी है अट्ठारह माइनस एक्स। उसी प्रकार से बेटा डाउन स्ट्रीम की अगर मैं बात करूं तो डाउन स्ट्रीम में डिस्टेंस कितना है बाईस किलोमीटर, डाउन स्ट्रीम की स्पीड कितनी है बेटा अट्ठारह प्लस एक्स, डाउन स्ट्रीम में टाइम कितना लग जाता है बेटा पंद्रह सॉरी बाईस अपॉन अट्ठारह प्लस एक्स, ये हो जाता है। <clears throat> ये हो जाता है, है ना। अब T one plus T two निकाल लो, T one plus T two पाँच के बराबर है, तो टी वन कितना है पंद्रह अपॉन अट्ठारह माइनस एक्स प्लस पंद्रह सॉरी बाईस अपॉन अट्ठारह plus x is equals to पाँच। कैलकुलेशन है भाई मेरे, बहुत तगड़ी कैलकुलेशन है। क्रॉस मल्टीप्लाई कराओगे तो 18 प्लस एक्स 15 से मल्टीप्लाई होगा और इधर 22 से मल्टीप्लाई होगा, 18 माइनस एक्स, और नीचे आपस में ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे, 18 माइनस एक्स इंटू अट्ठारह plus x is equals to पाँच। बहुत तगड़ी कैलकुलेशन होने वाली है। आओ पंद्रह इंटू अट्ठारह एक सौ बीस होता है शायद, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। और दस से करोगे डेढ़ सौ और पंद्रह अट्ठे कर लेते हैं भाई, पंद्रह इंटू अट्ठारह दो सौ सत्तर, अच्छा पंद्रह इंटू बारह होता है, तो ये हो जाएगा दो सौ सत्तर, फिर हो जाएगा पंद्रह एक्स, फिर हो जाएगा बाईस इंटू अट्ठारह, बाईस इंटू अट्ठारह ये हो जाएगा थ्री नाइन्टी सिक्स माइनस बाईस एक्स डिवाइडेड बाई अट्ठारह का स्क्वायर, नीचे क्या है a minus b a plus b, अट्ठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस माइनस एक्स का square x square is equals to पाँच, ठीक है। तो ये हो जाएगा दो सौ सत्तर और थ्री नाइन्टी सिक्स को ऐड करेंगे प्लस दो सौ सत्तर, six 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 triple six minus seven x is equals to पाँच इंटू तीन सौ चौबीस माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास तीन सौ चौबीस, six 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 minus seven x is equals to one six two zero minus five x square. सब कुछ इधर भेज दोगे, फाइव एक्स स्क्वायर इधर है, आ, ये माइनस सेवन एक्स इधर है और plus six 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 minus one six two zero इधर आएगा, तो ये हो जाएगा five x square minus seven x. One six two zero से अगर मैं अगर मैं वन सिक्स टू ज़ीरो से ट्रिपल सिक्स माइनस कर दूं तो माइनस नाइन फिफ्टी फोर बचेगा। ये बच रहा है भाई, ये आपके पास quadratic equation बन रही है। लेट मी चेक, चौबीस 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 आ रहा है यार, कहाँ पे गड़बड़ हुआ है।
कहाँ पे गड़बड़ हुआ है जरा बैठ के देखेंगे भाई। पंद्रह बाईस डाउन स्ट्रीम आया, बाकी तो सारा सही है, बस ये नंबर्स में कुछ कहीं पे घपला हुआ है। पंद्रह इंटू अट्ठारह दो सौ सत्तर है, अठारह बाईस इंटू थ्री नाइन्टी सिक्स सिक्स चौबीस कैसे बच गया भाई, चौबीस कैसे बच गया? अब बोट, ओ हो हो हो, आठ किलोमीटर है भाई, ये अट्ठारह कहाँ से आ गया, ये आठ है। पूरी मेहनत पे पानी फिर गया। देखो बट करना ऐसे ही है, ठीक है। आप ये ये सवाल में आप अट्ठारह कर लो इसको, ठीक है, ठीक है जी। अगर आप आठ लेके करोगे तो भी करना ऐसे ही है इसको, है ना, बस ये यहाँ से आठ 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 हो जाएगा, है ना। बाकी करना ऐसे, करने का तरीका यही है, है ना, तो थोड़ा ध्यान से कर लेना। आठ लेके करोगे तो x की दो वैल्यू आएगी, एक आएगा तीन, एक आएगा आठ अपॉन पाँच, माइनस आठ अपॉन पाँच। तो नेगेटिव कभी भी स्पीड नहीं हो सकती, नेगेटिव कभी भी स्पीड नहीं हो सकती, तो ये वैल्यू नेग्लेक्ट हो जाएगी, ठीक है जी। चलो अगला सवाल क्या कहते हैं, द सम ऑफ द, कर लेना यार, मतलब आई होप कर लोगे ये वाला, नहीं आएगा तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना, मैं शॉर्ट्स बना दूंगा इसके ऊपर एक। The sum of the areas of two square is इतना, दो स्क्वायर हैं, उन दोनों स्क्वायर के एरियाज का sum A one plus A two कितना है, चार सौ है। पहले वाले की जो साइड है मैंने मान लिया x है तो एरिया क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, दूसरे की साइड y है तो y square is equals to चार सौ हो जाएगा। If the difference of their perimeter, perimeter का डिफरेंस यानी कि P1 one माइनस पी टू कितना है आपके पास, सोलह है, सोलह है, ठीक है। P1 कितना हो जाएगा 4x माइनस पी टू कितना हो जाएगा 4y is equals to सोलह, फोर कॉमन ले लिया, x माइनस वाई कितना हो जाएगा सोलह, तो फोर काट दो, फोर बच जाएगा, x minus y is equals to कितना हो जाएगा चार, तो x का वैल्यू हो जाएगा y फोर प्लस वाई हो जाएगा। मतलब समझो, मतलब समझो, मतलब समझो, एक स्क्वायर था फर्स्ट, फर्स्ट स्क्वायर की साइड मैंने मान ली है, फर्स्ट स्क्वायर की साइड मैंने मान ली है x, सेकंड स्क्वायर की साइड मैंने मान ली है, सेकंड स्क्वायर की साइड मैंने मान ली है y। <clears throat> अब उस x की वैल्यू को यहाँ पे चिपका दो, फोर प्लस वाई का whole square plus y square is equals to चार सौ, सोलह plus y square plus six, four to ज़ा eight y plus y square is equals to चार सौ, ठीक है। तो y square plus y square two y square plus eight y plus सोलह माइनस चार सौ, चार सौ इधर आएगा नेगेटिव हो जाएगा, तो two y square as it is plus eight y <laughs> Three ninety four minus three eighty four, कुछ याद आ गया यार, minus three eighty four equals to zero. Two common ले लो, y square plus four y minus one ninety two equals to zero. ये quadratic equation बच गई है, इस quadratic equation को सॉल्व कर लो, कर लोगे I guess, y square plus two y minus one ninety two equals to zero, कर लोगे इसको सॉल्व। फोर वाई है, टू वाई नहीं फोर वाई है, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे तो शायद y की वैल्यू बारह या सोलह कुछ ऐसी आती है, तो y की वैल्यू आ जाएगी आपके पास माइनस सोलह और बारह। अब नेगेटिव कभी भी y की वैल्यू आई है, एक तो आई है बारह, एक आई है माइनस सोलह, तो नेगेटिव कभी भी साइड ऑफ स्क्वायर नहीं होगा, तो x का वैल्यू क्या हो जाएगा बारह प्लस चार सोलह, ठीक है जी। चलो अब ये सवाल कैसे है, is it possible to design a rectangular park of perimeter इतना एंड एरिया इतना, इफ यस तो find the length and breadth. कह रहे कि क्या ऐसा पॉसिबल है कि मैं एक ऐसा रेक्टेंगुलर पार्क बनाऊं जिसका पेरीमीटर इतना हो और एरिया इतना हो? कैसे? लेंथ को मैं मान लेता हूं बेटा x और ब्रेड्थ को मैं मान लेता हूं y, तो पेरीमीटर क्या होता है बेटा टू इंटू ब्रैकेट में x प्लस वाई, ये होता है पेरीमीटर। पेरीमीटर कितना दिया गया है आपको अस्सी दिया गया है, अस्सी is equals to two into x plus y, यानी कि x प्लस वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा चालीस is equals to x plus y, यानी कि forty minus y is equals to क्या हो जाएगा x हो जाएगा, x के बराबर आ गया ये फोर्टी माइनस एक्स वाई। अब वहीं अगर मैं बात करूं एरिया कितना बोला गया है, एरिया क्या होता है, एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, वो कितना बोला गया आपको चार सौ, चार सौ। तो x की जगह पे अगर मैं 40 माइनस वाई सब्सटीट्यूट करूं, y as it is is equals to चार सौ, तो ये हो जाएगा 40 into y forty y minus y square is equals to चार सौ, तो y स्क्वायर उधर भेज दो, इधर बचेगा zero, y square positive minus forty y plus चार सौ, ये हो जाएगा। अब उसने बोला क्या ऐसा पॉसिबल है, कभी भी वो ऐसा पूछेगा ना कि क्या ये चीज पॉसिबल है, क्या ये चीज पॉसिबल है, तो आपको डिस्क्रिमिनेंट निकालना पड़ेगा पहले। डिस्क्रिमिनेंट क्या हो जाएगा b square minus four a c, b कितना है बेटा माइनस चालीस, माइनस चालीस का square minus four into a, a कितना है वन और सी कितना है बेटा चार सौ, तो माइनस चालीस का स्क्वायर करोगे फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सोलह सौ हो जाएगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन माइनस सोलह सौ, तो डी का वैल्यू क्या आ गया है जीरो, डी का वैल्यू क्या आ गया है जीरो, जीरो। तो जीरो का मतलब क्या होता है बेटा इसका real and equal roots, real and. अगर डी जीरो आता या डी ग्रेटर देन जीरो आता तो बिल्कुल रियल रूट से तो जो हम निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं तो बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन अगर निकाल नहीं सकते इमेजिनरी रूट आ जाता, अगर डी लेस देन जीरो आ जाता तो वो क्या हो जाता है इम्पॉसिबल हो जाता है, इम्पॉसिबल हो जाता, ठीक है, क्योंकि वो वैल्यू ही नहीं निकाल पाएंगे हम। अब पॉसिबल है तो निकाल लो यार, क्या हो जाएगा x is equals to minus b, b कितना है Plus minus zero upon two a. A कितना है, ए कितना है, वन है, तो ये हो जाएगा फोर्टी अपॉन टू, यानी कि x की वैल्यू आ गई ट्वेंटी, सॉरी y की वैल्यू आ गई ट्वेंटी। Y अगर ट्वेंटी है तो x क्या हो जाएगा, फोर्टी माइनस ट्वेंटी यानी कि x भी ट्वेंटी। तो ये रेक्टेंगल तो पॉसिबल नहीं है बट स्क्वायर पॉसिबल है, स्क्वायर होगा ये, ठीक है जी। चलो अब ये आखिरी सवाल है क्या? अरे भाई इसके बाद आखिरी है, चलो कर लेते हैं भाई। A train travels 360 kilometer at a uniform speed. If speed had been 5 kilometer per hour more, it would have taken 1 hour less for the same journey. कह रहे कि भैया एक ट्रेन है, एक ट्रेन है, एक ट्रेन है, एक ट्रेन है, अगर ये ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाता है, मान लो कोई ट्रेन है वो 360 किलोमीटर का डिस्टेंस एक यूनिफॉर्म स्पीड से ट्रेवल कर रहा है, एक यूनिफॉर्म स्पीड से क्या कर रहा है, ट्रेवल कर रहा है, ठीक है। चलो सुंदर सा दृश्य बनाओ, देखो इमेजिनेशन का खेल है। A train travels 360 kilometre at a uniform speed. 360 kilometre का जो डिस्टेंस है उसकी स्पीड कितनी थी, एक यूनिफॉर्म थी, मैंने मान ली है x kilometre per hour. If speed had been 5 kilometre per hour more, अगर मैं स्पीड को, अगर मैं स्पीड को 5 किलोमीटर प्रति घंटे से बढ़ा दूं, x प्लस फाइव कर दूं, 5 किलोमीटर प्रति घंटे से बढ़ा दूं, तो क्या होगा, पहले जो टाइम लगता था, पहले टाइम कितना लगता था, टी वन लगता था, अब जो टाइम लगेगा जो कि टी टू है वो क्या होगा, पहले वाले टाइम से एक घंटा ज्यादा होगा। क्योंकि यार देखो ऑब्वियस सी बात है, स्पीड अगर मैंने एक घंटा कम होगा, सॉरी है ना, क्योंकि मैंने स्पीड क्या कर दी है, बढ़ा दी है। अगर मैं स्पीड बढ़ा दूंगा तो टाइम क्या लगेगा, कम लगेगा। तो पहले जो टाइम लगता था टी वन, उससे क्या लगेगा, एक घंटा कम लगेगा। अब अगर मैं टी वन की वैल्यू निकालू, टाइम क्या होता है, time is equals to distance, distance कितना है 360 अपॉन स्पीड, स्पीड कितनी है एक्स। टी टू की वैल्यू निकालू, डिस्टेंस कितना है 360, स्पीड कितना है एक्स प्लस फाइव है। टी वन की वैल्यू यहाँ पे सब्सटीट्यूट करो 360 अपॉन एक्स माइनस वन। बस इस चैप्टर में बेटा कैलकुलेशन है, बाकी कुछ नहीं। माइनस वन इधर भेजोगे तो ये हो जाएगा 360 अपॉन एक्स माइनस 360 अपॉन एक्स प्लस पाँच। 360 कॉमन ले लो, इधर बचेगा one upon x minus one upon x plus five. ठीक है मेरे भाई, चलो चलो one is equals to three sixty into x plus five इधर हो जाएगा, माइनस एक्स हो जाएगा, divided by x into x plus five हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स से एक्स कट गया तो ये हो जाएगा one is equals to three sixty into five करोगे जीरो, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी का जीरो, थ्री कैरी फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और थ्री एटीन, और x into x x square plus five into x five x हो जाएगा। तो ये हो जाएगा x square plus five x is equals to अट्ठारह सौ। सब कुछ इधर ले आओगे तो x square plus five x minus अट्ठारह सौ बराबर किसके बेटा, जीरो के।
ये quadratic equation है भाई, सॉल्व कर लेना, अपने बस का तो नहीं हो रहा अब, है ना। ये है तो 45 और 40 में ब्रेक कर लो इसको, x square plus five x. अगर मिडल टर्म स्प्लिटिंग से करना चाहते हो तो कैसे ब्रेक कर सकते हो, इसको ब्रेक कर लो आप forty five x minus forty x, इसमें ब्रेक हो जाएगा, ठीक है जी। चलो बाकी क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से करोगे तो कर सकते हो। तो x की दो वैल्यू आएगी, एक आएगी 40 और एक आएगी माइनस फोर्टी फाइव। स्पीड कभी भी नेगेटिव नहीं होती तो वो रिजेक्ट कर दोगे तो x की एक ही वैल्यू बचेगी 40। अब ये आखिरी सवाल है और ये सवाल आप लोगों के लिए होमवर्क है, इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं सवाल समझा देता हूँ। एक क्लास टेस्ट में शेफाली के मार्क्स मैथमेटिक्स और इंग्लिश में, sum of the marks in mathematics and English, maths में मान लो शेफाली के एक्स मार्क्स आए हैं, इंग्लिश में शेफाली के मान लो कितने मार्क्स आए हैं वाई, और एक टेस्ट में दोनों के दोनों के सम, दोनों sum, sum of the marks कितना है बेटा एक्स प्लस वाई, दोनों मार्क्स के सम कितने हैं 30 है, ठीक है। If she got, had she got two marks more in mathematics, अगर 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 उसके मैथ्स में दो मार्क्स ज्यादा आते और इंग्लिश में, इंग्लिश में and three marks less in English, और इंग्लिश में तीन मार्क्स कम आते, इंग्लिश में पहले वाई आए थे ना, तीन मार्क्स कम आते, तो the product of their marks would have been 210। तो इनके मार्क्स का जो प्रोडक्ट होता, ये जो कम ज्यादा करने के बाद वो कितना होता, 210 होता। तो यहां से बेटा y का वैल्यू निकाल लो, 30 माइनस एक्स, वो यहां पे सब्सटीट्यूट कर दो, x plus two thirty minus three is equals to दो सौ। अब सॉल्व करो और x और y की वैल्यू उसके दोनों सब्जेक्ट के मार्क्स मुझे बताओ, ठीक है जी। चलो अब चलते चलते एक छोटा सा मोटिवेशनल डोज आप लोगों के लिए। मुझे पता है आप लोग लगभग ढाई घंटे से बैठे हुए हो, मेरी हालत खराब हो गई तो आपकी भी हो ही गई होगी, है ना। तो छोटा सा मोटिवेशनल डोज कि मुश्किल कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, मंजिल कितनी ही दूर क्यों ना हो, कि मुश्किल कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, मंजिल कितनी ही दूर क्यों ना हो, तू अंत तक खड़ा रहेगा, तू अंत तक लड़ेगा और जीतेगा। So yes guys, this is all about for this session. बाकी यार ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, अगर कोई पर्सनली कनेक्ट करना चाहता है मुझसे तो आप लोग कर सकते हो। बाकी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहले के तीन चैप्टर्स का भी one-shot video है, तो मेक श्योर वो देखना जरूर, क्योंकि सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना। बाकी do like, share and subscribe this channel for these type of amazing videos. Thank you so much guys. जय हिंद, जय भारत।